हे बच्चे लोग, welcome to Doubtnut. कैसे हैं आप सब? हम्म, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, खुश हैं और इसके साथ साथ अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं। कर रहे हैं ना? मुझे पता है आप सब बहुत अच्छे बच्चे हो, कहना मानते हो, अच्छे से पढ़ाई करते हो। तो मैं हूं विजेता, आपकी Biology टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे थे अपने चैप्टर नंबर वन के बारे में। कौन सा है वो चैप्टर? जी हाँ, वो चैप्टर है पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन, जहां पर हम बात करेंगे बीजांड की संरचना की। ठीक है, लेकिन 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 इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं ना, देखते हैं आपको कितना याद है, आपकी मेमोरी कितनी शार्प है। तो जल्दी से मुझे बताइए कि हमने अपने लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था। तब तक रिकैप की तैयारी करते हैं और अगली स्लाइड पर कंटिन्यू करते हैं। तो जी यहाँ है रिकैप। तो हम वहां पर बात कर रहे थे कि किस तरह से नर जनन संरचना में संरचना जो होती है एक फूल के अंदर, एक पुष्प के अंदर पाई जाती है। ठीक है, ये एक पुष्प है, इसके अंदर किस प्रकार नर जनन संरचना, ठीक है, पाई जाती है। ठीक है, एक पुष्प के अंदर नर जनन संरचना पाई जाती है। फिर यहाँ पर इस नर जनन संरचना में क्या होता है, यहाँ पर किस प्रकार लघु बीजाणु का निर्माण होता है। इस नर जनन संरचना में किस प्रकार से लघु बीजाणु का निर्माण होता है, और ये लघु बीजाणु कितने होते हैं संख्या में? ये लघु बीजाणुधानी कितनी होती है? चार होती है, है ना? तो चार लघु बीजाणु का निर्माण होता है, ऐसा ही होता है। ठीक है, फिर इन लघु बीजाणुओं से किस प्रकार परागकण बनते हैं? पराग कण, ठीक है, जो आगे चल के क्या बने? नर युग्मक बने, नर युग्मक, ठीक है, जो आगे चल के क्या बने? नर युग्मक बने। तो ये था हमारा रिकैप जिसके बारे में हमने अपने लास्ट लेक्चर में बात करी थी। अब इस चैप्टर को हम आगे बढ़ाते हैं। आज हम यहाँ पर क्या बात करेंगे? आज हम यहाँ पे बात करेंगे मादा जनन संरचनाओं के बारे में। ठीक है, संरचना के बारे में कि यहाँ पर ये जो मादा जनन संरचना है ये एक पुष्प में कहाँ होती है, किस प्रकार बनती है, कैसे होती है, और इसके अंदर बीजांड कैसे बनता है, किस जगह होता है, कैसा दिखता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा और एक्सेट्रा। ये सब कहाँ पढ़ेंगे हम? आज के लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप सब अपनी अपनी कुर्सी की पेटी को कस के बांध लीजिए, क्योंकि अब यहाँ पर हम अपना चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। घबराइएगा बिल्कुल नहीं, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा अच्छे तरीके से, स्पेशली वो लोग जिन्होंने आज पहली बार वीडियो को देखा है, हम्म, आज पहली बार क्लास में आए हैं। और इस चैप्टर को समझने के लिए आपको चैप्टर की शुरुआत से यहाँ तक तो आना ही पड़ेगा, वरना आप बोलोगे मैम ये क्या है, मैम ये क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, उफ। ठीक है, तो जल्दी से इस क्लास के बाद आप प्रीवियस क्लासेस को देखो और समझो और कमेंट करो, ठीक है। ओके, चलिए बॉस आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास को, ठीक है। तो हम यहाँ पे बात करते हैं स्त्री केसर की संरचना के बारे में, ठीक है। तो जो स्त्री केसर है, ठीक, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई हमने एक पुष्प की संरचना की बात करी थी कि एक पुष्प है, है ना, एक पुष्प है। तो पुष्प कैसा दिखता है भाई? कुछ इस तरीके से ये पुष्प दिखता है, ठीक है। यहाँ ऐसा है, फिर यहाँ से इसकी खूबसूरत सी पत्तियां होती हैं, ठीक है, ये खूबसूरत सी पत्तियां हैं इसकी, बहुत ही खूबसूरत सा फूल है। अब इसमें और क्या था, इसमें यहाँ पर इन खूबसूरत सी पत्तियों के बीच में एक ऐसी संरचना भी थी और जी एक ऐसी संरचना भी थी फूल के अंदर, थी ना, याद है ना आपको? Very good. उसके बाद यहाँ पर बीच में एक ऐसा स्ट्रक्चर भी मौजूद था भाई, एकदम स्लिम ट्रिम सा स्ट्रक्चर, पतला दुबला सा, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये जो पढ़ा था, ये पढ़ा था हमने नर जनन संरचना में, ठीक है। लेकिन आज का क्या है हमारा, आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे बताइए कि इनमें से कौन है स्त्री केसर? बिल्कुल सही कहा आपने, ये है स्त्री केसर, ठीक है। ये वाला भाग जो है ये है स्त्री केसर, ठीक। अब यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, ये जो स्त्री केसर है इसको क्या कहा जाता है, और ये जो स्त्री केसर है, ठीक है, इसको हम किस नाम से जानते हैं? पिस्टल के नाम से जानते हैं। ये वाली मत समझ लेना, ठीक है, ठीक है। इसको हम पिस्टल और कार्पल दोनों के नाम से जानते हैं, पिस्टल और कार्पल, ठीक है, पिस्टल और कार्पल जी, ठीक है। अब ये हो गया। चलो अब हम इस डायग्राम को इस फूल से बाहर निकाल के लेकर आते हैं और बनाते हैं। आ जाओ जी बेटा, बाहर आ जाओ आप, ये लीजिए, ये बाहर आ गए हैं, ठीक है। अब इसको हम बनाने की कोशिश करते हैं एक अच्छे तरीके से। तो कैसा होता है ये, इस तरीके से पतली सुराही सी गर्दन होती है, <coughs> है ना, पतली सुराही सी गर्दन है। ये बहुत स्टाइलिश होती है, ये बहुत मेंटेन करके रखती है अपने आप को, ठीक, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, नहीं, ये बहुत मेंटेन करती है, बहुत स्टाइल दिखाती है। कुछ याद आया कि ये क्या है फिर? करेक्ट, ये स्टाइल है, ठीक है, ये स्टाइल है जिसको हम क्या बोलते हैं, वर्तिका, ठीक है, वर्तिका। फिर यहाँ पर इस तरीके से एक संरचना होती है जी, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से गैप होता है, मतलब थोड़ा सा कर्व में ऐसे होती है, ऐसे क्यों होती है ये? वो इसलिए होती है ताकि जो यहाँ पर जो है किसके कण आते हैं, परागकण जो होते हैं, परागकण जो होते हैं वो यहाँ पर आके ठहरते हैं, ठीक है। और ये जगह बहुत चिपचिपी सी होती है, ठीक है, स्टिक करते हैं ये जो परागकण होते हैं यहाँ पर आके। अब स्टिक करते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या है, स्टिग्मा, ठीक है, स्टिग्मा, जिसको हम क्या बोलते हैं, वर्तिकाग्र, ओके, वर्तिकाग्र, करेक्ट, वर्तिकाग्र बोलते हैं। आप आ जाएं ब्रैकेट में, आप आ जाएं बाहर, वर्तिकाग्र, ओके। अब ये चिपचिपी इसलिए होती है भाई क्योंकि ये जो परागकण है इस पे आके रुक जाएं। अगर ये चिपचिपी नहीं होगी ना तो भाई हवा आएगी, बारिश आएगी, कोई भी मतलब हल्का फुल्का हिल जाएगा ये, तो क्या होगा, ये नीचे गिर जाएंगे या उड़ जाएंगे। फिर यहाँ तो नर और मादा युग्मकों का संलयन हो ही नहीं पाएगा, करेक्ट है ना, बिल्कुल। इसीलिए इसको स्टिग्मा बोलते हैं क्योंकि ये स्टिक कर जाता है यहाँ पर, ठीक, ओके। फिर इस तरीके से एक ओव्यूल सा शेप आता है, ठीक है, क्या आता है, ओव्यूल सा शेप आता है यहाँ पे, ठीक। इस ओव्यूल से शेप को क्या बोलते हैं हम, ओवेरी, ठीक है, ओवेरी, जिसको क्या कहते हैं, अंडाशय, ओके, अंडाशय, करेक्ट है बिल्कुल। अब ये जो ओवरी है, ये जो अंडाशय है, इसके अंदर भी संरचना, संरचनाएं मौजूद होती है, ठीक है। इसके अंदर भी क्या होती है, संरचनाएं मौजूद होती है, स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो चलो बनाएं वो स्ट्रक्चर, बनाते हैं चलो। ओके, तो हम शुरुआत करते हैं, कौन से कलर से करें, ठीक है। इस तरीके से एक संरचना होती है, ठीक है। ये जो संरचना है ये क्या कहलाती है जी, ये कहलाती है अपरा, ठीक है। ये क्या कहलाई, अपरा, जिसको क्या कहते हैं, प्लेसेंटा, ठीक, प्लेसेंटा, ठीक है, ये, ठीक है। अब ये जो प्लेसेंटा है, ये जो अपरा है, इससे एक पतला धागा सा इस तरीके से एक स्ट्रक्चर निकला हुआ होता है, ठीक है। ये जो धागे वाला स्ट्रक्चर होता है इसको क्या कहते हैं हम, इसको कहते हैं जी, बताइए जल्दी से कमेंट में क्या कहते हैं इसको। ये जो धागे जैसा स्ट्रक्चर है इसको क्या कहोगे आप, बीजांड वृंत, बीजांड वृंत, ठीक है। क्या बोलते हैं बीजांड वृंत को, फनल, करेक्ट, ओके जी। अब ये जो बीजांड वृंत है इसके ऊपर आ, इसके ऊपर क्या होता है, एक इस तरीके की संरचना मौजूद होती है, गोल गोल, ठीक है। ये जो गोल गोल संरचना है, ये गोल गोल संरचना क्या है, तो भाई ये है बीजांड, ठीक है, ये है बीजांड, जिसको क्या कहते हैं हम, बीजांड को हम बीजाणुधानी भी कहते हैं, बीजाणुधानी, ठीक है। और इसको क्या बोल सकते हैं, गुरु बीजाणु धानी, करेक्ट बिल्कुल। और क्या बोलेंगे, गुरु बीजाणुधानी। और इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं हम भाई साहब, इसको इंग्लिश में कहते हैं मेगा स्पोरेंजियम, ठीक है, मेगा स्पोरेंजियम कहते हैं इसको। करेक्ट, बिल्कुल यहाँ तक सभी को समझ में आया होगा। देखो कितने अच्छे तरीके से मैंने यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करी है, बिल्कुल भी गलती नहीं करना है। ये जो है इसको बिल्कुल अच्छे से समझना है, पक्की बात है ना। इसको अच्छे से समझ लेना कि ये स्ट्रक्चर क्या है। ये स्ट्रक्चर यहाँ से उठ के आया है, ठीक है, यहाँ से आ गया है, ठीक है। ये सबसे ऊपर का पोर्शन क्या होता है? स्टिग्मा, फिर स्टाइल होता है, स्टिग्मा मतलब वर्तिकाग्र, फिर वर्तिका, फिर क्या हो गया? ओवरी। ओवरी के अंदर भी कुछ संरचनाएं मौजूद होती हैं, ठीक है, जहां पर क्या होता है इस ओवरी के अंडाशय के अंदर, जहां पर मादा युग्मक बनता है। अंडाशय में क्या होता है? मादा युग्मक बनता है, ठीक है, यहाँ पर मादा युग्मक बनता है, करेक्ट, ठीक है। अब इसके अंदर जो ये स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलेंगे हम? अपरा बोलेंगे। ये जो स्ट्रक्चर है इस तरीके का, ठीक है, इस स्ट्रक्चर से एक धागे जैसी स्ट्रक्चर निकलती है, पतली जैसी बिल्कुल। इसको क्या बोला हमने? बीजांड वृंत, ठीक है, बीजांड वृंत बोला जी। उसके बाद इससे एक गोल गोल सी संरचना जुड़ी हुई होती है, जो क्या होती है हमारे जी, बीजांड होता है वो, ठीक है, जिसको हम बीजाणुधानी भी कहते हैं, ठीक है, गुरु बीजाणुधानी भी कहेंगे और मेगास्पोरेंजियम भी कहेंगे, करेक्ट, बिल्कुल। ओके बच्चा लोग, तो अपनी गाड़ी को हम फटाफट आगे बढ़ाएं, लेकिन उससे पहले मुझे एक बात बताओ, आ, कहाँ बनाए? चलो यहाँ बना देते हैं। ये एक स्ट्रक्चर था, है ना, था, ये याद है आपको? इस स्ट्रक्चर में क्या था जी? यहाँ पर ये लघु बीजाणु धानी, ठीक है, लघु बीजाणु धानी था यहाँ पर, जिसको हम क्या कहते हैं? माइक्रो, जिसे कहते हैं हम माइक्रो स्पोरेंजियम। इस माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर क्या होता है? लघु बीजाणु होता है इसके अंदर। लघु बीजाणु मतलब माइक्रोस्पोर, ठीक है, माइक्रोस्पोर, ठीक है। अब इसके अंदर क्या बन रहा है? लघु बीजाणु बन रहा है, माइक्रोस्पोर।
ठीक है, अब ये क्या करेगा लघु बीजाणु? ये आगे चलकर थोड़े टाइम बाद पराग कण, ये थोड़े टाइम थोड़े टाइम बाद क्या बन जाएगा? पराग कण। ठीक है, फिर ये पराग कण आगे चलकर क्या करते हैं? नर युग्मक बना देते हैं, नर युग्मक बना देते हैं। ठीक है, यहां तक क्लियर? तो ये हमने पढ़ा था कि नर युग्मक की क्या पूरी प्रोसेस थी, और यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, यहाँ बात करेंगे हम बीजांड के बारे में। ठीक है, यहाँ तक सबको क्लियर? आगे बढ़े, अपनी गाड़ी फटाफट आगे बढ़ाते हैं हम। ओके, तो इसके बाद हम चलिए बात करते हैं ये जो बीजांड है, ये जो बीजांड है जिसके बारे में हमने यहाँ बात करी है, अब हम बात करेंगे बीजांड की संरचना के बारे में। करेक्ट, बिल्कुल। चलिए ओके, बीजांड यानी कि मैंने बताया था उसको गुरु बीजाणुधानी भी कहते हैं। हम्म ओके, तो भाई अभी हमने वहां पर एक स्ट्रक्चर बनाया था, है ना, जिसे हम फूल से बाहर लेकर आए थे। फिर से बना लेते हैं, चलो चलो फिर से बनाते हैं इस तरीके से, ऐसे करके एक संरचना थी, राइट। अब इसके अंदर हमने क्या देखा था, ऐसे करके एक संरचना ऐसे देखी थी, है ना। अब ये क्या है, ठीक, ये क्या हो गया हमारा यहाँ पर, ये हो गया बीजांड, है ना, या फिर गुरु बीजाणुधानी, बीजांड या फिर गुरु बीजाणुधानी, ठीक है। अब ये क्या था अपना, अपरा, ठीक है, ये अपरा था। ये क्या था, क्या था जल्दी से बताइए, ये क्या था, जल्दी से कमेंट में बताइए कि ये क्या था, क्या पढ़ा था हमने इसको। इसको हमने पढ़ा था बीजांड वृत्त, ठीक है, क्या पढ़ा था इसको हमने, बीजांड वृत्त, करेक्ट, बिल्कुल। लेकिन यहां पर एक छोटा सा ट्विस्ट भी है। क्या ट्विस्ट है वो? वो ये कि इन दोनों के बीच में भी एक और संरचना होती है। अब आप कहोगे मैम आपने पहले तो बताया नहीं था, कोई बात नहीं, अब बता रही हूं, अब उसकी जरूरत महसूस हो रही है कि उसको बताए बिना काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो ठीक है, इन दोनों के बीच में एक और संरचना मौजूद होती है, बहुत छोटी सी। आइए देखते हैं वो कौन सी है। तो भाई साहब वो संरचना यहाँ मौजूद होती है, ठीक है। और इस संरचना को हम क्या कहते हैं, इस संरचना को हम कहते हैं नाभिक।
ओके, इसको दूसरे कलर से कर देते हैं। चलो, अब आपको पता तो है ही क्या होती है वो संरचना। ओह ठीक है, कौन सी होती है? नाभिक। ठीक है, यहां पर जो मौजूद होती है ना ये, ये कहलाएगी हमारी नाभिक। पर ट्विस्ट ये है बच्चा लोग कि इसको केंद्रक मत समझना आप, ठीक है, न्यूक्लियस नहीं समझना है इसको। ये जो नाभिक है इसको हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इसको हम? हीलियम। ठीक है, इसको क्या कहते हैं हम? हीलियम। ये केंद्रक नहीं होता है, ठीक है। ओके, चलो यहां से ये चीज समझ में आई आप सबको तो ठीक है। अच्छा, ये जो नाभिक है, ये जो हीलियम है, इसका काम क्या है, किस किस को पता है इस, इसका काम क्या है? जल्दी से मुझे बताइए, तब हम आगे बढ़ते हैं। ये जो नाभिक है इसका काम क्या है, किस किस को पता है? ओके, मुझे लगता है काफी बच्चों को पता है, तो ठीक है, जिनको नहीं पता है उनके लिए और जिनको पता है उनके लिए भी कंफर्म करने के लिए बता देते हैं। तो ये जो नाभिक होता है ना, ये क्या करता है, ये जो बीजांड होता है, ठीक है, ये जो बीजांड है और ये जो बीजांड वृंत है, ठीक है, इनको जोड़ने का काम करता है, इनको जोड़ने का काम करता है, बीजांड को और बीजांड वृत्त को, ठीक है, इनको जोड़ने का काम करता है। करेक्ट, बिल्कुल। ओके, चलिए, यहां तक किसी को कोई डाउट है? नहीं है ना? वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं फिर, गाड़ी को फटाफट भगाते हैं। फटाफट भगाना है या स्लो स्लो चलाना है गाड़ी को? भाई बात है समझ में आने से, चाहे फटाफट भगाएं गाड़ी या फिर धीरे धीरे, ठीक है। ओके, अब ये क्या है हमारा, ये हमने इस तरीके से संरचना को पढ़ा। अब हम क्या करते हैं, ये जो संरचना है इसको हम बाहर लेकर आते हैं, थोड़ी सी हवा पानी खिलाते हैं इसको, है ना, ये भी तो बेचारे परेशान हो जाते हैं ना अंदर। हम्म, चलिए आ जाइए मैडम, आप आपकी संरचना को हम बाहर लेकर आते हैं। ओके, तो ये संरचना हमारी यहाँ बाहर आ चुकी है। ये संरचना कैसी दिखती है, चलो देखते हैं, आइए। नीचे इस तरीके से मैंने बताया था क्या होता है ये, इसे कहते हैं अपरा। हम्म, क्या है ये? अपरा, यानी कि प्लेसेंटा। अपरा जिसे हम कहते हैं प्लेसेंटा, ठीक है। ओके, फिर इस अपरा के ऊपर एक पतली सी पतली सी क्या होती है, तंतुनुमा, इस तरीके से, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम जी? बीजांड वृंत।
ओके, बीजांड वृंत, ठीक है, मतलब फनल, ठीक है, ओके ओके। फिर इसके ऊपर मैंने बताया था कि एक छोटा सा गोल गोल सा संरचना होता है, स्ट्रक्चर होता है, कौन सा होता है वो? फटाफट बताइए। ऐसा ही होता है, है ना? क्या कहते हैं इसको हम? जी, इसको कहते हैं नाभिक, ठीक है ना? इसको क्या कहते हैं हम? नाभिक। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद ये जो बीजांड होता है ना, ये दो आवरणों से मिलके बना हुआ होता है, ठीक है। जो बीजांड है ये दो आवरणों से मिलके बना हुआ होता है। तो पहला आवरण ये हो गया अपना, ठीक है। दूसरा कौन सा हुआ? ऐसे करके, ऐसे करके, बन तो सही गया वैसे है, ठीक है। ये दो आवरण हो गए हमारे, ऐसे बिल्कुल ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो जो पहला आवरण है, तो अपना ये हो गया पहला आवरण, ठीक है। तो ये जो बाहर का आवरण है इसको क्या बोलेंगे हम? बाहर मतलब बाह्य, हाँ, बाहर मतलब बाह्य, बाह्य आवरण, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम? External, external integument, external integument, correct है। बाह्य मतलब हो गया बाहर, बाहर मतलब एक्सटर्नल, ठीक। ये हो गया बाह्य आवरण। फिर जो दूसरा आवरण है वो क्या होता है जी? जी वो होता है अंदर वाला, जिसको हम क्या बोलते हैं? अंतः आवरण। हम्म, क्या हो गया? अंतः आवरण, ठीक है, अंतः आवरण, जिसको इंग्लिश में क्या कहेंगे हम? Internal integument, internal in integument, integument. यहां पर एन छूट गया है, इंटेग्यूमेंट। ठीक है, सबको क्लियर है यहां तक? पहला आवरण और दूसरा आवरण। चलो जी ठीक है, अब यहाँ पर एक ऐसी भी जगह है जहां पर आवरण नहीं है। जल्दी बताइए कौन सी जगह है वो जहां पर आवरण नहीं है? मैं इसकी बात नहीं कर रही, इसको तो मैंने डार्क किया है ताकि दिखाई दे जाए आप सभी को, नाभिक को डार्क किया है, ठीक है, इसको मत समझना। बताइए जल्दी से कौन सी वो जगह है जहां पर आवरण मौजूद नहीं है? ओके, तो जी ये वाली वो जगह है जहां पर आवरण मौजूद नहीं है। ठीक है, तो इसको क्या कहेंगे अपन? तो इसको कहेंगे हम बीजांड द्वार। ठीक है, इसको कहेंगे हम बीजांड द्वार, जिसको क्या बोलते हैं अपन? माइक्रोपाइल। और यही यही वो बीजांड द्वार है, मतलब माइक्रोपाइल है, जहां जहां से युग्मक क्या करते हैं? अंदर जाते हैं। ठीक है, अंदर जाते हैं। कहां पर? मादा युग्मक के पास। क्यों? निषेचन करने। ठीक है, इसी बीजांड द्वार से वो अंदर जाएंगे। ठीक है, और वहां पे मादा युग्मक के साथ संलयन करेंगे। करेक्ट, बिल्कुल क्लियर सभी को आ रहा है समझ में? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। अब ये जो बीजांड द्वार है बिल्कुल इसके अपोजिट में, मतलब यहां पर बिल्कुल बिल्कुल इसके अपोजिट में जो जगह होती है, ठीक, इसे क्या कहते हैं हम? जल्दी बताइए इस जगह क्या, क्या कहते हैं? हाँ जी बिल्कुल, इसको क्या कहेंगे हम इस जगह को? निभाग। ठीक है, इसको कहेंगे नी भाग। ठीक है, मतलब चलेजा। ठीक है, ये क्या हो गया? चलेजा हो गया। ठीक है, निभाग मतलब चलेजा, बिल्कुल इस बीजांड द्वार के बिल्कुल सामने। ठीक है, अब अब क्या जी इसमें और क्या बच गया इसमें? हाँ, अब ये जो बीजांड होता है इसका जो अंतः भाग होता है, ठीक है, मतलब ये वाला जो पूरा पोर्शन है, उफ क्या हुआ, ये जो अंदर वाला पूरा पोर्शन होता है, ठीक है, ये वाला पूरा अंतः भाग जो है, मुझे लगा था कि स्क्रीन चली गई। <laughs> ठीक है, अब ये जो अंदर वाला भाग है इसको क्या बोलते हैं हम? तो बच्चा लोग इसको हम बोलते हैं बीजांड, बीजांड काय, ठीक है, मतलब न्यूसेलस, जिसको हम क्या बोलते हैं? न्यूसेलस, ठीक है। अब ये जो न्यूसेलस होता है, ये जो न्यूसेलस है, ठीक है, ये जो न्यूसेलस है क्या करता है, इसके अंदर बहुत सारी, बहुत सारी क्या होती है, कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। इसके अंदर कौन सी कोशिकाएं होती हैं? मृदुतक, ठीक है, मृदुतक कोशिकाएं इसके अंदर बहुत सारी संख्या में मौजूद होती हैं, ठीक है। ओके, तो अब इसको हम आगे बढ़ाते हैं। हमने क्या बात करी कि भाई जो बीजांड का अंतः भाग है वो क्या कहलाया हमारा? बीजांड कहलाया, ठीक है, जहां पर मृदुतक कोशिकाएं मौजूद होती हैं, ठीक है। और ये कोशिकाएं आगे चल के, ये जो कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, ये जो मृदुतक, जो मृदुतक कोशिकाएं होती हैं, मृदुतक कोशिकाएं, कोशिकाएं ये क्या करती हैं आगे चलकर? जी, ये आगे चलकर गुरु, गुरु बीजाणु, गुरु बीजाणु का निर्माण करती हैं, ठीक है, का निर्माण, निर्माण करती हैं, ठीक है। उससे क्या होगा गुरु बीजाणु का निर्माण होने से? जल्दी से बताइए, गुरु बीजाणु का निर्माण होने से क्या होता है भाई? इससे मादा युग्मक, मादा युग्मक, मादा युग्मक, ठीक है, क्या हो रहा है? मादा युग्मक और कोशिकाओं का निर्माण हो रहा है, ठीक है। इनसे गुरु बीजाणु का निर्माण होने के बाद मादा युग्मक का निर्माण होगा, ठीक है। तब, तब यहां पर उसको हम क्या कहेंगे? तो भाई तब उसको हम कहेंगे भ्रूण कोश, ठीक है, भ्रूण कोश। और भ्रूण कोश को क्या कहते हैं हम? एम्ब्रियो सैक कहते हैं, ठीक है, एम्ब्रियो सैक, ठीक है, भ्रूण कोश बनेगा मादा युग्मक के बाद, ठीक है, जिसे हम एम्ब्रियो सैक कहेंगे, ठीक है। और उसके बाद ये क्या होता है, ये विभाजन के रिजल्ट से बनता है, जो मतलब विभाजन होता है वहां पे, डिवीजन होता है, उसके रिजल्ट से ये भ्रूण कोश बनता है। कहां पर? बीजांड काय में, ठीक है। I hope बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, मैंने कोशिश करी है आप सभी को बहुत अच्छे से समझाने की। ओके, यहां तक किसी को कोई डाउट? और अगर डाउट है आपको तो क्या करना है आपको? Doubtnut करना है, क्योंकि सिर्फ यही से होगा, करेक्ट? बिल्कुल। ओके, चलिए अब जब हम बात भ्रूण कोश की कर रहे हैं कि भाई भ्रूण कोश है, ठीक है, तो क्यों ना इस स्टोरी को और आगे बढ़ाया जाए। अच्छा, आप सब सोचते होंगे ना मैम इतने सारे डायग्राम बनाती हैं तो क्यों बनाती हैं, हुँ? इस डायग्राम से क्या सच बताओ आप लोगों को हेल्प मिलती है? बिल्कुल मिलती है, क्योंकि अगर मैं आपको वर्बली बता दूंगी ना, अच्छा बच्चों ये ये होता है वो वो होता है, तो लिटरली समझ में नहीं आएगा जब तक कि उसको यहाँ पर लिखकर यहाँ पर बनाकर आप नहीं समझोगे। जो मैं बोलूंगी ना वो फिर भी आप भूल जाओगे, लेकिन जो यहाँ बनाऊंगी ना उसकी प्रैक्टिस आप करोगे ना तो आपको याद रहेगा। ट्रस्ट मी, ये जो बना रही हूँ ना इसको आप बनाइए मेरे साथ साथ, आपको याद रहेगा कि अच्छा मैम ने ये ऐसे बनाया था, जब यहाँ बनाया था फिर यहाँ फिर यहाँ, लेकिन फिर मैम ने यहाँ बनाया और उसके बाद ये दो आवरण बनाए, वरना पहले मैं ये बीजांड बना देती, फिर इसका ये आवरण बना देती, फिर मैं नीचे आती। नहीं, मैंने शुरुआत यहां से करी, ठीक है, क्योंकि हर चीज के पीछे कोई रीजन होता है, ठीक ठीक है। तो यहां तक सबको क्लियर, आगे बढ़े, ठीक है। अच्छा, उससे पहले एक चीज और बता देती हूँ कि कुछ क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, जैसे कि ये जो जैसे बीजांड वृत्त है, ठीक है, जिसको हम फनल कहते हैं, तो ये क्या होता है, ये जो बीजांड वृत्त है ये क्या करता है, पुष्प को जोड़े रखता है, ठीक है, ये जो पुष्प है उससे जोड़े रखता है इसको, ठीक है, अपरा से, ठीक, ओके, सॉरी पुष्प कह रही हूँ, बीजांड को, ठीक है, ओके, ये बीजांड को यहाँ से जोड़े रखता है, ठीक। आप भी सोच रहे होंगे पुष्प को कैसे जोड़ता होगा, है ना, गलती से बोल दिया था, ये बीजांड को जोड़े रखता है, ठीक है, ओके। और उसके बाद हमारा बीजांड द्वार है, ये बीजांड द्वार, ठीक है, तो ये बीजांड द्वार एक अकेली जगह होती है जहां पे द्वार नहीं होता है, खुला हुआ होता है। द्वार क्या होता है, हम द्वार मतलब दरवाजा ना, डोर, तो यही ऐसी जगह है जहां पर दरवाजा नहीं है, ओपन जगह है, ठीक है। लेकिन किसके लिए?
किसके लिए? नर युग्मकों के लिए, ठीक है, ओके। और लास्ट चीज की बहुत से बच्चे पूछते हैं मैम अपरा क्या है और इसका यूज क्या है, तो ये जो अपरा है, ठीक है, ये पुष्पासन होता है, ठीक है, ये वहां पर लग, ये पुष्पासन पे लगी हुई संरचना होती है, ठीक। ये जो अपरा है ये पुष्पासन पे लगी हुई संरचना होती है, इसमें बहुत सारा पोषण होता है, ये पोषण से भरी हुई होती है, ठीक। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जो अपरा होती है ना, ये जो विकासशील क्या होते हैं, भ्रूण होते हैं, ये उनको पोषण प्रदान करने का काम करती है। तो ये इसका मेन रोल होता है। देखो अगर हम इंसानों की बात करें तो उसमें जो ये अपरा होती है, प्लेसेंटा होता है, क्या काम करता है, ये बच्चे को पोषण प्रदान करता है ना। हम्म, तो बिल्कुल यहाँ पे भी ये क्या है, भ्रूण, बच्चा है ना, उसको भी तो पोषण चाहिए। कहाँ से मिलेगा वो पोषण? तो भाई वो पोषण यहीं से मिलेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या बात करते हैं, अच्छा उससे पहले एक चीज और समझ लेते हैं कि हम जानते हैं कि जो अंडाशय होता है ना, ठीक है, ये अंडाशय है, इसके अंदर क्या है, अंडाशय के अंदर बीजांड होता है, ठीक है, कि जो अंडाशय है, हम्म, अंडाशय के अंदर क्या होता है, बीजांड, अंडाशय, इसमें क्या हुआ, बीजांड, ठीक है। अब बीजांड में क्या होता है, हम सभी जानते हैं कि ये जो बीजांड होता है ये बीज में बदल जाता है, है ना। ये आगे चल के क्या करता है, ये बीज में बदल जाता है। और इसके बाहर जो आवरण है, ठीक है, जो बीजांड के बाहर का आवरण है, हम यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं, आवृत बीजियों के बारे में बात कर रहे हैं ना, कि जो उनके बीज होते हैं वो क्या होते हैं, आवृत बीजियों के जो बीज होते हैं वो एक आवरण, आवरण से ढके हुए होते हैं, है ना। तो ये जो बीज है वो अंडाशय से क्या है, ढका हुआ है, ठीक है, एक आवरण से ढका हुआ है। तो ये जो बीजांड है ये बीज में बदल जाता है, और जो ये अंडाशय है, हम्म, ये क्या है, अंडाशय आवरण है, ठीक, ये किसमें बदल जाता है, ये फल में, ठीक है। बीजांड बीज में बदलेगा और अंडाशय फल में बदलेगा। इस चीज को आप अच्छे से याद रख लेना, हो सकता है कि एक नंबर भी ये चीज पूछ ली जाए। हम्म, वैसे जनरली नहीं पूछते, पर ठीक है, फिर भी इसको हो सकता है कि एक नंबर में आ जाए, ठीक। चलो सिर्फ एक जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए कि हाँ हमें पता होना चाहिए कि अगर हम जीव विज्ञान के यानी Biology के बच्चे हैं, ठीक है, कि हम वो पढ़ रहे हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि जो एक फल है उसके अंदर का बीज क्या है और उसका आवरण क्या है, ठीक है। अब अगर आप कभी आम खाओगे ना तो आपको पता चलेगा जो बीजांड है वो बीज है, यानी कि आम का बीज, ठीक। और जो अंडाशय है वो क्या है, उसका आवरण। जो आम का बीज होता है जो हम खाते हैं उसके बाहर का आवरण, वो क्या है, अंडाशय है। अब जब भी आम खाओगे ना आपको याद आएगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़े, यहाँ तक हमने ये सब खत्म कर दिया है। आ, okay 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 okay, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये देखिए कि ये बुक में भी इस तरीके से एक डायग्राम दिया हुआ है जो समझाने की कोशिश करी गई है कि भाई सबसे ऊपर वर्तिकाग्र होता है, फिर वर्तिका, फिर अंडाशय, फिर बीजांड, ठीक है। ये जो बीजांड होता है ये आगे चल के बीज में बदलता है, मैंने अभी बताया बीज में बदल गया, ठीक है। और जो अंडाशय होता है वो किसमें, फल में बदल जाता है, करेक्ट, बिल्कुल फल में बदल जाता है। ओके आगे बढ़े, ये आप जो डायग्राम है ये अच्छे से बनाना सीखिए, ठीक है। ओके तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा हाँ ठीक है, जब वहां पर एक मिनट रुकिए, यहाँ पर ये जो हम यहाँ पर बात करी थी, तो यहाँ पर मैं एक चीज भूल गई थी बताना कि जिस तरीके से ये इसका डायग्राम है ना कि इसका जो बीजांड द्वार है इस तरफ है, तो जरूरी नहीं है कि हर एक पेड़ में हर एक हर एक उसमें ऐसा ही हो ये बीजांड द्वार। हो सकता है कि ये बीजांड द्वार उस तरफ इसका मुंह हो, या इस तरफ इसका मुंह हो, नीचे हो, इधर हो, या 90 डिग्री पे हो, हो सकता है बिल्कुल। जरूरी नहीं है कि हर जगह ये ऐसे ही पाया जाएगा कि यहीं से खुला हुआ है, नहीं, ठीक है। अभी जैसे जो डायग्राम हमने देखा, देखो कहाँ है ये, इस तरफ है ना, ये रहा है ना, ये उल्टा है ना बिल्कुल, इसीलिए कि इसीलिए ये मत सोचिएगा आप कि जैसे वो डायग्राम बना था बिल्कुल ऐसा ही है, ये कैसे भी हो सकता है, घूम सकते हैं, किसी में कैसा किसी में कैसा, ठीक है। अब देखिए यहाँ क्या है, यहाँ पे हाइलम है, ठीक है, और यह फनल है, ये ये बीजांड द्वार हो गया, ये क्या है, बीजांड द्वार सिरा हो गया, मतलब किनारा हो गया, ये अपना बाह्य आवरण है, ठीक है, ये अंतः आवरण हो गया, ये क्या अपना बीजांड काय है, और बीजांड काय के अंदर क्या है, भ्रूण कोश है, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर हो गया। चलिए अब हम इसको अगले पेज पे लेके चलते हैं। हम बात करते हैं भ्रूण कोश की संरचना के बारे में, ठीक। तो हमने डायग्राम जी ऐसे बनाया था कि ये एक ऐसा डायग्राम है, ऐसे करके ऐसे, ठीक है, ऐसे, फिर ये ऐसे करके ऐसे आ गया जी, फिर ये ऐसे आ गया, ठीक है, ओके। अब ये जो है यहाँ क्या है, ये है, ये बीजांड काय के अंदर की जगह है, ठीक है। जो भ्रूण कोश होता है वो कहाँ होता है, बीजांड काय के अंदर होता है, ठीक है, यहाँ पर मौजूद होता है मतलब, ठीक है। अब ये जो भ्रूण कोश है, चलो इसको हम बाहर लेकर आते हैं। ये जो भ्रूण कोश, जो बीजांड काय के अंदर मैंने क्या बताया था, क्या होती है, कौन सी कोशिकाएं होती हैं, जल्दी से कमेंट में बताइए। बीजांड काय के अंदर मृदुतक कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, ओके। तो ये भ्रूण कोश को हम बाहर लेकर आते हैं और ये कुछ इस तरीके से संरचना में होता है। ये तो मुर्गी का अंडा बन गया है, है ना, ऐसे ही लग रहा है ना थोड़ा सा। हमें मुर्गी का अंडा नहीं बनाना है यहाँ पे, हमको भ्रूण कोश बनाना है, ओके। इस बार ठीक से बन जाना चाहिए, चलो कोई बात नहीं, फिर भी बेटर है, ओके। तो ये जो है इस भ्रूण कोश को हम यहाँ से बाहर ले आए हैं, ठीक है। अब ये जो भ्रूण कोश है, भ्रूण कोश, ये जो भ्रूण कोश है, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि ये जो भ्रूण कोश है ये क्या होता है, ये होता है सात कोशिकीय, ठीक है, कोशिकीय और आठ केंद्रक। अगर आपसे कोई पूछे कि भ्रूण कोश कैसा होता है तो आप क्या जवाब देंगे? आप कहेंगे जी भ्रूण कोश जो सात कोशिकीय और आठ केंद्रक होता है, आठ केंद्रकीय होता है, ठीक है, आठ केंद्रकीय, सात कोशिकीय और आठ केंद्रकीय। चलिए अब बात करते हैं इसके डायग्राम की कि इसका डायग्राम कैसा दिखता है। हम्म ओके, आ जाइए। ओके, तो अच्छा मुझे बताइए कि भाई सात कोशिकाएं इसमें आप कैसे दिखाओगे? हाँ, अगर मैं कहूँ इसमें आपको सात कोशिकाएं दिखानी है तो कैसे दिखाओगे आप सात कोशिकाएं? बता सकते हो आप कैसे? यहां दिखाओगे, यहां, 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 बीच में कहाँ? इसके लिए भी कुछ ना कुछ तो है भाई कि सबको बैलेंस करके चलना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि तीन कोशिकाएं तो यहाँ बन जाएंगी, ठीक है, तीन कोशिकाएं ये रही जी, ठीक है, और एक कोशिका कहाँ है? बीच में है। हम्म, तीन ऊपर, तीन नीचे और एक बीच में। तो जी सात कोशिकाएं तो हमने कर दी, लेकिन केंद्रक का क्या? हम्म, केंद्रक का, केंद्रक आठ है। अब आठ केंद्रक कैसे आप मतलब सबको बराबरी करोगे? तो भाई एक केंद्रक, दो, तीन, चार, पांच और जी छह। अब बचे दो, दो का क्या करेंगे हम? तो अब बराबरी तो सबको देनी पड़ेगी ना भाई। तो भाई इसके लिए एक ये ले लेता है और एक यहाँ पर ले लेता है, ठीक है। ये ऐसे डिवाइड हो जाती हैं, सात कोश, ये सात कोशिकीय और आठ केंद्र की है, ठीक है। चलो अब अगर हम बात करें कि ये जो तीन कोशिकाएं होती हैं, एक दो तीन, इन तीनों कोशिकाओं को क्या बोलते हैं? जल्दी से बताइए कमेंट में क्या बोलते हैं, और सब बच्चों को आना चाहिए। अब आप बोलोगे मैम हम तो पहली बार पढ़ रहे हैं, तब आना चाहिए ना जब मैं बता दूंगी, ठीक है, ओके। तो इन तीनों को क्या बोलते हैं हम, कौन सी कोशिकाएं होती हैं? प्रतिमुख, प्रतिमुख, प्रतिमुख कोशिकाएं, प्रतिमुख कोशिकाएं, ठीक है। क्या बोलेंगे इनको? इनको जी हम बोलेंगे एंटीपोडल, एंटीपोडल सेल्स, ठीक है, ओके जी। अब ये जो बीच वाली है इसको क्या बोलेंगे हम? तो भाई इसको कहते हैं हम ध्रुवीय। ध्रुव क्या होता है? बीच में होता है ना, तो ध्रुवीय, ध्रुवीय, ध्रुवीय कोशिका। ध्रुव को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पोलर, पोलर सेल, ठीक है, ओके। अब लेकिन यहां पर एक छोटा सा ट्विस्ट आ जाता है। अब आप कहोगे मैडम जी फिर से ट्विस्ट आ गया। हाँ बेटा फिर से ट्विस्ट आ गया है, लेकिन वो ट्विस्ट क्या है? अच्छा ही है। वो ट्विस्ट ये है कि ये दोनों जो बाहर वाली, ठीक है, जो बाहर वाली सेल्स हैं, कोशिकाएं हैं, इनको, इन दोनों को ही लेते हैं हम, इसको नहीं लेते हैं। जैसे हमने वहां तीनों बोला था ना, यहाँ सिर्फ दो है हमारे पास, यहाँ पे हमने इसको छोड़ दिया अभी, ठीक है। तो ये जो तीनों होती हैं दोनों, ये साइड की जो सेल्स हैं ये क्या होंगी? सहायक, ठीक है, सहायक कोशिका, जिसको क्या कहते हैं हम? सिनर्जिड सेल, ठीक है, सिनर्जिड सेल कहते हैं। सहायक, सहायक मतलब हेल्प कर रही है ना, सहायता कर रही है ना, हेल्पर है ये। किसकी भाई? इसकी, ये जो हमारी हीरोइन है बीच में, ठीक है, ये जो हमारी हीरोइन है बीच में, इसकी हेल्प करती है। कौन है ये हमारी हीरोइन? ये कोई और नहीं, ये है अंड कोशिका, ठीक है। और सरप्राइज करने के लिए बता देती हूं मैं कि ये जो अंड कोशिका है ये ही मादा युग्मक है। फिल्म हमारे एंड पे आ चुकी है, हमको हमारी हीरोइन मिल गई है। हीरो तो पहले मिल गया था पहली वाली क्लास में, नर युग्मक। ये क्या है? मादा युग्मक है, ठीक है। तो यहां तक सबको क्लियर, ये हमारी मादा युग्मक है, ठीक। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं ना? ठीक है, एक बार फिर से फटाफट जल्दी से बता देती हूँ कि भाई ये जो भ्रूण कोश है इसको हम यहाँ से बाहर ले आए बीजांड काय से। ये भ्रूण कोश सात कोशिकीय और आठ केंद्रक हो, केंद्रकीय होता है। ऊपर की जो तीनों कोशिकाएं होती हैं उन्हें प्रतिमुख कोशिकाएं कहते हैं, नीचे की जो दोनों कोशिकाएं उन्हें सहायक कोशिका कहते हैं, बीच वाली को ध्रुवीय कोशिका, और जो मेन हमारी हीरोइन है इस पिक्चर की, आज के पिक्चर की जो हीरोइन है वो कौन है? अंड कोशिका, जो मादा युग्मक है, ठीक है। ओके, चलो अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? अहो, बीजाणुद्भिद और युग्मकोद्भिद। अब आप कहोगे मैडम जी ये तुमने पहले भी पढ़ा था, ये चीटिंग है। तो बच्चा लोग चीटिंग नहीं है, थोड़ा सा आपको और समझाने के लिए इस टॉपिक को बीच में लाया गया है। समझ रहे हैं आप? क्या समझाना है कि भाई बीजाणुद्भिद क्या होता है? जहां बीजाणु बनते हैं, ठीक है, जहां बीजाणु बन रहे हैं। और युग्मकोद्भिद क्या होता है? जहां पर युग्मक बनते हैं, युग्मक, ठीक है जी। यहाँ पर बीजाणु बन रहे हैं, वहां पर युग्मक बन रहे हैं। तो जहां पर बीजाणु बनेंगे उसे बीजाणुद्भिद कहेंगे, जहां युग्मक बनेंगे उसे युग्मकोद्भिद कहेंगे, ठीक है। ओके, यहाँ पर और क्या पढ़ना था हमको कि चलो एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं कि हमारे पास कोई फूल है, ठीक है, ये हमारे पास एक फूल है, हमने एग्जाम्पल लिया है। अच्छा पसंद नहीं आया, ठीक है चलो बदल देते हैं भाई, बोल दो कि मैडम ये फूल अच्छा नहीं लग रहा, अच्छा सा फूल बना देते हैं। ओके, चलो, ये एक फूल है, बेटर है, ठीक है, ये फूल आ गया, सजा देते हैं इसको थोड़ा सा, ठीक है। अब ये जो फूल है इसमें क्या है, इसमें नर जनन संरचनाएं हैं, ठीक है। इसमें क्या है, नर जनन संरचनाएं हैं, ठीक है, संरचनाएं होती हैं। अब ये क्या होती है, नर जनन संरचनाएं, ये क्या होती हैं, ये डिप्लॉइड होती हैं, ठीक है, डिप्लॉइड मतलब द्विगुणित, द्विगुणित, ठीक है, यानी कि डिप्लॉइड, ठीक है, हम इसको टू एन कहते हैं, है ना, ये डिप्लॉइड हो गई। अब क्या होता है, अब इनमें क्या हो गया, ये जो होती है ये बीजाणुद्भिद की अवस्था होती है, ये जो होती है क्या होती है, ये बीजाणुद्भिद की अवस्था होती है। ये है अपने बीजाणु, बीजाणुद्भिद की अवस्था, ठीक है, बीजाणुद्भिद अवस्था होती है ये, करेक्ट, बिल्कुल यहां तक समझ में आया? हाँ ठीक है। इस फूल में नर जनन संरचना है जो कि द्विगुणित है, और ये क्या होती है, बीजाणुद्भिद अवस्था होती है, ठीक, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ जो नर जनन संरचनाएं हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है, इनमें कौन सा विभाजन होगा, बताइए जल्दी से। मैं यहाँ विभाजन लिख रही हूं, अब आप मुझे बताएंगे यहाँ कौन सा विभाजन हो रहा है। करेक्ट, अर्धसूत्री, अर्धसूत्री, ठीक है, इसमें क्या हो रहा है, अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है। तो जब अर्धसूत्री विभाजन होगा तो क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा तो, तो चार लघु बीजाणु, तो क्या बनेंगे, चार लघु बीजाणु, लघु बीजाणु बनेंगे, ठीक है। यहाँ चार लघु बीजाणु का निर्माण होगा, ठीक। लघु बीजाणु क्या हो गए हमारे, माइक्रोस्पोर, ठीक है। ये क्या होता है, ये एन होगा, ठीक है, ओके जी। अब क्या होगा इसके बाद, ये कौन सी अवस्था है जहां हमारे लघु बीजाणु बन गए हैं, ये कौन सी अवस्था है हमारी, ये हमारी क्या है, युग्मकोद्भिद, ठीक है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था, प्रवस्था, ठीक है, जो आगे चल के क्या बनाएगी, युग्मकों से क्या बनेगा, यहाँ युग्मक बन रहे हैं ना, हम्म, युग्मक बन रहे हैं, आगे चल के युग्मक से क्या होगा, परागण होगा, है ना, परागकण, परागकण, ठीक है, और परागकण आगे चल के युग्मक बनाएंगे, ठीक है, आगे चल के क्या करेंगे, ये युग्मक बनाएंगे, युग्मक मतलब गैमीट, इसीलिए इसको क्या कहा है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था कहा है, क्योंकि इसमें क्या बन रहे हैं, युग्मक बन रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। लघु बीजाणु से, जो लघु बीजाणु के बाद क्या होता है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था आती है। हम्म, यहाँ प्रवस्था में क्या हो रहा है, युग्मक बन रहे हैं, मैंने इसलिए यहाँ युग्मक लिखा है कि यहाँ युग्मक बन रहे हैं, युग्मकोद्भिद, ठीक है। यहाँ क्या होता है, उसके बाद परागकण होता है और परागकण से क्या बनते हैं, युग्मक बन रहे हैं। तो वही हो रहा है ना, देखो इससे क्या बन रहे हैं, युग्मक बन रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, युग्मकोद्भिद, क्या है ये, युग्मकोद्भिद प्रवस्था है, ठीक है, मतलब गैमीट का बनना, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या है, यहाँ पे बीजाणुद्भिद का मतलब था कि बीजाणु का बनना, ठीक है। ये हमारे, हमने नर के बारे में पढ़ा, ये सब था हमारे नर के बारे में कि नर में बीजाणु और युग्मक कैसे कब कहाँ बनते थे, है ना, पिक्चर में होता ना कब कैसे कहाँ कैसे, तो वही चीज है कि बीजाणु और युग्मक कब कहाँ कैसे बन रहे थे। तो यहाँ पर हमारा बीजाणु बन रहा था और वहां पर हमारा गैमीट बन रहा था। तो बेसिकली ये है इन दोनों का कोरिलेशन, ठीक है। चलो ये हमारे नर के बारे में था, अब थोड़ा सा मादा के बारे में पढ़ लेते हैं। ओके, तो मादा की संरचना कैसी थी हमारी, ऐसे थी। बोलोगे मैडम ने यहाँ तो खराब बना दी, बिल्कुल इतनी सुंदर सी संरचना थी, चलो अच्छी सी बना देते हैं, आप लोग गुस्सा मत हो जाओ, बुरा मत मानो, ठीक है। ये हमारा इस तरीके से स्ट्रक्चर था, ठीक। ये स्ट्रक्चर भी क्या है, टू एन है। हम्म, ये स्ट्रक्चर क्या हमारा टू एन है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होता है। अर्धसूत्री मादा संरचना में अर्धसूत्री विभाजन होता है। इसका मतलब यहाँ पर क्या है, ये बीजाणु उद्भिद, बीजाणु, बीजाणु उद्भिद प्रवस्था, प्रवस्था, प्रवस्था है, ठीक है। मतलब यहाँ पर बीजाणु का निर्माण हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर बीजाणु का निर्माण होता है अर्धसूत्री विभाजन में, हम्म, इधर। अब जब यहाँ पे फिर से इसको करेंगे, क्या करेंगे, इससे क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन से गुरु बीजाणु बनेगा, गुरु बीजाणु, ठीक है, गुरु बीजाणु बनेगा, ठीक है, ओके। अब गुरु बीजाणु में क्या होगा भाई, समसूत्री विभाजन होगा, ठीक है। यहाँ क्या होता है, समसूत्री विभाजन होता है आगे चल के, ठीक है। तो इस समसूत्री विभाजन से क्या हुआ यहाँ पर, जब यहाँ पर गुरु गुरु बीजाणु में समसूत्री विभाजन हो रहा है तो क्या होगा भाई, यही तो असली असली रोल है, मादा युग्मक, मादा युग्मक का निर्माण हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जब युग्मक बन गया तो ये कौन सी प्रवस्था कहलाएगी जी, ये कहलाएगी, ये हमारी प्रवस्था कौन सी हुई, युग्मकोद्भिद, ठीक है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था, प्रवस्था, करेक्ट, बिल्कुल। देखो यहाँ पर बीजाणु बन गए है ना, यहाँ पर क्या बीजाणुओं का निर्माण हो गया, यहाँ पर क्या बना, ये क्या है? युग्मकोद्भिद प्रवस्था, यानी कि यहाँ पर युग्मक का निर्माण हो गया। इसमें भी दोनों प्रवस्थाएं आ गई हैं। अब आपको समझ में आया कि नर संरचना और मादा संरचना में ये बीजाणुद्भिद और युग्मकोद्भिद का क्या रोल है, कहाँ है, कब है, कैसे है, क्या होता है। यहाँ तक सबको क्लियर है? ओके, तो आज के टॉपिक में सिर्फ हम इतना ही कवर करेंगे, ठीक है। तो जल्दी से रिवाइज करते हैं हमने क्या पढ़ा। हमने स्त्री केसर पढ़ा, ठीक है। स्त्री केसर के तीन पार्ट पढ़े कि जो है वर्तिकाग्र, फिर वर्तिका, फिर अंडाशय। अंडाशय के अंदर संरचनाएं मौजूद थी जहां पर मादा युग्मक का निर्माण होता है, है ना। फिर उस स्ट्रक्चर को हम बाहर लेकर आए, हम्म फिर उस स्ट्रक्चर को जब बाहर लेकर आए तो हमने क्या पढ़ा, उसमें अपरा है, है और बीजांड वृंत है, ठीक है, फिर नाभिक है, फिर अंदर बीजांड आ गया हमारा, ठीक है, और दो आवरण आ गए, ठीक है, एक द्वार आ गया, द्वार के बिल्कुल अपोजिट में क्या था, निभाग था, ठीक है, ये सब हमने पढ़ा। ओके, उसके बाद उसके बाद हमने पढ़ा कि जो भ्रूण कोश था वो क्या था, सात कोशिकीय है ना, और आठ केंद्रकीय, ठीक है, यही पढ़ा। ओके, और वही जो होता है, जो सहायक कोशिकाएं होती है उनके बीच में क्या होती है, हमारी हीरोइन होती है, हाँ, अंड कोशिका, जहां पर क्या होता है, मादा युग्मक बनता है। तो I hope यहाँ तक आप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। किसी को कोई डाउट डाउट है तो क्या करना है अपने को, Doubtnut करना है। ओके, ठीक है, इस चैप्टर को आप अच्छे से पढ़िए, रिवाइज करिए। आह, यहाँ पे देखिए गुरु बीजाणु जनन हमको कुछ दिखाई दे रहा है लिखा हुआ, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, मेगा स्पोरोजेनेसिस बोला, ठीक है, क्या बोला, मेगा स्पोरोजेनेसिस। तो ये इसकी डेफिनेशन है। तो अपना चैप्टर हम इसी डेफिनेशन के साथ शुरू करते हैं, ठीक, ओके। तो जी ये कह रहा है गुरु बीजाणु मातृ कोशिकाओं में अर्धसूत्री करके चार गुरु बीजाणुओं की के रचना प्रक्रम को गुरु बीजाणु जनन कहता कहते हैं, ठीक है। तो देखो यहां पर एक शब्द आ रहा है अर्धसूत्री। अर्धसूत्री क्या है? तो भाई ये कहना चाह रहा है कि ये जो गुरु बीजाणु मातृ कोशिका है, है ना, यहाँ पर क्या हो रहा है, अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है, ठीक है। इस गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है, ठीक है, जिससे क्या हुआ है, जिससे चार गुरु बीजाणुओं का निर्माण हुआ है, ठीक है, जिससे क्या हुआ, चार गुरु बीजाणुओं का निर्माण हुआ है, ठीक है, ओके। तो यहां पर क्या होता है फिर उसके बाद चार गुरु बीजाणुओं का निर्माण हो गया, चार गुरु बीजाणु का निर्माण भाई हो गया यहाँ पर। अब ये जो गुरु बीजाणु होते हैं ये क्या होते हैं? ये हमारे क्या होते हैं? अगुणित होते हैं। हम्म, अगुणित, ठीक है, ये हमारे अगुणित होते हैं। ये क्या होते हैं हमारे? द्विगुणित, ठीक है। यहाँ क्या होगी हमारी क्रोमोसोम्स की यानी कि गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी, ठीक है। तो हमने क्या देखा था कि आ, हम बीजांड काय के बारे में क्या बात कर रहे थे, याद है आपको कुछ कि हमने बीजांड काय के बारे में क्या बात करी थी? तो जो बीजांड काय होता है उसके अंदर का जो भाग होता है, हम्म, उसमें क्या होती है, बहुत सारे मृदुतक कोशिकाएं होती है, ठीक। तो बीजांड काय के परिवर्धन, तो हम क्या कह सकते हैं कि बीजांड काय के परिवर्धन, बीजांड काय के परिवर्धन, परिवर्धन या फिर हम भ्रूण कोश के परिवर्धन भी कह सकते हैं, ठीक है। बीजांड काय या भ्रूण कोश के परिवर्धन, ठीक है। बीजांड काय या भ्रूण कोश के जो परिवर्धन होता है या विकास होता है, परिवर्धन को क्या कहेंगे हम? विकास। इसकी जो क्रिया होती है, क्रिया क्या कहलाती है वो? वो कहलाती है गुरु बीजाणु जनन, ठीक है। क्या कहलाई वो? गुरु बीजाणु जनन कहलाई, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको? मतलब जो मादा युग्मक जो होता है, ठीक है, मादा युग्मक के निर्माण की जो क्रिया होती है वो क्या कहलाती है? गुरु बीजाणु जनन कहलाती है, ठीक है। इसको हम सिंपल शब्दों में बोल सकते हैं कि भैया मादा युग्मक के जो निर्माण की क्रिया है वो क्या कहलाएगी? गुरु बीजाणु जनन कहलाएगी, ठीक है। या फिर जहां पर हमने बात करी थी कि सात कोशिकीय और आठ केंद्रकीय, ये जो पूरा प्रोसेस है ना बनने का, ये क्या कहलाएगा? गुरु बीजाणु जनन कहलाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर सबको? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे चल के हम बात करते हैं चलो गुरु बीजाणु जनन के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक स्ट्रक्चर बनाते हैं सबसे पहले, ठीक है। यहाँ पर हम एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, किसका? बीजांड का बनाते हैं। लो जी, ये बीजांड का स्ट्रक्चर बन गया हमारे। अब आप सोच रहे होंगे मैडम हर जगह यही स्ट्रक्चर बना देती है, तो भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसको अच्छे से बनाना सीख लीजिए आप। ये क्या है हमारा? ये क्या है हमारा बताइए? बीजांड, मतलब ओव्यूल, ठीक है, अब हमने क्या बात करी थी कि इसके अंदर जो बीजांड काय होता है, हम्म, इसके अंदर बहुत सारी मृदुतक कोशिकाएं होती हैं। ठीक है, ये हरी हरी क्या है? कोशिकाएं हैं। किसमें? बीजांड काय में। ये क्या है? बीजांड काय, यानी कि बीजांड काय, ठीक है, यानी कि न्यूसेलस। इसके अंदर क्या है? बहुत सारी मृदुतक कोशिकाएं हैं। और वहीं पर एक और कोशिका भी होती है, इसमें एक और कोशिका होती है, क्या कहलाती है? अधोस्तरीय कोशिका, जो विभाजन के टाइम पे चलो हम बाहर लेकर आते हैं। यहाँ क्या, क्या करते हैं? विभाजन करते हैं। चलो ठीक है, यहाँ विभाजन हुआ। अब ये जो कोशिका है यहाँ से अधोस्तरीय कोशिका, ठीक है, कौन सी? अधोस्तरीय कोशिका, इसको हम बाहर लेकर आते हैं। ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम अधोस्तरीय कोशिका को? Hypodermal cell. लीजिए इसको हम यहाँ बाहर ले आए। ठीक है, तो ये क्या है? हमारी अधोस्तरीय कोशिका हो गई, करेक्ट, ओके। चलो अब यहाँ क्या होगा, ये जो अधोस्तरीय कोशिका है ये धीरे धीरे अपने आप को बड़ा कर लेती है। ठीक है, मतलब कि वो वृद्धि करती है। अब जब ये वृद्धि करती है तो क्या होता है, इसके अंदर की जो कोशिका होती है वो बड़ी होने लगती है, और बड़ी होके ये कोशिका क्या कहलाती है? प्रपशु कोशिका कहलाती है। ठीक है, ये कहलाई प्रपशु कोशिका। ठीक है, क्या कहलाई ये? प्रपशु कोशिका कहलाई। ठीक है, अब ये जो प्रपशु कोशिका है यहाँ पर क्या हो रहा है? समसूत्री विभाजन हो रहा है। ठीक है, यहाँ क्या हुआ? समसूत्री, समसूत्री विभाजन होता है। ठीक है, जिससे क्या होता है विभाजन से, इसके विभाजन से क्या हुआ? विभाजन। तो इसके विभाजन से क्या होगा, यहाँ पर दो कोशिकाओं का निर्माण होगा। ठीक है, यहाँ पर दो कोशिकाओं का निर्माण होगा, तो वो दोनों कोशिकाएं कैसी दिखेंगी? ये देखिए, पहली कोशिका ये रही और दूसरी ये रही। ठीक है, तो दो कोशिकाओं का निर्माण हो गया समसूत्री विभाजन होने पे। जो पहली कोशिका होती है उसको हम किस कोश-, किस नाम से जानते हैं? ये वाली जो है, ये वाली होती है प्राथमिक प्राथमिक भित्तीय भित्तीय कोशिका, जिसको क्या बोलते हैं हम? प्राइमरी पैराइटल सेल, ठीक है, पीपीसी, प्राइमरी पैराइटल सेल। अब ये जो दूसरी कोशिका होती है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम? तो भाई इस कोशिका को हम बोलते हैं बीजाणु जनन कोशिका। क्या कहेंगे इसको इंग्लिश में? Microsporogenesis cell, microsporogenesis cell, microsporogenesis cell, ठीक है। अब ये जो प्राथमिक भित्तीय कोशिका होती है ना, ये कोई काम नहीं करती है, ऐवें ही पड़ी रहती है, निठल्ली बिल्कुल, कुछ काम नहीं करना है, आलसी है, ना विभाजन करना है ना कुछ करना है, वो ऐसी की ऐसी रह जाएगी। लेकिन हमारी ये जो बीजाणु जनन कोशिका है ना, ये बेचारी बहुत काम करती है, ठीक है। ये क्या काम करती है? ये आगे चल के क्या करती है, ये क्या करती है, ये गुरु बीजाणु का निर्माण करती है, ठीक है। क्या कर रही है ये? गुरु बीजाणु का निर्माण, ठीक है। और ये अपने आप को कैसा दिखाती है? यह दिखाती है कि जैसे ये क्या है, जैसे ये आम, किसकी तरह, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका की तरह ये अपने आप को ऐसा दिखाती है कि मैं ऐसा काम कर रही हूँ जैसे कि गुरु बीजाणु मातृ कोशिका कर रही है। ये वाली तो कोई काम नहीं कर रही है, लेकिन ये क्या कर रही है, गुरु बीजाणु का निर्माण कर रही है और अपने आप को सबके सामने ऐसे दिखा रही है कि जैसे ये गुरु बीजाणु मातृ कोशिका की तरह भी काम करती है, अपने आप को ऐसा शो करती है, ठीक है। और जब ये जो कोशिका है हमारी, ठीक है, इसमें क्या होगा, आगे चलकर आ, आगे चलकर क्या करेगी ये, आगे चलकर यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होता है, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, अर्धसूत्री विभाजन हो गया। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर चार, ये जो है यहाँ पर चार अगुणित बीजाणु बनेंगे, एक, दो, तीन और चार। क्या हुए यहाँ पर चार अगुणित बीजाणु बन गए यहाँ पर, ठीक है, कितने, चार, ठीक है, चार अगुणित बीजाणु यहाँ पे बन गए। तो एक, दो, तीन, चार, ठीक है। अब ये वाले जो है, ये ये क्या है, ये है क्रियाशील गुरु बीजाणु, ठीक है, क्या है ये, क्रियाशील गुरु बीजाणु है ये, क्रियाशील, ठीक है, यहाँ लिख देती हूँ, क्रियाशील गुरु बीजाणु, ठीक है, यह है क्रियाशील गुरु बीजाणु। अब बाकी की ये जो तीनों है ये कोई काम नहीं करती है, धीरे धीरे अपना आप नष्ट हो जाती है ये, ठीक है, ये क्या हो गई, अपने आप नष्ट हो गई हैं, ठीक है। ये क्या होंगी, अक्रियाशील होती हैं ये, हम्म, ये क्या है, अक्रियाशील, ठीक है। तो इनमें जो सिर्फ ये कौन सा वाला भाग है, ये ऐसे है ना, देखो ऐसे, तो ये जो निभाग होता है, ठीक है, तो ये निभाग के पास वाली कोशिका है, ठीक है, निभाग के पास वाला ये गुरु बीजाणु, ठीक है, है क्या है ये, गुरु बीजाणु है, निभाग के पास वाला, सिर्फ यही क्रियाशील रहेगा, बाकी ये तीनों क्या हो जाएंगी, ये अक्रियाशील होकर अपने आप गायब हो जाएंगी। अब जब ये गायब हो जाएंगी, देखो क्या होता है, जब हम बस में बैठे होते हैं ना, हमारे साथ दो और लोग सीट पे होते हैं, हम क्या होते हैं, हम ऐसे बैठे होते हैं, ऐसे हिल भी नहीं पाते ढंग से, है ना। लेकिन जैसे ही हमने देखा कि भाई उसका स्टॉप आ गया उन दोनों का, क्या होता है फिर हम चौड़ में आ जाते हैं कि भैया अब तो पूरी सीट अपनी है, आराम से बैठो, ऐसा ही सोचते हैं हम, है ना। तो बिल्कुल ये भी ऐसा ही है, जब तक इसके साथ तीन और लोग सवार कर रहे थे ना, बस में सवारी कर रहे थे, तो भाई बेचारा एकदम किनारे पे ऐसे था, लेकिन जैसे ही ये तीनों उतर गए तो भाई ये चौड़ में आ गया, और चौड़ में आने के बाद ये कैसा हो गया, देखो आप, चौड़ में आने के बाद ये ऐसा था, ऐसा हो गया। अब तो भैया पूरी सीट मेरी है, मजे में बैठूंगा मैं, ठीक है। लेकिन कुछ टाइम बाद ना जब चलते चलते कहने लगा यार अब तो मैं बोर हो रहा हूँ, मैं क्या करूं, तो इसने सोचा चलो मैं समसूत्री विभाजन कर लेता हूं अपने अंदर, ठीक है। इसने क्या किया, अपने अंदर समसूत्री विभाजन कर लिया। इसने क्या किया, अपने अंदर समसूत्री विभाजन कर लिया, ठीक है। ये यहाँ क्या था, बीजांडकाय में फैल गया था, ये क्या था, बीजांडकाय था ना, ये बीजांडकाय में ये फैल गया, ठीक है। यहां पर क्या हुआ, समसूत्री विभाजन हो गया, ठीक है, यहाँ पे समसूत्री विभाजन हो गया। तो इसने क्या किया, यहाँ का जो केंद्रक था, हम्म, यहाँ पर दो केंद्रक का निर्माण हो गया, एक ये रहा और एक ये रहा, यहाँ पर दो केंद्रक का निर्माण हो गया, ठीक है, जो कि हैप्लॉइड होते हैं। ओके, ये क्या है, हैप्लॉइड है।
करेक्ट। अब ये जो दो केंद्रक हैं ये दोनों क्या करेंगे, ये ध्रुव की ओर जाने लगेंगे, मतलब ये यहाँ बीच की ओर आने लगेंगे दोनों, ये यहाँ पहुंच जाएंगे। हम्म, ये वाला यहाँ पहुंच जाएगा और ये वाला यहाँ पहुंच जाएगा, ध्रुव की ओर खिसकने लग जाएंगे। अब क्लास में कोई ध्रुव तो नहीं है ना, पहले देख लेना, ठीक है ठीक है। तो ये ध्रुव की ओर खिसकने लग गए। फिर क्या होगा, जब ये ध्रुव की ओर खिसकेंगे तो ये फिर से समसूत्री विभाजन करेंगे अपने आप में, ठीक है, समसूत्री विभाजन। यहाँ पे फिर से समसूत्री विभाजन हुआ तो क्या हुआ, चार कोशि, चार जो है ये क्या हुआ, चार कोशिकाओं का निर्माण हो गया। देखो यहाँ दो थी, एक निर्माण इसने किया, एक इसने किया, तो कितना हो गई यहाँ पे, चार हो गई। अभी समझ में आया, ठीक है। अब जब ये फिर से यहाँ पे समसूत्री विभाजन करेंगे, ठीक है, समसूत्री विभाजन, अभी भी इनका मन नहीं भरा विभाजन करने से, देखो कितने बार ये डिवाइड हो रहे हैं, ये बोर ही नहीं हो रहे डिवाइड होने से, बार बार अपने आप को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। फिर से समसूत्री विभाजन हुआ, लो भाई कर देते हैं, फिर चार यहां हो गई और चार यहां हो गई, ठीक है। इसके बाद यहां पर भ्रूण कोश का निर्माण होता है। यहां पर क्या होता है, भ्रूण कोश का कोश, भ्रूण कोश, गलत हो गया, भ्रूण कोश का निर्माण, फिर से गलत लिख दिया, बार बार गलती हो जा रही लिखने में, भ्रूण कोश, हाँ अब ठीक हो गया। यहां पर क्या होता है, भ्रूण कोश का निर्माण होता है इसके बाद, ठीक है। तो फाइनली हम भ्रूण कोश तक पहुंच गए हैं इतने सारे विभाजन के बाद, ठीक है। चलो एक बार और इसको समझा देती हूँ, अच्छे से समझना, सीट की पेटी अपनी बांधे रखना, सीट की बेल्ट अपनी बांधे रखना, बिल्कुल हिलना नहीं है, ठीक है। एरोप्लेन में हम ट्रेवल कर रहे हैं, हो सकता है ट्रेवलेंस हो गया तो ऐसे ऐसे हिल जाओगे, फिर मत कहना मैम हम हिल गए, हमको समझ में नहीं आया। हम्म, इसलिए अभी आपका पायलट क्या बोल रहा है कि अपनी सुरक्षा पेटी बांधे रखें, बिल्कुल अपनी जगह से नहीं हिलना है, ठीक है। मौसम खराब है, ठीक है, हिल सकते हो अपनी जगह से, इसलिए ना हिलो, इसीलिए अपनी अपनी बेल्ट बांध के रखो। और समझो फिर से कि ये डायग्राम आपको क्या समझाना चाह रहा है। ये कह रहा है भाई कि ये एक ओव्यूल था, मतलब बीजांड था। इस बीजांड के अंदर क्या है, बीजांड काय है, और हमें पता है कि बीजांड काय के अंदर क्या होता है, मृदुतक कोशिकाएं होती हैं। हम्म, अब यहीं पर एक और कोशिका होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, अधोस्तरीय कोशिका, ठीक है। अब ये विभाजन के बाद कोशिका बाहर निकल के आ गई, हम इसको बाहर निकाल लाए, ये बोर हो रही थी अंदर, ठीक है। हमने कहा तुम बोर मत हो, चलो तुम्हें बाहर घुमा के लाते हैं। तो ये बाहर यहाँ घूमने आ गई। अब जब ये घूमने आ गई तो भाई इसको बड़ा अच्छा लगने लगा। इसने कहा जब मैं बाहर आ गई हूँ तो क्यों ना मैं वृद्धि करती हूँ, हाँ मैं ग्रोथ करती हूँ। वहां अंदर इतनी सारी कोशिकाओं के बीच में मैं ग्रोथ नहीं कर पा रही थी, अब मैं यहाँ अकेले हूँ तो मैं वृद्धि करूंगी। तो इसने क्या किया, ग्रोथ करी। अब जब इसने ग्रोथ करी, ठीक है, तो इसने अपना नाम बदल दिया। हाँ, नाम बदल दिया तो इसने अपना नाम क्या किया, प्रपशु कोशिका कर लिया, ठीक है। अब क्या होता है, एक जूनियर लेवल का अगर अकाउंटेंट है उसका प्रमोशन हो जाएगा तो क्या बनेगा, सीनियर अकाउंटेंट। तो इसी तरह इसने क्या किया, जब ग्रोथ कर ली तो अपना नाम प्रपशु कोशिका कर लिया, ठीक। अब जब ये प्रपशु कोशिका बन गई, इसने कहा कि चलो क्यों ना मैं अपनी ब्रांच को और बढ़ा लेती हूँ, ठीक है। अब यह इसने क्या किया, समसूत्री विभाजन कर लिया यहाँ पर अपने आप को और बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर दो कोशिकाओं का निर्माण हो गया, एक कहलाई प्राथमिक भित्तीय कोशिका, दूसरी बीजाणुजनन कोशिका। दोनों के नाम रख दिए इसने। लेकिन इसने ये भी बताया कि ये जो प्राथमिक भित्तीय कोशिका है ना, ये बहुत ज्यादा आलसी है भाई, ये कोई काम नहीं करेगी, इसके डिपार्टमेंट में मत जाओ क्योंकि ये डिवीजन नहीं करेगी, डिवीजन मतलब विभाजन नहीं करेगी, ठीक है। तो उसके पास कोई नहीं जाता। फिर उसने क्या कहा कि भाई ये जो बीजाणु जनन कोशिका है ना, ये बहुत मेहनती है, बहुत काम करती है, बहुत सारे प्रोडक्ट बना के देगी आपको। तो लोगों ने इसके पास आना शुरू कर दिया। इसने क्या कर दिया, फिर गुरु गुरु बीजाणु जनन का निर्माण कर दिया। हम्म? अब जब इसने गुरु बीजाणु जनन का निर्माण कर दिया तो लोग क्या कहने लग गए कि भाई ये तो अपने आप को क्या समझने लग गई है, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका समझने लग गई है ये अपने आप को। हम्म ठीक है, तो कि चलो कोई बात नहीं, ये उसमें भी एग्री हो गई, चलो ठीक है मैं समझती हूँ खुद को। अब यहाँ पर क्या हुआ, इस बीजाणु जनन कोशिका में यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन हो गया अचानक से, कि भाई सब अलग अलग होने लग गए इसके डिपार्टमेंट से। तो जब अलग अलग हुए तो क्या हुए कि भाई ये डिपार्टमेंट चार जगह बट गया, एक डिपार्टमेंट चार जगह बट गया। अब जब वो चार जगह बट गया तो भाई वहां पे क्या है, चल ही नहीं पाए तीसरे तीन डिपार्टमेंट, तो एक ही डिपार्टमेंट चला उनमें से, सबको इतनी नॉलेज नहीं थी, काम कैसे होगा। तो भाई यहाँ पर जहां निभाग था, ठीक है, ये वाला हिस्सा जो था, यहाँ पर जो डिपार्टमेंट था, यहाँ पर जो कोशिका थी, सिर्फ वही कोशिका सरवाइव कर पाई, ठीक है। उसने अच्छे से काम किया, क्रियाशील थी वो, मेहनती थी, बाकी सब अक्रियाशील थे, तो वो अब धीरे धीरे अपने आप ही खत्म हो गए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सोचो एक ट्विस्ट आ गया कि जब ये अकेले ही बची तो इसने क्या कहा, भैया अब तो मैं ही राजा हूं यहाँ का, कर लो तुम क्या करोगे। तो भाई ये चौड़ में आ गया, बिल्कुल फूल गया एकदम। अब जब ये फूल गई तो उनने सब पे कब्जा कर लिया, सब पे कब्जा कर लिया इसने। किसने? बीजांड काय का जितना हिस्सा था इसने कब्जा कर लिया और चौड़ी हो गई। ठीक, अब जब ये चौड़ी हो गई तो इसने सोचा यार अब तो मैं थक गई हूँ, परेशान हो गई हूँ, क्यों ना फिर से अपने काम को क्या करें, डिवाइड कर लेते हैं, अकेली कब तक करूंगी। हम्म, तो यहाँ पर समसूत्री विभाजन किया इसने और दो केंद्रकों का, यहाँ पे दो कोशिकाओं का निर्माण कर दिया। ठीक है, इसने अपना जो इसने अपना जो बिजनेस था उसको दो में डिवाइड कर दिया कि भैया एक ये हो गया, एक ये हो गया। ठीक, इतना बड़ा बिजनेस मैं संभाल नहीं पा रही थी। हम्म, अब इन्होंने सोचा कि यार अब तो बिजनेस बढ़ गया हमारा, अब तो काम बढ़ गया, तो क्यों ना चलो समसूत्री विभाजन करके दो का चार कर लेते हैं। इन्होंने कहा जी ठीक है। अब इन्होंने दो का चार कर लिया, काम और बढ़ गया, फिर चार का इन्होंने आठ कर लिया। भाई इस तरह करते करते क्या हुआ, इनका एक प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, जिसका नाम इन्होंने क्या रख दिया, भ्रूण कोश। कि अब आखिरी में ये जो भी काम करेंगे भाई उससे क्या होगा, कोई भी करे भ्रूण कोश होगा उनका। ठीक है, मतलब कि यहाँ पर भ्रूण कोश का निर्माण होगा। समझ में आया? ओके, तो अब हमारा क्या टॉपिक है, अब हमें क्या पढ़ना है, अब हमें यही पढ़ना है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे भ्रूण कोश का निर्माण। ठीक है, यहाँ हमें पता चल गया कि इसके बाद भ्रूण कोश का निर्माण होगा, तो अब हम ये पढ़ते हैं कि भ्रूण कोश का निर्माण कैसे होगा। बढ़े आगे, चलो जी, भ्रूण कोश मतलब एम्ब्रियोसेक। ठीक है, अब हमने क्या पढ़ा, देखो कि इस तरीके से ये जो कोशिका, ये जो है, ठीक है, यहाँ पे ये चार कोशिकाएं बनी, हमने यही पढ़ा अभी, है ना। यहाँ पर क्या थी, चार कोशिकाएं, चार केंद्रक जो है ये ध्रुवों पर मौजूद थे। यहाँ पर हमने देखा चार केंद्रक ध्रुवों पर मौजूद थे। ठीक है, हमने यही देखा अभी, है ना। अब यहाँ क्या होता है, इसमें क्या होगा, अब आठ में से दो केंद्रक जो होंगे, यहाँ पे टोटल कितने हैं, आठ है ना, इनमें से दो केंद्रक जो होंगे वो क्या करेंगे, वो दोनों धीरे धीरे क्या करेंगे, साइड से मध्य की ओर आने लग जाएंगे। ये है, ऐसे रह जाएंगे, और ये जो है धीरे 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 मध्य की ओर आने लग जाएंगे, यहां आ जाएंगे। ठीक है, हम्म, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बीच में दो केंद्रक जो होंगे, ये दोनों क्या होंगे, बीच में ये जो है क्या हुआ, बीच में दो केंद्रक बन गए। ये देखो यहाँ क्या हो रहा है, दो केंद्रक, ठीक है, किसमें, बीच में, ठीक है, दो केंद्रक यहाँ पे बीच में आ गए। ये दोनों देखो पास आने लग गए थे ना, यहाँ तीन रह गए, यहाँ तीन रह गए, ठीक है। अब क्या होता है, अब यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर क्या होगा, विभाजन होगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या करेंगे, विभाजन करेंगे, ठीक है, कहाँ, कोश, कहाँ, कोशिका द्रव्य में, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, कोशिका द्रव्य में विभाजन हो रहा है, ठीक है। तो ये केंद्रक अपनी अपनी कोशिका द्रव्य में विभाजन करेंगे, ये केंद्रक, ये केंद्रक, ये केंद्रक, ये ये ये, ठीक है। विभाजन किसमें करेंगे, ये कोशिका द्रव्य में, कोशिका द्रव्य, ठीक है, अपने अपने कोशिका द्रव्य में ये विभाजन करेंगे। उससे क्या होगा, तो जी उससे ये होगा, आ, उससे क्या होगा, तो ये कोशिका का निर्माण कर देंगे उससे, ठीक है। अब इसने किया, एक कोशिका बन गई ऐसे, ठीक है, दो बन गई, तीन बन गई, इस तरीके से ये ये देखो, ठीक है। और ये वाली जो थी ये ये भी बन गई। अभी ये कोई स्ट्रक्चर जाना पहचाना लग रहा है आपको? हाँ, तो ये क्या कर रहा है, ये यहाँ पर सात कोशिकीय और आठ केंद्रकीय संरचना यहाँ पर बनी है। सात कोशिकीय और आठ केंद्रकीय केंद्रकीय संरचना यहाँ पर बन गई है, ठीक है, यहाँ पर बन गई है, ठीक है। <coughs> और अब जो भ्रूण कोश है, भ्रूण कोश, ठीक है, ये क्या कहलाता है, भ्रूण कोश कहलाता है। इसको हम गुरु बीजाणु, इसको हम क्या कहेंगे, गुरु बीजाणु जनन भी बोलेंगे, ठीक है, ओके। अब देखो ये जो संरचना है ये किस तरह दिखाई देगी हमको, अब वो देखते हैं। ये संरचना ऐसी बनी, इस तरीके से ये है, ठीक है, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, ये है, ओके। अब <coughs> अब कोशिका बनी यहाँ पर, एक कोशिका, दो कोशिका, तीन कोशिका, एक कोशिका, दो कोशिका, तीन कोशिका, ये कोशिकाएं थी इस तरीके से, है ना। अब ये सात कोशिकाएं हैं, है ना। तो सात कोशिकाओं में क्या था हमारे पास, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ केंद्रक थे, ठीक है। हमने क्या बोला, यहाँ पर क्या होगा, सात कोशिकीय और आठ केंद्रकीय संरचना बनेगी। बन गई है, है ना, बन गई जी, ओके बन गई। चलो अब क्या, अब जब ये अब ये जो बन गई है, यहाँ पर क्या होगा, अगर ये विभाजन करेगा, हाँ, अगर ये विभाजन करेगा कोशिका द्रव्य में, ठीक है, कोशिका द्रव्य में, कोशिका द्रव्य में अगर क्या करेगा, विभाजन, विभाजन करेगा तो क्या बनेगा बताइए, तो ये कोशिका का निर्माण करेगा अलग अलग, ठीक है। तो ये अलग अलग कोशिकाओं का निर्माण करेगा और कुछ कोशिका द्रव्य बच गया तो अब कुछ कोशिका द्रव्य जो बच जाएगा वो क्या करेगा, अगर कुछ कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य बच गया, बच गया तो वो मिलकर क्या करेंगे, दोनों साइड से कोशिका बनाते हैं, दोनों साइड से कोशिका बनाते हैं, ठीक है। दोनों, दोनों साइड से कोशिका बनाते टाइम ये क्या करेंगे, क्या करेंगे, बीच में आके कोशिका का निर्माण कर देते हैं, ठीक है। देखो ये जो केंद्रक है, ठीक है, हुआ क्या एक्चुअली में इसमें, ये जो केंद्रक हैं इन सब ने क्या किया, ये जो क्या है, ये सात केंद्रक है, इन सातों केंद्रक ने क्या किया, जो इनका कोशिका द्रव्य था ना, यानी साइटोप्लाज्म था, हाँ, वो क्या किया उन्होंने, उसमें विभाजन कर दिया, ठीक है, कोशिका द्रव्य में विभाजन कर दिया। जब इन्होंने विभाजन किया तो ये कोशिकाएं इस तरीके से बन गई, ठीक है, कोशिकाएं बन गई। अब इनको बनाते समय हम्म जो थोड़ा बहुत कोशिका द्रव्य इन सबसे बच गया वो कहाँ गया, वो यहाँ अंदर की तरफ, यहाँ इस तरफ आने लगा, ऐसे आया, ऐसे आके ये वाली कोशिका बना दी उसने, समझ गए। इस तरीके से सात कोशिकीय, इस तरीके से सात क्या है, कोशिकीय और आठ केंद्रकीय संरचना यहाँ पर बना दी। अभी क्लियर सबको, कोई डाउट बताइए?
हम्म, जिस तरीके से एक कोशिका जो है वो क्या करेगी, अपने कोशिका द्रव्य में विभाजन करके कोशिका बना देती है, बिल्कुल ये सारा प्रोसेस वैसे ही चलेगा, ठीक है। ओके, अब क्या बचा हमारा इसमें? हाँ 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 हाँ, पर इसमें क्या है कि इसमें मादा युग्मक तो अभी बनेगा जो हमने देखा भी नहीं। हम्म, इसमें क्या होगा, मादा युग्मक अभी बनेगा, ठीक है। तो चलो इनको नाम भी दे देते हैं अब, ठीक है, इनको नाम दे देते हैं। तो इनको क्या नाम देंगे हम? ये जो तीन है कोशिका, ठीक है, निभाग के साइड वाली जो सेल है ये, ठीक है, तीनों, इनको क्या कहेंगे हम? इन तीनों को क्या कहेंगे हम? प्र, प्रति, प्रतिमुख, प्रतिमुख कोशिका, प्रतिमुख कोशिका, या फिर इसको क्या बोलते हैं, प्रतिव्यसांत कोशिका, प्रतिमुख कोशिका या प्रतिव्यसांत कोशिका, दोनों ये नाम आपको देखने मिल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम लोग? एम्फीपोडल सेल। हम्म, ओके। और इसके बाद ये जो बीच वाली है इसको क्या कहेंगे हम? मध्य में जो है एक जो कोशिका है ये मध्य में, इसको क्या कहेंगे हम? ध्रुवीय, क्योंकि ये ध्रुवीय ना बीच में जा रही है, ध्रुवीय कोशिका, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? पोलर सेल, ठीक है, इसको क्या बोल दिया हमने? पोलर सेल, ठीक है, ध्रुवीय कोशिका यानी पोलर सेल। अब यहां पर देखो ये वाली और जो ये वाली कोशिका है, इनको क्या कहेंगे हम? सहायक कोशिका, ठीक है, ये क्या हुई? सहायक कोशिका, ठीक है, यानी कि सिनर्जिड सेल्स कहेंगे इनको। ये दोनों क्या कर रही है? सहायता कर रही है, हेल्प कर रही है। किसकी? अरे भाई इनके बीच में हमारी हीरोइन बैठी है, उसकी कौन है हमारी हीरोइन? भाई साहब ये रही, जिसको क्या कहेंगे हम? अंड कोशिका। हाँ, अंड कोशिका, ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे? एग सेल, अंड कोशिका यानी कि एग सेल, ठीक है। अभी सबको क्लियर? हम्म, ठीक है। तो ये क्या है? ये ही अंड कोशिका जो है ये क्या है? कहाँ लेके जाएं इसको? चलो यहां लेकर आते हैं। ये ही क्या है? ये है मादा युग्मक, मादा युग्मक है ये, समझ गए आप, यानी कि फीमेल गैमेट है ये, ये है मादा युग्मक। ये जो बीच वाली हीरोइन है ना, ये है मादा युग्मक। तो अब हम जानते हैं कि किस तरह से युग्मक का निर्माण यहाँ पर हुआ है बीजाणु जनन क्रिया में, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आ सकता है कि जो गुरु बीजाणु जनन है वो गुरु बीजाणु जनन किसे कहते हैं और सचित्र वर्णन कीजिए। तो इस क्वेश्चन को ना आप गांठ बांध लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुरु बीजाणु, मैंने क्या बोला कि आज जो हम ये दोनों टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ समझ गए आप सभी, ठीक है। अच्छा, मैं एक, मैंने क्या बताया आपको, ये जो प्रतिमुख कोशिका है इसको हम और किस नाम से जानते हैं? ये जो प्रतिमुख कोशिका है इसका दूसरा नाम क्या है? प्रति, प्रति वे शांत कोशिका, ठीक है, कोशिका, कोशिका, इसको हम इस नाम से भी जानते हैं, या तो आप प्रतिमुख कोशिका कह दो या प्रतिवेशांत कोशिका, ठीक है। किस आपको जो है अपनी बुक में यही नाम मिलेगा, ठीक है। अच्छा ठीक है, अब अगर हम कहें कि ये जो प्रतिवेशांत कोशिका है इसकी बात करते हैं, तो ये आ, क्या है, क्या काम है इसका? हम्म, तो हम कह सकते हैं कि ये जो होता है ना, ये प्रोटीन और एंजाइम से भरी हुई होती है। याद रखना कि ये जो कोशिका है ये प्रोटीन और एंजाइम से भरी हुई होती है, ठीक है। अब ये जो बीच वाली कोशिका है ध्रुवीय कोशिका, इसमें क्या होता है, इसमें भोज्य पदार्थ होता है, भोज्य पदार्थ, ठीक है, भोज्य पदार्थ इसमें, ठीक है, इसमें क्या है, भोज्य पदार्थ। ये हमारी पहली हो गई, ठीक है, जिसमें प्रोटीन और एंजाइम है, ठीक है, प्रतिमुख कोशिका या फिर प्रतिवेशांत कोशिका दोनों एक ही है, ठीक है, इनमें प्रोटीन और एंजाइम है। इसमें क्या है, भोज्य पदार्थ है। और ये जो आ, क्या बोलते हैं, हमारी सहायक कोशिका है, ठीक है, सिनर्जिड सेल है, इसमें क्या होता है, ये पराग नली का निर्माण करते हैं, ठीक है, ये पराग नली का निर्माण करते हैं। तो आ, किस लिए, उसका मार्गदर्शन करने के लिए, हम्म, इसका मार्गदर्शन, मार्गदर्शन करने के लिए, ठीक है। यहां तक समझ में आया कि इन तीनों के क्या कार्य हैं? ये मार्गदर्शन करते हैं, ठीक है, तभी तो क्या होता है, ये जो द्वार है बीजाणु द्वार, ये पराग नली का निर्माण करेंगी, ठीक है, किसके लिए, नर युग्मक के लिए, ठीक है, कि भाई तुम्हें यहां से ही अंदर आना है, जो बीजांड द्वारा यहां से अंदर आना है तुमको और कहीं से अंदर नहीं आना है, क्योंकि तुम्हारे लिए गेट यहीं से खुलेगा, ठीक है। ओके, तो ये सब इतना था। तो यहाँ पर अब हमको क्या बात करनी है कि किस प्रकार से नर युग्मक, जो किस प्रकार से नर युग्मक जो है वो जो मादा युग्मक है, यहाँ पर ये जो मादा युग्मक है, हम्म, इसको अलग कलर से शो कर देते हैं। किस प्रकार से नर युग्मक इस मादा युग्मक तक पहुंचता है, ठीक है। कहाँ गई हमारा मादा युग्मक, ये रहा, ठीक है। और जिस जिस तरह से पहुंचता है उसको हम क्या कहते हैं, हम्म, तो चलो मैं बता देती हूँ कि नर युग्मक मादा युग्मक तक जिस प्रकार पहुंचता है, जो प्रोसेस होता है उसको हम क्या कहते हैं, परागण कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारा क्या बन गया, मादा युग्मक बन गया। अब अगले चैप्टर में, अगले जो लेक्चर है उसमें क्या बात करेंगे हम, परागण के बारे में बात करेंगे कि हमारा जो नर युग्मक है वो मादा युग्मक तक किस तरह पहुंचता है, ठीक है। देखो आ, ओके तुमने पढ़ लिया है, ठीक है। ये देखो ये क्या है, ये आपकी बुक में दिया हुआ है, है ना, जो हमने अभी पढ़ा। क्या पढ़ा था कि भाई एक था, है ना, तो उससे क्या हुआ, एक से इस तरीके से डिवाइड होने लगा। डिवाइड हुआ तो देखो चार बन गए, एक दो तीन चार बन गए थे, हम्म, ये निभाग की साइड था, है ना। फिर क्या हुआ कि भाई देखो उसके बाद दो केंद्रक बने थे, हमने बात करी थी, है ना। जब इसके बाद ये पूरा एक चौड़ा हो गया था, हाँ, फिर ये एक से किसमें हुआ था, दो में डिवाइड हो गया था, दो चार में हुए थे, चार आठ में हुए थे। फिर क्या हुआ कि भाई तीन इधर आ गए और तीन इधर आ गए, बीच में दो आ गए थे, ऐसे ही हुआ था। उसके बाद क्या हुआ देखो, तीन इधर बन गए थे, दो ही बीच में बने थे और तीन इधर बने थे। अब ये जो हमारी हीरोइन है देखो, जो अंड कोशिका है, ये छुपके कैसे बैठी है, ठीक है। और ये दोनों क्या है, सहायक कोशिका है, ठीक है। इनके बीच में कुछ ये तंतु रूप से कुछ ये धागे धागे सी संरचनाएं होती हैं, ठीक है। तो ये आपको आपके एनसीईआरटी की बुक में मिल जाएगा। ओके, तो आगे क्या पढ़ेंगे, हमने भी बात करी थी, आगे बात करेंगे हम। आगे किसकी बात करेंगे कि भाई जो नर युग्मक है, नर युग्मक किस तरह से, जो प्रोसेस है, प्रोसेस किस तरह से मादा युग्मक तक पहुंचेगा, ठीक है। तो हम यहां पर बेसिकली किसकी बात करेंगे, हम यहां पर बात करेंगे परागण की, यानी कि पॉलिनेशन, ठीक है।
हम बात करेंगे परागण यानी कि पॉलिनेशन की। तो बच्चा लोग, आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है। हमारी फ्लाइट जो है टेक ऑफ करके इतनी देर से चली आ रही थी, अब हम क्या कर रहे हैं, हम लैंडिंग कर रहे हैं, ठीक है। पहुंच गए हैं हम एयरपोर्ट पे। आप सब लोग अपनी अपनी सीट की पेटी खोल सकते हैं बहुत आराम से, ठीक है। और, और क्या बोलूं, उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे तरीके से सारे डायग्राम समझ में आए होंगे। कोशिश करिए आपको अच्छे तरीके से समझाने की, कुछ ना समझ में आए तो ठीक है, अपना जो आप डाउट है वो छोड़ दीजिएगा, ठीक है। ओके बच्चा लोग, इतने सारे टॉपिक हैं जो आज हम कवर करेंगे, लेकिन यकीन मानिए बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं, बहुत इजीली बहुत जल्दी आप सबको समझ में आ जाएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे परागण की, जो हमारा मेन टॉपिक है, ठीक है। फिर द्विलिंगी व एकलिंगी पुष्पों के बारे में जानेंगे कि क्या होते हैं, परागण के प्रकार जानेंगे कि परागण के प्रकार क्या हैं, उन्मिल परागणी पुष्प और उन्मिल परागणी पुष्प, ठीक है, उन्मिल और अनुउन्मिल, ठीक है। फिर परागण के कारक कि भाई कारक क्या है जिसकी वजह से ये परागण होता है, ये वो कारक है वायु जल प्राणियों द्वारा परागण, ठीक है। फिर एक छोटा सा टॉपिक है एमॉर्फोलेस, ठीक है, जिसके बारे में हम जानेंगे कि ये क्या है। और लास्ट में हमारा फिर से मेन मुद्दा आता है द्विनिषेचन या दोहरा निषेचन, ठीक है। हमने इससे पहले क्या पढ़ लिया पूरा, निषेचन पूर्व क्रियाएं, है ना, वो पढ़ा था हमने। फिर हमने क्या पढ़ लिया था उसके बाद, परागकण के बारे में पढ़ लिया था। फिर अब हमारा चौथा क्या था, द्विनिषेचन और दोहरा निषेचन, ठीक है। हम्म, फिर इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, निषेचन पश्च घटनाएं, ठीक है, यानी कि जब निषेचन हो जाएगा यहाँ पर तो इसके बाद होने वाली घटनाएं। चलो आगे बढ़ते हैं और आता है हमारा पहला टॉपिक, कौन सा है, परागण। तो बच्चा लोग, परागण क्या है? हम्म, अभी मैंने क्या बोला कि भाई नर युग्मक का मादा युग्मक तक पहुंचना, उसका ट्रांसफर होना, स्थानांतरण होना क्या कहलाता है, परागण कहलाता है, यानी पॉलिनेशन। तो चलो जल्दी से इसकी डेफिनेशन को समझते हैं कि हमारी डेफिनेशन हमसे क्या बोलना चाह रही है। परागण एक ऐसी विधि है जिसमें पराग कणों को पराग कोश से चुना जाता है, ठीक है। जो फूल का नर भाग होता है यानी कि मेल पार्ट होता है, वो क्या करता है, फूल के मादा भाग यानी कि फीमेल पार्ट में स्थानांतरित हो जाता है, चला जाता है, ठीक है। कौन सी, कौन सी प्रोसेस से, पॉलिनेशन से, है ना, जिसे वर्तिकाग्र कहा जाता है। मादा का कौन सा भाग होता है, वो वर्तिकाग्र होता है। हम्म, परागण को सफलतापूर्वक कार्य करने के लिए परागकणों को फूलों की एक ही प्रजाति से स्थानांतरित किया जाना चाहिए, ऐसा कहा जाता है। हम्म, कि भाई अगर आपको एक ही प्रजाति के फूल चाहिए तो भाई उसी ब्रीड में आपको उनका पॉलिनेशन करवाना पड़ेगा, ठीक है। और आप चाहते हो कि उनकी जीन्स में मॉडिफिकेशन हो जाए, उनकी जो आनुवंशिक जो चीजें हैं उनमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन हो जाए, तो आप उनको दूसरी प्रजाति में ले जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेस्ट क्या बोलते हैं कि भाई नहीं, अपनी ही प्रजाति में, हम्म, ठीक है। तो भाई हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि वहां पर क्या बना था, इस तरीके से एक स्ट्रक्चर था जिसके बारे में हमने बात करी थी, है ना। और एक स्ट्रक्चर ऐसा था इस तरीके से। ये दो हमने संरचनाएं, दो स्ट्रक्चर हमने इस तरीके के देखे थे। कौन से थे? ये था भाई नर भाग और ये था मादा भाग, है ना। अब नर भाग में क्या हुआ कि ये जो नर भाग था ये परागकोश, ठीक है, ये परागकोश परागकणों से भरा हुआ है। ये क्या है? परागकोश, परागकोश, ठीक है। ये क्या है? परागकणों से भरा हुआ है, ठीक है। यहां पर क्या हुआ कि ये जो परागकण थे, अच्छा इसमें हमने क्या देखी थी, गुरु बीजाणु की, गुरु बीजाणु का हमने बनना देखा था। यहाँ पे हमने क्या देखा था कि भाई यहाँ पर क्या बन रहा है, गुरु बीजाणु, गुरु बीजाणु धानी, ठीक है, कि यहाँ पर गुरु बीजाणु धानी बन रहा था, हमने यहाँ पर देखा था, ठीक है। तो ये जो परागकोश है, यहाँ क्या हो रहा है, किसी भी कारक के द्वारा, कारक जैसे पानी हो सकता है, ठीक है, हवा हो सकती है, कीट हो सकते हैं, पक्षी हो सकता है, प्राणी है, जंतु है, कोई भी एक्स वाई जेड, भाई उनके द्वारा यहाँ से ये पराग कण क्या है, फ्री होकर कहाँ पहुंचे, यहाँ पहुंच गए भाई, फ्री होकर कहाँ पहुंच गए, वर्तिकाग्र पर, ठीक है। ये क्या है हमारा वर्तिकाग्र है, वर्तिकाग्र, ठीक है, यहाँ पहुंच गए ये। अब जब ये यहाँ पहुंच गए तो इनमें जो ये परागकण थे इनमें क्या थी, कायिक कोशिका थी। अभी जो कायिक कोशिका थी यहाँ से धीरे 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 यहाँ पहुंच गई, ठीक है, और क्या बन गया यहाँ पे, अंड कोशिका, ठीक है, अंड कोशिका बनी जो क्या है, मादा युग्मक है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो नर युग्मक था, यहाँ पे नर युग्मक कहाँ पहुंच गया भाई, वो यहाँ पहुंच गया है, किसके पास, मादा युग्मक के पास, ठीक है, किस प्रोसेस से पहुंचा है? वो पहुंचा है, कौन सा प्रोसेस था? परागकण, है ना। तो वो परागकण के प्रोसेस के थ्रू ही यहाँ पहुंचा है, परागण की, परागण के प्रोसेस के थ्रू ही यहाँ पहुंचा है। ठीक है, तो ये था हमारा पॉलिनेशन। चलिए आगे बढ़ाते हैं अपनी कहानी को और देखते हैं आगे क्या है। ओके, तो ये देखिए यहाँ एक फूल दे रखा है। तो भाई ये जो फूल है ना, इस फूल से हमने, इससे जो पौधा है फूल का, इससे हमने इस फूल को अलग किया। ठीक है, अब इस फूल को हमने अलग किया तो देखिए ये क्या है, ये नर भाग था, है ना, नर भाग है। इस तरीके से देखो इन्होंने जूम करके दिखाया है। हम फोटोज को जूम करते हैं ना अच्छे देखने के लिए, कोई कमी तो नहीं है हमारी फोटो में, वैसे ही यहाँ इसको जूम करके दिखाया है कि देख लीजिए भाई इसके अंदर किस तरीके से परागकण है। हम्म भाई ये बाहर आ गया है देखिए, और इस तरीके से फिर ये यहाँ से कहाँ पहुंचा है, वर्तिकाग्र पे पहुंच गया है। और ये देखिए पराग नली बनते हुए ये ऐसे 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 करते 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 ये अंदर पहुंच गया है। ठीक है, वहां जाके क्या करेगा ये, मादा युग्मक के साथ संलयन करेगा। हम्म चलो अब आगे बढ़ते हैं। अरे भाई साहब ये तो गिर गया, चलो कोई नहीं, आगे बात करते हैं हम द्विलिंगी व एकलिंगी पुष्प। ठीक, तो द्वि मतलब दो, एक मतलब सिंगल, एक। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं द्वि और एक, द्विलिंगी और एकलिंगी पुष्पों के बारे में। ठीक है, तो भाई द्विलिंगी पुष्प क्या होते हैं? पुष्प जिनमें पुंकेसर और स्त्री केसर, ठीक है, यानी कि पुंकेसर क्या है अपना मेल पार्ट है और स्त्री केसर क्या है, फीमेल पार्ट है। तो पुष्प जिनमें मेल पार्ट और फीमेल पार्ट दोनों प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों प्रेजेंट होते हैं, उन्हें हम द्विलिंगी पुष्प कहते हैं। ठीक है, यानी कि बाइसेक्सुअल, ठीक है, बाइसेक्सुअल फ्लावर्स, करेक्ट, ओके। फिर है एक लिंगी पुष्प, ये वे पुष्प जिनमें या तो केवल स्त्री केसर होगा मतलब फीमेल पार्ट होगा, या केवल पुंकेसर होगा या मेल पार्ट होगा। तो इसमें या तो केवल फीमेल पार्ट है या केवल मेल पार्ट है। ठीक है, तो ये क्या कहलाते हैं हमारे एक लिंगी पुष्प, ठीक है, यूनिसेक्सुअल, करेक्ट, ओके। तो भाई इसका एग्जाम्पल क्या है, देखो सरसों, गुलाब और गुलड़। ठीक है, ये क्या है, द्विलिंगी पुष्प होते हैं। हम्म और मकई, पपीता और ककड़ी ये होते हैं एक लिंगी पुष्प। ठीक है, ओके। अभी देखो इसको ऐसे समझते हैं कि भाई ये मान लीजिए ये आपका एक पेड़ है, ठीक है, ये आपका एक पेड़ है। अब यहां से ये एक फूल निकल रहा है, ठीक है, यहाँ से फूल निकला। इसमें क्या है आपका, ये है आपका मादा वाला भाग, ठीक है, ये आपका मादा भाग है। ओके, अब इसी में क्या है आपका नर भाग भी है, ये एक और है, ठीक है, इसमें इस तरीके से ये दूसरा निकला हुआ है, ये भाई आपका क्या हो गया, मेल पार्ट हो गया, ठीक है, ये मेल पार्ट है, ये फीमेल पार्ट है। अब द्विलिंगी मतलब ये हो रहा है कि भाई इनमें पॉलिनेशन अपने ही पेड़ में हो रहा है, ठीक है, उसी में नर और मादा दोनों ही मौजूद हैं। ये आपका नर है, ठीक है, और ये मादा है। इसमें क्या हो रहा है कि भाई ये जो परागकण है यहाँ से उड़ के इसके वर्तिकाग्र पे आ जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर आ जाएंगे और फिर यहाँ अंदर चले जाएंगे, ठीक है, यहीं से उड़ के फिर से पहुंच जाएंगे ये यहाँ पर, यहाँ कर लेंगे। फिर हो सकता है कि यहाँ पर भाई एक और फूल हो, ठीक है, हो सकता है यहाँ पर एक और फूल हो इस तरीके से, तो एक और फूल होगा तो इस तरीके से, तो हो सकता है कि अगली बारी यहां से उड़ के इसके वर्तिकाग्र पे आ जाए, ठीक है। तो बाइसेक्सुअल में क्या हुआ कि भाई ये जो पॉलिनेशन हो रहा है अपने ही पेड़ में हो रहा है, ठीक है, उसी में नर भी है और उसी में मादा भी है, करेक्ट। लेकिन जो यूनिसेक्सुअल होते हैं, ठीक है, एक लिंगी होते हैं, उनमें क्या होता है भाई, इनमें क्या होगा कि सपोज करो ये पेड़ है, ठीक है, इसमें क्या है जी, ये इसमें एक, ये क्या है, नर भाग है, हाँ, और ये क्या है, ये भी चलो एक नर भाग है, यहां पर मादा भाग है, चलो ठीक है, इस तरीके से ये क्या है, ये मादा का भाग है, ठीक है। ये क्या है, दो अलग अलग पेड़ हैं। अब जी यहां से क्या हो रहा है, पॉलिनेशन, जो परागण की जो प्रोसेस है कि यहां से ये जो एंथर है, ये परागकण जो है वो कहाँ जा रहे हैं, यहाँ से उड़ के दूसरे पेड़ में जा रहे हैं। हो सकता है ये यहाँ से ये वाला उड़ के इसमें जाए, हो सकता है ये वाला यहाँ से उड़ के इसमें आ जाए, है ना। तो ये क्या हो रहा है कि एक पेड़ में सिर्फ एक ही अंग मौजूद है, चाहे वो नर है या चाहे मादा है, ठीक है। तो एक लिंगी मतलब एक जिसमें हो, सिर्फ एक, द्वि मतलब दो, ठीक है। दो का मतलब कि दोनों भाग मौजूद हैं, और एक का मतलब या तो नर या मादा। करेक्ट है बिल्कुल, यहां तक कोई परेशानी? चलो बच्चों आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो बच्चा पार्टी, इसके बाद आता है परागण के प्रकार। हम्म, तो भाई परागण के प्रकार अलग-अलग होते हैं, ठीक है। परागण के प्रकार अलग-अलग होते हैं कि किस प्रकार से जो नर युग्मक है वो मादा युग्मक तक पहुंच रहा है, इस पे डिपेंड करता है कि जो परागण है वो कौन से तरीके का है। हम्म, चलो ओके, तो सबसे पहले है स्वयुग्मन, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, ऑटोगैमी। फिर है सजात पुष्पी परागण, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं हम, जीटोनोगैमी। और फिर आता है परनिषेचन या जेनोगैमी, ठीक है। लेकिन ये समझने से पहले आप ये जान लीजिए कि दो प्रकार के परागण होते हैं, ठीक है, दो प्रकार के। तो भाई पहला कौन सा हुआ, स्व परागण, जिसको क्या बोलते हैं हम, जिसको क्या बोलेंगे हम, सेल्फ पॉलिनेशन, ठीक है, सेल्फ पॉलिनेशन। और दूसरा क्या है बच्चा लोग, पहला हो गया हमारा स्वपरागण, दूसरा है हमारा परपरागण, पर परागण, जिसको हम बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। स्वपरागण मतलब सेल्फ, स्वयं मतलब खुद, पर मतलब दूसरा, पराया, ठीक है। देखो ये अपने नाम से ही बता रहा है ना, पर मतलब पराया और स्वयं मतलब स्वयं, खुद, ठीक है। तो स्वपरागण मतलब कि जिसमें मेल और फीमेल दोनों पार्ट मौजूद हैं, उसके खुद ही एक पेड़ में नर और मादा संरचनाएं मौजूद है और वहीं पे पॉलिनेशन हो रहा है उन दोनों के थ्रू। पर परागण मतलब क्रॉस पॉलिनेशन, क्रॉसिंग हो रही है दो अलग अलग। क्रॉस किस में होगा, दो अलग अलग चीजों में क्रॉस होता है ना, एक ही चीज में तो नहीं होता है, ठीक है। तो ये क्या है रहा है कि भाई एक मेल है, एक पेड़ में एक मेल पार्ट है, एक दूसरे पेड़ में फीमेल पार्ट है, ठीक है, ओके। तो यहाँ क्या होता है, जो स्वपरागण होता है इसमें क्या होता है, एक ही पेड़ रहेगा, ठीक है। चलो ये मान लो ये पेड़ है इस तरीके से, ये फूल है, ठीक है। यहाँ क्या होगा, ये एक ही पेड़ रहेगा, यानी कि बाइसेक्सुअल कहलाएगा, ठीक है। और इसमें ही निषेचन की क्रिया होगी इसी में, ठीक है ना।
इसमें ही निषेचन की क्रिया होगी। दूसरा हमारे पास परपरागण, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, दो फूल होंगे, दो पेड़ होंगे, एक और दो, ठीक है। यानी कि इस वाले से हो सकता है इसमें जाए परागकण, या हो सकता है इसमें से इसमें आए, लेकिन क्रॉस हो रहा है यहाँ पे। हम्म, हमने टेस्ट क्रॉस वगैरह पढ़ा है ना, हम्म, तो ये क्रॉस हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, ओके। तो चलिए अब इन दोनों के बेसिस पे हम इनको देखते हैं। हम्म, तो भाई ये जो सबसे पहला हमारे पास क्या है, स्वयुग्मन, ठीक है, स्वयुग्मन यानी ऑटोगैमी, और दूसरा क्या है, सजात पुष्पी परागण। ये दोनों क्या है, ये दोनों, ये दोनों किसके, किसमें आते हैं, ये दोनों आते हैं स्वयं परागण में, ठीक है। ये स्वयं परागण के प्रकार हैं, दोनों के दोनों स्वयं परागण के प्रकार, ठीक है। और ये जो परनिषेचन है, ये जो परनिषेचन है, ये किसका प्रकार है, ये प्रकार है परपरागण। परपरागण का क्या है ये प्रकार, ठीक है। तो भाई चलो अब हम सबसे पहले बात करते हैं अपने स्वयुग्मन के बारे में, ठीक है। तो भाई हमने क्या देखा कि ये जो स्वयुग्मन है, यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक ही पेड़ है, हम्म, इसी पेड़ में दो संरचनाएं होंगी, एक नर एक मादा। इसमें से इसमें हो सकता है परागकण जा रहे हो, या हो सकता है इसमें से इसमें जा रहे हो, लेकिन एक ही पेड़ में रहेगा, ठीक है। बिल्कुल उसी तरीके से सजात पुष्प भी है, इसमें भी सेम यही सीन रहेगा। तभी तो ये दोनों किसके एग्जाम्पल है, किसके टाइप है, स्वयं परागण के, ठीक है। और जो तीसरा है परनिषेचन, ठीक है, ये किसका प्रकार है, ये प्रकार है हमारे पर, परागकण का, ठीक है। जिसमें क्या हो रहा है, देखो इसमें क्या हो रहा है कि भाई इस तरीके से एक पेड़ है, ठीक है, इस पेड़ में इस तरीके से दो संरचनाएं हैं, ठीक है। ये कौन सी है, ये नर भाग है, ये दूसरी संरचना है, ठीक है। इसमें क्या है, ये मादा भाग है, ठीक है, दो पेड़ हो गए ये। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, इनके हिसाब से <clears throat> यहां से परागकण कहाँ जा रहे हैं, इस पे जा रहे हैं, हम्म, यहां से इस पे जा रहे हैं, या हो सकता है कि यहां से इस पे आ रहे हो, यहां से इस पे आ रहे हो, लेकिन दूसरे पेड़ में आ रहे हैं, अपने में नहीं आ रहे, ठीक है। तो ये क्या है, क्रॉस पॉलिनेशन है। हम्म, चलो यहां तक क्लियर सबको, कोई डाउट? बहुत छोटे छोटे टॉपिक है बच्चा लोग, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ो, बातें मत करो, यहाँ देखो, ठीक है, देखोगे तभी समझोगे कि अच्छा इस पे क्या लिखा है, ठीक है। ओके चलो हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने हम उन्मिल पराग, उन्मिल पराग, परागणी पुष्प और अनु उन्मिल परागणी पुष्पों के बारे में। हम्म, ओके, तो उन्मिल परागणी पुष्प क्या होते हैं? देखो ये पुष्प जिन्हें हम क्या बोलते हैं, चैस्मोगैमस फ्लावर। क्या बोलते हैं, चैस्मोगैमस फ्लावर। ये सामान्य पुष्पों की तरह होते हैं जिनमें परागकोश और वर, और वर्तिकाग्र और वर्तिकाग्र दोनों मौजूद होते हैं, ठीक है। और क्या होते हैं, खुले हुए होते हैं, मेन चीज, ठीक है, इस तरीके से खुले हुए होते हैं। हम्म, ये क्या होता है, ये बंद हो जाएंगे और ये खुले हुए होते हैं इस तरीके से। तो भाई ये जो उन्मिल परागणी होते हैं ये क्या होते हैं, नॉर्मल तरीके से ही जैसे दूसरे में होते हैं ना फूलों में, परागकोश और वर्तिकाग्र क्या होते हैं, अनावृत होते हैं, मतलब कि खुले हुए होते हैं। हम्म, ओके, जैसे कि कोमेलाइन, ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल है। दूसरा आता है अनु उन्मिल परागणी पुष्प, ठीक है। इनमें क्या होता है कि भाई ये जो पुष्प होते हैं ये क्या होते हैं, क्लिस्टोगैमस फ्लावर, क्लिस्टोगैमस फ्लावर। यहाँ क्या होता है, ये कभी ना खिलने वाले पुष्प हैं, ये कभी नहीं खिलते, ये ऐसे ही रहते हैं, ठीक है, ये ऐसे नहीं होते कभी, ये ऐसे ही रहते हैं हमेशा। और इनमें पॉलिनेशन होगा ना तो इसी में अंदर ही अंदर हो जाता है, परागण जो होता है इसी में अंदर ही अंदर हो जाएगा। इनको खिलने की जरूरत नहीं है कि भाई ऐसे खिल जाएं फिर परागकण आए, ये ऐसे रहते हैं और अंदर ही अंदर सब हो जाता है, ठीक है। ये हमेशा बंद रहते हैं, कभी नहीं खुलते, ठीक है। जैसे कि और अंतः परागण व वर्तिकाग्र अनावृत नहीं हो पाते हैं। भाई जब ये बंद हैं तो ये खुलेंगे कैसे, है ना, उसके अंदर ऐसे के ऐसे ही रह जाते हैं, ठीक है। चलो, और एग्जाम्पल है वायोला, ऑक्सलम और कोमेलिना, ठीक है। ओके, चलो बच्चा लोग आगे बढ़ते हैं। अब अपन बात करते हैं अब परागकण के कारकों के बारे में। ठीक है, कारक क्या होता है कि भाई किसी की वजह से कुछ हो रहा है, है ना, वो होता है कारक। तो यहाँ पर हम किसके कारकों की बात कर रहे हैं भाई, कि परागण, परागण, ठीक है, कि जो परागण है वो किन किन वजह से होता है, यहाँ पर उनके बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, तो भाई ये जो परागण होते हैं ये एक अजीवीय होते हैं, है ना, दो तरीके के होते हैं, अजीवीय और जीवीय कारक। अजीवीय पहला और दूसरा क्या हो गया, जीवीय। ठीक है, यही होता है, दो कारक ये होते हैं। अब जो अजीवीय होते हैं इनको क्या बोलते हैं, एबायोटिक, एबायोटिक। ठीक है, मतलब कि ये जीवित नहीं है, ऐसे कारक जो जीवित नहीं है। और ये होते हैं बायोटिक, ठीक है, जो जीवित नहीं है, जो जीवित नहीं है। ठीक है, अजीवीय जो जीवित नहीं है, जीवीय मतलब जो जीवित है, जो जीवित है, करेक्ट। ठीक है, तो जो जीवित नहीं है उनमें कौन कौन आते हैं, चलो वो देखते हैं। तो भाई इसमें आ गया हमारा वायु और दूसरा जल, है ना। वायु और जल दोनों क्या है, निर्जीव हैं, जीवित तो नहीं है, इसमें कोई प्राण नहीं है। लेकिन सोचने वाली बात यह है बच्चा लोग कि ये दोनों ही हमारे जीवन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे जीवित रहने के लिए। भाई इन दोनों में से एक भी चीज नहीं होगी तो हम तो मर जाएंगे, है ना। लेकिन सोचो ये दोनों खुद क्या है, निर्जीव हैं, लेकिन इनकी वजह से हम जीवित हैं। नेचर कितनी अमेजिंग है ना, मतलब आप कभी ना सोच के देखो, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आप सबको भी बहुत ज्यादा सरप्राइज कर देंगी सोच के ही कि अच्छा ये चीज ऐसी है, ये चीज ऐसी है। Biology बच्चों बहुत इंटरेस्टिंग है, एक बार आप थोड़ा ध्यान लगा के पढ़ोगे ना बहुत मजा आएगा पढ़ने में। जैसे अभी यहाँ देखो ये दोनों चीजें क्या है, निर्जीव हैं, एबायोटिक हैं, लेकिन ये जो निर्जीव चीजें हैं वो ये हमको क्या बनाती हैं, जीवित बनाती हैं। इनमें से एक भी चीज नहीं होगी तो क्या होगा भाई, हम जीवित नहीं होंगे, है ना। चलो फिर यहाँ पे क्या आता है भाई, जो जीवित है वो कौन कौन है, जैसे कीट हो गए, है ना, और कौन हो गए भाई, जंतु, ठीक है, और क्या हो सकते हैं, पक्षी, ठीक है। ये कुछ कॉमन कारक हैं, ठीक है, कि भाई ये आ गए अजीवीय में और ये आ गए जीवीय में। हम्म? कीट जो होते हैं, जो इंसेक्ट होते हैं, ये लिविंग थिंग होते हैं ना, जंतु ये भी लिविंग थिंग है, है ना, और ये पक्षी ये भी लिविंग थिंग है। तो ये सब क्या है भाई, इन ये जो अजीवीय चीजें हैं इनकी वजह से ये जीवित हैं। हम्म ओके, चलो अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले कारक की बात करते हैं, वायु द्वारा परागण। ठीक है, वायु द्वारा परागण जिसको हम एनिमोफिली भी बोलते हैं। ठीक है, एनिमोफिली ये क्या होता है कि चलो सपोज करो कि कोई पेड़ है, हुँ? ये क्या है, ये एक फूल है, ठीक है। अब इस फूल में ये क्या है, इसका ये पुंकेसर है, ठीक है। इसमें क्या होंगे, परागकोश होगा, परागकोश में क्या होते हैं, परागण होते हैं। अब इसके ऊपर क्या है, इसमें परागण है। अब हवा चली, ठीक है, हवा चली, अभी जो परागण है इस हवा जो यहाँ पे होंगे वो हवा से क्या होंगे, उड़ जाएंगे, और क्या हो सकता है कि भाई किसी दूसरे फूल पे जाके बैठ जाए, है ना। तो ये हो गया हमारा वायु द्वारा। हम्म ठीक है, फिर आ गया हमारा जल के द्वारा, ठीक है, जल द्वारा परागण जिसको हम क्या बोलेंगे, हाइड्रोफिली, ठीक है। अब बारिश हो गई सपोज करो, ठीक है, या फिर हम घरों में पानी देते हैं ना, हम्म या फिर बगीचों में क्या होता है, फव्वारे चलाते हैं जिनसे इजीली चारों तरफ पानी फैल जाता है, है ना। उससे क्या हो रहा है कि भाई वो फूल के ऊपर पड़ेगा पानी, फूल में ऊपर क्या है, परागकण है, हम्म तो परागकण क्या होंगे, पानी के द्वारा कहीं ना कहीं तो पहुंचेंगे, है ना। उससे भी क्या होगा भाई, पराग अपना पॉलिनेशन की प्रोसेस हो जाएगी। हम्म ओके, फिर आते हैं प्राणियों द्वारा। तो यहाँ पर प्राणियों द्वारा क्या हो रहा है कि भाई सपोज करो हम इंसान हैं, हम्म हमने किसी फूल को छुआ, अब हमारे हाथ में परागण आ गए, ठीक है, परागकण आ गए हैं, ठीक है। वो क्या हो रहा है, उसको छूने के बाद हम दूसरे फूल पे चले गए कि हाँ यार अब इसके बाद ना ये वाला फूल सुंदर है। हमारी आदत है कि भाई अगर फूल अच्छा है तो हम सब छूते हैं और हम लोग कभी कभी उसको तोड़ भी लेते हैं। फूल नहीं तोड़ने चाहिए, बहुत गंदी बात होती है, ठीक है। सुंदर चीज को हमेशा दूर से देखो, खराब मत करो। चलो उसके बाद क्या करते हैं, चलो ये फूल तो अच्छा है, चलो हमने इसको सूंघ के देख लिया, खुशबू भी अच्छी है, वो वाला फूल भी अच्छा है, क्यों ना उसको भी सूंघ के देखें, उसको भी छू के देखें। हम फूल जरूर छूते हैं। तो भाई हो सकता है कि वहां से जो परागकण उड़ के आए थे वो दूसरे फूल पे जब हमने हाथ लगाया है वहां लग गए हो, है ना। तो हम क्या हो गए, हम भी इनडायरेक्टली क्या हो गए, कारक हो गए। हम्म अच्छा, अब अगर हम कीटों की बात करते हैं, हाँ, तो कीटों को क्या बोल, कीटों को क्या बोलेंगे भाई हम, आ, इसको बोला जाएगा एंटोमोफिली, एंटोमो एंटोमोफिली, ठीक है। जो इंसेक्ट होते हैं, कीट होते हैं, जब उनसे पॉलिनेशन होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम? एंटोमो एंटोमोफिली। कोई कीड़ा है, आप समझ लो मधुमक्खी है, हम्म, मधुमक्खी आके फूल पे बैठ गई, ठीक है, क्या होगा उससे? वो जो उसके पैर होंगे उसके ऊपर वो परागकण चिपक जाएंगे। अब वो फूल के ऊपर क्यों आती है? नेक्टर के लिए आती है, मतलब उसका जो उसमें जो रस होता है उसको चूसने के लिए आती है, सक करने के लिए आती है, ठीक है। तो अब जब उसको वहां से सक कर रही थी उसके नेक्टर को, तो क्या हुआ, उसके पैरों में जो परागकण है वो लग गए। अब एक फूल के बाद वो दूसरे फूल पे बैठी, तो भाई उसके पैरों में जो लगे हुए थे हो सकता है वो दूसरे फूल पे छूट जाए, है ना। तो क्या हुआ, ऐसे जो मेल पार्ट है वो कहाँ दूसरे फूल पे पहुंच गया, ठीक है, तीसरे फूल पे, चौथे फूल पे, तो हो सकता है बहुत सारे इधर से उधर हो गए हो, सेम सेम फ्लावर में ना हुए हो, हो सकता है कि भाई ये जो फूल है ये अलग क्वालिटी का हो, दूसरा फूल अलग क्वालिटी का हो, है ना। चलो ठीक है। फिर आता है जंतु, ठीक है, यानी एनिमल्स के थ्रू, ठीक है, कि भाई सपोज करो आ, हम डियर की बात करते हैं, हुँ? कि कोई ये क्या खाते हैं, ये घास फूस खाते हैं, ठीक है। अब ये कहीं से कहीं से खाते हुए खाते जा रहे हैं, इनकी नाक ऊक पे लग गया है सपोज करो, ठीक है, या हो सकता है कहीं जमीन पे हवा से उड़ के आ गए हो परागकण, इनके पैरों में चिपक गए हो। अब ये खेलते खालते खेलते खालते सूंघते सूंघते दूसरी जगह पहुंच गए। क्या हुआ कि यहाँ से लग के उनके पैरों में वो दूसरी जगह पहुंच गए, है ना, यहाँ से नाक पे लगे उनके, वो दूसरी जगह पहुंचे खाने, तो नाक से भाई दूसरी जगह लग गए। तो ये भी क्या हुआ, एक तरीका हो गया कि भाई लो यहाँ से वो वहां पहुंच गए। हम्म फिर आता है पक्षी, जो पक्षी से होता है उसको क्या बोलते हैं, ऑर्थोफिली, ठीक है, ऑर्थोफिली। अब किसी फूल के ऊपर जो है कोई चिड़िया आके बैठ गई, तो सेम उसके साथ भी क्या होगा, उसके पैरों में परागकण लग जाएंगे। अब वो एक जगह से दूसरी जगह बैठ गई तो भाई इसके उससे पहुंच गए, उससे तीसरे पे, तीसरे से चौथे पे, ऐसे पहुंच गए, है ना। तो ऐसे भी क्या होता है, परागकण इधर से उधर पहुंचते रहते हैं, कभी इधर कूद के कभी उधर कूद के, हर जगह घूमते रहते हैं, ठीक है। चलो ये हमारा क्या हो गया, परागकण के कारक हैं ये। हम्म अब हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है बच्चा लोग, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एमॉर्फोफिलस, ठीक है, एमॉर्फोफिलस। ये क्या होता है, ये एक टाइप का एक टाइप का सहसंबंध है, सह संबंध, ठीक है।
ये एक टाइप का सहसंबंध है। अब आप बोलोगे कैसे, तो चलो भाई समझते हैं। सपोज करो कि आ, ये एक पेड़ है, ठीक है, इस तरीके से इस पेड़ पे ये एक फीमेल पार्ट है, हम्म, कि लो भाई लो, ये फीमेल पार्ट आ गया, ठीक है, और हो सकता है इसी पे मेल पार्ट भी हो, हम्म, तो ये हमारा क्या हो गया, फीमेल हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, मेल पार्ट हो गया हमारा। ये परागकोश है, ठीक है, ये परागकण से भरा हुआ है। फिर क्या हो रहा है कि भाई चलो मैं यहाँ पे एक चिड़िया बना, एक, एक वो बना देती हूँ, कीड़ा, ठीक है, ये कीड़े के पैर हैं इस तरीके से, ये इसकी पूंछ हो गई है, ये इसकी आंख हो गई है, ठीक है। इतना खूबसूरत नहीं बना है पर ठीक है, फिर भी सही लग रहा है, ठीक है, कोशिश करिए बनाने की। देखो ये मछली ज्यादा लग रहा है ना, चलो कोई बात नहीं, आप इसको जो है कीड़ा समझ लो, मछली मत समझना। तो भाई ये ना कहीं से उड़ते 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 इसके पास आ गया, हम्म, इसके पास आ गया। फिर क्या हुआ, इसने क्या किया कि भाई ये जो है ये इसके पास पहुंचा, फूल के पास, और इसने बोला कि मैं तुमको अपने अंडे यहाँ तुम्हारे पास छोड़ के जा रहा हूँ, इसके बदले में मैं चाहता हूँ कि जो तुम्हारे परागकण हैं, है ना, परागकण हैं, उनको मैं ले जाऊं अपने साथ, कहीं और छोड़ दूं, ठीक है। तो ये बोली कि चलो ठीक है, मान लेते हैं, कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं कि ठीक है कि तुम अगर जो है, जो है क्या बोलते हैं, एक ही शर्त पे मैं तुम्हारे को यहाँ पे अपने अंडे छोड़ने दूंगी जब तुम दूसरे फूल के परागकण यहाँ लाके डालोगे मेरे वर्तिकाग्र पे, ठीक है। उसने कहा कि ठीक है चलो मैं कॉम्प्रोमाइज करता हूँ, मैं ओके हूँ, ठीक है। तो इसने कहा ठीक है। तो इसके पास उड़ते उड़ते गया, उड़ते उड़ते गया, ऐसे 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 ऐसे, और इसने अपने अंडे छोड़ दिए यहाँ पर, दिखाई दे रहे हैं, ये देखो यहाँ पे इसने अपने अंडे इस तरीके से छोड़ दिए, ठीक है। और इसके साथ साथ इसने क्या किया, अंडे छोड़ने के साथ साथ यहाँ पर अपने जो दूसरे फूल से क्या लाया था, ये परागकण लेकर आया था अपने पैरों में, इसके पैरों में यहाँ लगे हुए थे, कुछ इसकी पूंछ वूंछ में भी थे, ठीक है। इसने कहाँ छोड़ दिए, इसने यहाँ छोड़ दिए, ठीक है। अब क्या हुआ कि इसने इसके अंडे रख लिए, है ना, किसके, कीड़े के, कीड़े के अंडे रख लिए। और इसने क्या किया, ये जो परागकण थे, परागकण दूसरे के, हम्म, दूसरे के, वो यहाँ छोड़ दिए, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ कि भाई उसके अंडे यहाँ आ गए और इसने उनको घर दे दिया, और इसके साथ साथ क्या हुआ, इसने तो घर दे दिया उसके अंडे को, और इसने इसका काम कर दिया कि ले मैं दूसरे के परागकण लेकर आया हूं, है ना। तो इसका भी काम हो गया और इसका भी काम हो गया, ठीक है। अब क्या होगा कि जब ये मैच्योर हो जाएंगे, हम्म, जब ये मैच्योर होंगे, ये जो अंडे हैं, ठीक है, यहां पर क्या है, युग्मनज है, युग्मनज, ठीक है। ये जो युग्मनज है यहाँ पर, कहाँ, बीजांड के अंदर, बीजांड के अंदर, अंदर, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, ये जो युग्मनज है बीजांड के अंदर, ये क्या, यहाँ क्या होगा, ये भी एक, ये जो आ, कैसे बनेगा युग्मनज, जब यहां से ये जो परागकण है वो यहाँ पहुंचेंगे, है ना, ये जो परागकण है वो कहाँ पहुंचे, नीचे देखो यहाँ पहुंच गए, ठीक है। क्या बन गया ये, नर और मादा युग्मक मिलके युग्मनज बन गया बीजांड के अंदर, ठीक है। इसका भी काम हो गया इसका, ठीक है, फीमेल पार्ट का। अब इसके जो अंडे थे इनको भी क्या नरिशमेंट मिलता रहेगा, तो ये क्या होंगे कुछ टाइम बाद मैच्योर हो गए, मैच्योर हो गए, मैच्योर होने के बाद ये कहीं और चले गए, उड़ गए, कूद गए, इधर से उधर हो गए हवा की वजह से, कुछ भी हुए, मैच्योर होने के बाद ये चले गए। हम्म तो भाई देखो इसकी वजह से, इसकी वजह से क्या हुआ, इसमें युग्मनज बना, ठीक है। और इसकी वजह से क्या हुआ, ये जो यहाँ पे अंडे छोड़ के गया था कीड़ा, वो मैच्योर होके इससे खाना पीना खा के मेहमानदारी करवा के वो चले गए। तो दोनों का काम निकल गया, उसके बच्चे भी पल गए और इसके अंदर भी युग्मनज आ गया, ठीक है। तो ये क्या है, सह संबंध है, दोनों की मर्जी से जो रिलेशनशिप बना है, ठीक है, वो ये अमेरफोफेलस कहलाता है, ठीक है। ओके, यहां तक सभी को क्लियर? चलो अब आगे बढ़ते हैं। द्विनिषेचन या दोहरा निषेचन के बारे में अब चलो बात करते हैं। हम्म ओके, तो यहां पर क्या बात करेंगे हम, द्वि मतलब बताया था ना कि दो, ठीक है, दोहरा मतलब दो, कि डबल फर्टिलाइजेशन, इसको हम क्या बोलेंगे, डबल फर्टिलाइजेशन।
Double fertilization. Okay, double fertilization. लेकिन इसको आगे बढ़ाने से पहले बच्चे लोग बातें नहीं, अपनी सीट की बेल्ट खोलनी नहीं है, कहीं उठ के नहीं जाना है, यहीं पे बने रहना है और इसको समझना है। इंपॉर्टेंट है भाई, समझ लो, फिर बोलोगे मैम समझ में नहीं आया है। ठीक है, जब तक आप लोग समझोगे नहीं, यहाँ ध्यान नहीं लगाओगे तो बेटा समझ में कैसे आएगा? ठीक है ना, समझने के लिए ध्यान लगाना जरूरी होगा ना, तो चैटिंग छोड़िए और ध्यान दीजिए। हम्म ओके, तो भाई ये होते हैं निषेचन की क्रिया में। निषेचन क्या होता है हमारा, बताया था मैंने, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन, ठीक है, निषेचन। तो फर्टिलाइजेशन का जो प्रोसेस है, निषेचन की क्रिया में नर युग्मक का अंड कोशिका से मिलकर, जब फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो ये जो नर युग्मक है, ये जो नर युग्मक है ये क्या कर रहा है, अंड कोशिका कहाँ मिलती है, मादा भाग में मिलती है। इस अंड कोशिका से मिलकर द्विगुणित युग्मनज, द्विगुणित यानी कि टू, यानी कि डिप्लॉइड जाइगोट बना, बनाना तथा द्विगुणित केंद्रक का नर युग्मक से संलयन, ठीक है, क्या कहलाएगा हमारा, द्विनिषेचन कहलाता है। हम्म कैसे समझे इसको, चलो एक डायग्राम बनाते हैं, इस डायग्राम की हेल्प से आप समझना, ठीक है, और कहीं नहीं जाना है, यहीं बने रहना है, डायग्राम पे ध्यान देना है। तो भाई ये डायग्राम आपको याद है? अच्छा नहीं बना, फिर से बनाते हैं। याद है आपको ये डायग्राम? इस तरीके से हमने एक डायग्राम देखा था, है ना। इसमें क्या था, इस तरीके की एक संरचना थी वहां पे, है ना। इस संरचना में क्या था, यहाँ पे इस तरीके से तीन कोशिकाएं थी, एक बीच में थी, फिर इधर तीन थी, ऐसे ही थी, है ना।
अब यहां पर ये जो दोनों बाहर वाली थी इनको हमने क्या बोला था? सहायक कोशिका, है ना, सहायक कोशिका बोला था इसको हमने, ठीक है। ये जो तीन थी इनको क्या बोला था हमने? ये जो तीन थी इनको क्या बोला था हमने, बताइए जल्दी से। प्रति वेसांत कोशिका, ठीक है। ये क्या हुई? प्रति वेसांत कोशिका, ठीक है। ये तीनों की तीनों जो हैं, यहां पर ये जो बीच वाली है ये क्या है? अंड कोशिका, है ना, एक्सेल जिसको कहते हैं, एक्सेल, ठीक है, ओके। और क्या बचा हमारे पास? ये हमारा क्या था? वर्तिकाग्र था ये हमारा, है ना, ये हमारा क्या था? वर्तिका, ठीक है। ये हमारे क्या थी? ध्रुवीय कोशिका, है ना। फिर ये हमारा क्या था? अंडाशय, अंडाशय। और क्या बच गया हमारा? आ, मेरे ख्याल से सारे कवर कर लिए ना हमने, ओके। उसके बाद एक और संरचना थी, अगर आपको याद हो तो, ये है ना, ये थी। यहां क्या हुआ था? यहां पर परागकण, परागकण बने थे, ठीक है, परागकण बने थे। और यहां पर क्या थी? कायिक कोशिका थी, कायिक कोशिका, ठीक है, यहाँ पर कायिक कोशिका थी परागकणों में। अब जी, अब क्या होता है कि इसके अंदर क्या है? परागकण। अब यहां से ये परागकण निकले, ठीक है, यहां से ये परागकण निकले, ध्यान दीजिएगा, जाइएगा नहीं कहीं। ऐसे निकल के ये परागकण यहां पहुंच गए, ठीक है, यहां से निकलकर निकलकर कहां पहुंच गए? यहां पहुंचे। चलो यहाँ पे एक कोशिका और बना के दिखा देते हैं कायिक कोशिका को, कि भाई ये इसके वर्तिकाग्र पे आ गई है कायिक कोशिका हमारी। क्या है ये? कायिक कोशिका।
कायिक कोशिका, ठीक है। इसमें क्या है, जनन कोशिका भी इसके साथ है। अब जब ये कायिक कोशिका यहाँ पर आ गई है, फिर ये क्या करेगी, फिर ये इसका जो कोशिका द्रव्य होगा, साइटोप्लाज्म जो होता है इसका, ठीक है, क्या करेगा, यहाँ पे रिलीज होना शुरू हो जाएगा। रिलीज होते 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 क्या करेगा, अंदर आ जाएगा, फैलने लग जाएगा, है ना, फैलेगा। अब जब ये फैलेगा तो इसके अंदर जनन कोशिका भी है, है ना, जनन कोशिका। चलो उसको दूसरे कलर से दिखा देते हैं। इसके अंदर जनन कोशिका है भाई, वो भी इसके साथ साथ आएंगी ये दोनों कोशिकाएं। पहले यहाँ थी, फिर इसके साथ साथ यहाँ पहुंची, जब ये आगे बढ़ने लग गया तो, करेक्ट। अब ये जो जनन कोशिकाएं थी वो भी यहाँ तक पहुंचने लग गई हैं, ठीक है। अब हमने क्या देखा था, आपको याद है कि लघु बीजाणु, हमने देखा था कि लघु बीजाणु बना था, ठीक है, और लघु बीजाणु से क्या बना, परागकण बन गया था भाई। अब ये क्या होगा कि भाई ये जब यहाँ से आने लगेगी ना परागनली, परागनली, ये जो कायिक कोशिका होती है परागनली बनाती है ना, तो ये जो परागनली यहाँ पहुंचेगी ना, तो ये जो सहायक कोशिका है ये क्या करती है, इनमें एक सेंसर होता है, ठीक है, ये चुपके से इनको क्या होता है, मैसेज भेज देती है कि भाई तुम्हें कहीं और नहीं जाना है, तुमको घूम कर ना यहाँ से घूम कर यहाँ आना है, ठीक है, कि यहाँ आना है, ठीक है, ये इनको मैसेज भेज देती है। तो भाई ये पराग नली यहाँ से होती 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 यहाँ पहुंच जाती है। अब सोचने वाली बात यह है, जब पराग नली यहाँ पहुंच रही है बच्चा, तो सोचिए कि ये जो है भाई, ये जो कोश, ये जो है जनन, जो जनन कोशिका वो भी तो आएगी ना, दो नर युग्मक बनेंगे जनन कोशिका से, तो वो दोनों नर युग्मक भी यहाँ पहुंच गए, पहुंच गए, पहुंच गए जी। अब इसके बाद क्या हुआ कि बीजांड द्वार की तरफ पहुंच गए, ये ये पहुंचे बीजांड द्वार की तरफ, ठीक है। ये परागनली, ये क्या है, बीजांड द्वार, बीजांड द्वार, ठीक है, यहां पहुंचे। यहां पर ये, यहां पर क्या करेंगे, ये सहायक कोशिकाओं के साथ जुड़ जाएंगे। यहां पर ये देखो सहायक कोशिकाओं के साथ जुड़ जाएंगे दोनों, ये जो है, ठीक है, इनके साथ जुड़ गए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या था, आ, वर्तिकाग्र से चिपक गए, चिपकने के बाद जी ये नीचे पहुंच गए हैं, ठीक है, नीचे पहुंच रहा है। अच्छा हाँ, यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर समसूत्री विभाजन हुआ था, किसमें, जनन कोशिका में। जब समसूत्री विभाजन हुआ था तभी तो नर युग्मक बने थे, समसूत्री विभाजन हुआ था। किसमें हुआ था जी? जनन कोशिका में, जनन कोशिका, ठीक है, जिसकी वजह से क्या बने, दो नर युग्मक बन गए थे। तो ये दो नर युग्मक यहाँ तक पहुंच गए, ठीक है, अब यहाँ तक पहुंच गए, ओके। अब रोल आता है हमारी हीरोइन का। कौन है हमारी हीरोइन? यहाँ जो इन दोनों के बीच में देखो छुप के बैठी हुई है, क्या थी ये? अंडकोशिका, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे क्या करेगी अब ये एक नर युग्मक, जो एक नर युग्मक है, पहला देखो एक नर युग्मक क्या करेगा, ये एक नर युग्मक अंड कोशिका के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। क्या करेगा ये? अंड कोशिका के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। ये अंड कोशिका के साथ संलयित, संलयित हुआ, ठीक है, मतलब एन प्लस एन, ठीक है। क्या बनाया इसने? युग्मनज बनाया, युग्मनज, ठीक है। इसने युग्मनज बनाया। क्या था वो युग्मनज? टू एन था, क्योंकि ये दोनों क्या थे? एन एन थे। जब एन एन थे संलयन हुआ इनके बीच, तो युग्मनज क्या हुआ? टू एन हो गया। हम्म, तो भाई एक तो निषेचन यहाँ पे हुआ ये हमारा, ठीक है, ये हमारा एक निषेचन था, ठीक, नंबर वन, ठीक है। अब दूसरा क्या, क्योंकि यहाँ तो भाई द्विनिषेचन है ना, हमें यहाँ पे डबल फर्टिलाइजेशन की बात करनी है। तो एक तो हो गया, लेकिन बच्चा लोग मुझे बताइए कि दूसरे कहाँ होंगे? दूसरे का मतलब क्या है यहाँ पर? जल्दी बताइए कि कहाँ होगा, जल्दी जल्दी कमेंट में बताइए। तो दूसरा कहाँ पर होगा बच्चा लोग? चलिए इधर देखिए, पहला तो ये अंड कोशिका के साथ जुड़ गया, ठीक। दूसरा क्या करेगा, कहाँ लिखे? चलो इसकी पूंछ थोड़ी सी छोटी कर देते हैं, यहां लिख देते हैं। आह, ये तो पूरा मिट गया, लो ऐसे कर दिया इसको, ठीक है। तो यहां क्या करेगा ये, यहां पे दूसरा नर युग्मक, दूसरा नर युग्मक किसके साथ जुड़ेगा? प्लस ध्रुवीय कोशिका के साथ। एक तो इसके साथ जुड़ गया है ना, ये दूसरा इसके साथ जाके जुड़ जाएगा, जिसमें ऑलरेडी दो केंद्रक मौजूद हैं, टू एन है वो। हम्म, इसमें सिर्फ एक था इसलिए सिंगल एन थी, और ये भी क्या था, सिंगल एन। अब ये दूसरा वाला, इसमें भी सिंगल एन है, ये इसमें टू एन है, ये ध्रुवीय कोशिका के साथ जाके जुड़ जाएगा, ध्रुवीय कोशिका।
इसके साथ जुड़ गया, ठीक है। ध्रुवीय कोशिका क्या थी हमारी? टू एन थी। ये युग्मक क्या था हमारा? ओनली एन था, ठीक है। ये एन है, ये टू एन है। इससे क्या हुआ, हमें क्या मिला इससे? इससे हमें मिला प्राथमिक भ्रूणपोष, ठीक है, भ्रूणपोष, ठीक है। ये क्या है? थ्री एन, ये क्या है? थ्री एन है, तो ये भी जाइगोट, ठीक है, ये भी युग्मनज बना, लेकिन इसको हम क्या बोलेंगे? प्राथमिक भ्रूणपोष बोलेंगे। ये जो युग्मनज है यहाँ पे, इसको हम प्राथमिक भ्रूणपोष बोलेंगे। अब ये जो है ये किसकी हेल्प करेगा? ये इस वाले की हेल्प करेगा कि भाई तू नरिशमेंट ले ले ज्यादा, क्योंकि ये पोष यानी कि पोषण, ये पोषण से भरपूर है, तो ये किसकी हेल्प करेगा? ये इसकी हेल्प करेगा। तो भाई पहला फर्टिलाइजेशन यहां पर हुआ और दूसरा कहाँ हुआ? दूसरा ये हुआ, ये हमारा नंबर टू, ठीक है। तो दो बार फर्टिलाइजेशन हो गया, तो क्या कहेंगे इसे हम? डबल फर्टिलाइजेशन कहेंगे। ओके, यहां तक सभी को क्लियर? कोई डाउट? और डाउट है तो क्या करना है अपने को? Doubtnut करना है, क्योंकि यहीं से तो होगा ना। ओके बच्चा लोग, यहां तक आप सभी को समझ में आया? बच्चा देखो, अगर आप ध्यान दोगे ना तभी समझ में आएगा, ठीक है। नहीं ध्यान दोगे तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, फिर यही होगा मैम फास्ट हो रहा है, स्लो हो रहा है, मैम समझ में नहीं आ रहा है। और इनमें से कोई भी चीज अगर आपकी छूटी है, जो बच्चे नए हैं, तो प्लीज आप प्रीवियस वीडियोस को देखो, वहां से सब क्लियर होते हुए आ जाएगा, ठीक है। हम्म, चलो यहां तक ये हमारा खत्म हुआ। तो आज का टॉपिक यहीं पे खत्म होता है। आज हमने क्या क्या बात कर ली? हम्म, आज हमने बात करी किस किस चीज के बारे में बात करी आज हमने, जल्दी बताइए। हमने परागण के बारे में बात करी, परागण है ना। फिर हमने क्या बात करी? द्विलिंगी और एकलिंगी पुष्पों के बारे में, ठीक है। फिर हमने कारकों के बारे में बात करी कि कौन कौन से कारक थे, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बात करी? उसके बाद हमने परागण के, परागण के प्रकार उनको देखा कि कौन से थे, है ना। उसके बाद हमने क्या देखा? उसके बाद हमने बात करी द्विनिषेचन की, द्विनिषेचन, तो ये हमारे मेन टॉपिक थे जो आप आज हमने कवर किए। हम्म ओके, आज हम क्या पढ़ेंगे? तो बच्चे लोग आज हम बात करेंगे इन सब टॉपिक्स के बारे में, ठीक है भाई। कृत्रिम संकरीकरण, निषेचन पश्चावस्था, भ्रूण पोष भ्रूण, द्विबीजपत्री भ्रूण, एक बीजपत्री भ्रूण, बीज, प्रसुप्ति, फल, अनिषेक फलन, असंग जनन एवं बहुभ्रूणता। करेक्ट है बच्चा? तो ठीक है, हम सब लोग आज ये सब जल्दी से कवर करेंगे। ओके चलो। हाँ, कृत्रिम संकरीकरण यानी कि आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। अब हमने बेटा क्या बात करी थी कि भाई जो परागण होता है दो तरीके से होता है, एक पर परागण होता है, एक स्वयं परागण होता है, ठीक है। तो पर परागण में क्या चीज होती है कि भाई अगर ये फूल है तो इसी का नर इसी की मादा भाग में जाएगा, ठीक है, और क्या होगा, सेम काइंड ऑफ फ्लावर दोबारा से पैदा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो पर परागण होता है वहां क्या होता है, एक दूसरे नर युग्मक को मशक्कत करके मादा युग्मक के पास दूसरे फूल में आना पड़ता है, ठीक है। तो वहां पे फिर उनका संलयन होता है, ठीक है। तो सोच के देखो कि अगर एक ही फूल में बार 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 वैसा होगा तो क्या होगा कि भाई सेम क्वालिटी बार बार रिपीट होती रहेगी, है ना। और अगर एक नर युग्मक एक फूल से दूसरे फूल में जा रहा हो सकता है प्रजाति बदल दे वो अपनी, है ना। तो क्या होगा, हो सकता है कोई नई चीज पैदा हो जाए भाई कि हाँ ये तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया, यहाँ कुछ अच्छा बनेगा, मॉडिफिकेशन हो गया उनके जीन्स में, ठीक है। तो अगर आप और मैं हैं तो हम किसको ज्यादा बढ़ावा देंगे यहाँ पर? तो ऑब्वियस सी बात है बेटा, हम लोग पर परागण को देंगे बढ़ावा, है ना। हम किसको देंगे? पर परागण को बढ़ावा देंगे, ठीक है। तो एक तो स्वयं परागण था, स्वयं परागण, और दूसरा क्या था, पर परागण। तो हम लोग किसको बढ़ावा देंगे? इसको देंगे, है ना, किसको प्रमोट करेंगे आगे, क्योंकि इससे क्या है, नई चीजें मिलने की ज्यादा पॉसिबिलिटीज है, राइट, ठीक है। तो ये स्वयं परागण है, इसको अगर रोकना होगा फिर हमको, इसका मतलब, ठीक है, इसको रोकना होगा क्योंकि हमें उसको प्रमोट करना है। तो इसको रो, रोकने के लिए जो चीजें हम क्या करेंगे, यूज में लाएंगे, जो प्रोसेस यूज में लाएंगे, तो बेटा वो प्रोसेस क्या कहलाएगा, कृत्रिम संकरीकरण प्रोसेस कहलाएगा, ठीक है, क्योंकि हमें उसको बढ़ावा देना है और इसको रोकना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो तरीके के प्रोसेस है, एक हो गया विपुंस विपुंसन, ठीक है, जिसको हम इमेस्कुलेशन बोलते हैं, और दूसरा हो गया बैगिंग बोरा वस्त्रालय, यानी कि बैगिंग प्रोसेस होती है, ठीक है। तो ये दो प्रोसेस है जिसकी वजह से हम इसको यहाँ पर रोक सकते हैं, ठीक है, रोक सकते हैं। अब इसको रोकने के लिए एक होता है नेचुरल तरीका, ठीक है, एक होता है नेचुरल तरीका, ठीक है, नेचुरल तरीका, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, इस तरीके से इन्हें यूज कर लो। नेचुरल तरीके में क्या हो सकता है कि भाई हो सकता है कि कि किसी का एक फूल है, ठीक है, एक उस फूल के ऊपर क्या हुआ कि कोई सा नर युग्मक आके उस पे, मतलब कि उस पे आके बैठ गया, ठीक है, उसके वर्तिकाग्र पे आ गया, ठीक है, परागकण आके उस पे बैठ गया है, ठीक है। अब क्या हुआ जी, हो सकता है कि जो उसके अंदर जो अंड कोशिका बनने में टाइम लग जाए, इतने में तो हो सकता है कि वो जो परागकण है वो खराब हो जाए, उड़ के कहीं और चला जाए, ठीक है, तो नेचुरल वे हो गया। हम्म, या हो सकता है कि उसी फूल के अंदर जो है नर मादा नर युग्मक देर से बने और मादा युग्मक जल्दी बन जाए, या इसका उल्टा भी हो सकता है कि मादा युग्मक देर से बने, नहीं मादा युग्मक जल्दी बन जाए और नर युग्मक देर से बने, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजन हो गया बोलने में, <laughs> ठीक है, तो हो सकता है ऐसा हो, ये तो नेचुरल वे है कि चीजें अपने आप हो जाती हैं। हम्म, अब दूसरी चीज क्या है कि भाई साहब हम ये चीजें यूज कर लें जल्दी से उनको रोकने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि भाई आ, हम जानते हैं कि जो स्वयं परागण होता है ना, इसमें क्या होता है कि एक ही फूल के अंदर ये स्वयं, यहाँ बना के देखते हैं, चलो अच्छा, आ, यहाँ क्या होता है कि ये एक फूल है, ठीक है, इसके अंदर क्या है, ये मादा भाग है, ये नर भाग है, ठीक है। तो स्वयं परागण में क्या हुआ कि भाई इसी में से कूद के ये यहाँ आ गया, आ गया, ठीक है। आ, उसके बाद क्या हुआ कि इसको रोकने के लिए, ठीक है, इसको रोकने के लिए हमें क्या करना है कि भाई यहाँ जो दूसरा है ना, ये दूसरा है ना ये, ठीक है, इसको क्या करना है कि हमें चाहिए कि इसका जो परागकण है वो इसके ऊपर आए, ठीक है। तो भाई इस पहले वाली प्रोसेस में क्या करेंगे हम, इसको यहां से काट देंगे, ठीक है, इसको यहां से निकाल देंगे, ताकि भाई नर भाग ही नहीं रहेगा तो यहाँ पे जो है नर युग्मक कैसे बनेगा, है ना। तो इसको यहां से काट देंगे, ठीक है, क्योंकि हो सकता है इसके पास अच्छे गुण हो, है ना, अच्छे गुण, और अगर ये यहाँ से नहीं हटा तो इसके वही अच्छे गुण इसको यहाँ कैसे मिलेंगे, ठीक है ना। तो भाई इसके अच्छे गुण यहाँ पहुंचाने के लिए हमें यहाँ से इसको काटना पड़ेगा। आ, चलो इसको यहाँ से हम काट देते हैं, ठीक है, हमने काट दिया, ठीक है। और आ, हम जानते हैं कि ये जो संकरीकरण है, ठीक है, कृत्रिम संकरीकरण, इसका यूज हम स्वयं परागण को रोकने के लिए रोकने के लिए करते हैं, ठीक है। तो पर ऐसा क्या करें, ऐसा क्या करें कि ये जो स्वयं परागण है, ये जो स्वयं परागण है, इसकी प्रोसेस रुक जाए, हाँ, इसकी प्रोसेस रुक जाए और किसी दूसरे को वहां पे चांस मिल जाए। हम्म, तो इसी को रोकने के लिए हमने क्या यूज कर लिया, वही यहाँ पे पहला वाला यूज कर लिया कि हमने इसको काट दिया, तो इसके क्या हुए, अच्छे वाले जो परागकण थे, अच्छे गुण वाले, इसके ऊपर आके बैठ गए और वहां पे संलयन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक मॉडिफाइड फ्लावर बन गया। हम्म, चलो पहला तो ये हुआ हमारा, ठीक है। तो विपुंसन क्या होता है? विपुंसन होता है कि भाई इस तरीके से यहां से नर भाग को हटा देना, ठीक है, उस फूल में से नर भाग को हटा देना ताकि किसी दूसरे का जो परागकण है वो इसके वर्तिकाग्र पे आके बैठ सके और वहां पे संलयन की तैयारी कर सके, ठीक है। चलो अब दूसरा आता है बैगिंग बोरा, ठीक है। तो बैगिंग बोरा में क्या होता है कि भाई देखो ये इस तरीके से एक फूल है, ठीक है, ये देखो इस तरीके से है, और यहाँ पे क्या है, ये ये इस तरीके से इसके अंदर परागकण है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि भाई किसी और के परागण तो यहाँ पर ना आए, ठीक है, किसी और के परागकण यहाँ पर ना आए, आ, मतलब कि जो परागकण यहाँ पे एक बार आ गए हैं, ठीक है, आ गए, सपोज करो यहां से, यहां से ये आ गए। अब जब ये यहाँ आ गए हैं, कोई और दूसरा परागकण इसके ऊपर ना आ पाए, ठीक है, तो फिर हमें क्या करना है कि हम चाहते हैं भाई इसी पर्टिकुलर के गुण इसके अंदर जाएं, हम्म, इस पर्टिकुलर परागकण जो है फूल है इसके गुण इसके साथ मिल जाए, हम इतना चाहते हैं, हम नहीं चाहते कि दूसरा इसके साथ आए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से एक बोरे या जो पॉलिथीन होते हैं उससे इसको बांध देंगे, ठीक है, उससे इसको क्या करेंगे आप बांध देंगे। तो इस प्रोसेस प्रोसेस में हम क्या यूज करते हैं, बटर पेपर यूज करते हैं, बटर पेपर यूज करते हैं। ये बहुत पतला सा पेपर होता है और इसको हम क्या करते हैं, पैक कर देते हैं, ठीक है, इसको हम पैक कर देते हैं, करेक्ट बिल्कुल। जब इसको पैक कर दोगे तो जो इसके अंदर रह गए हैं परागकण वही रहेंगे, दूसरे नहीं आएंगे, ठीक है। तो हमें चाहिए था कि इसके जो गुण है वो इसके साथ मिल जाए, किसी दूसरे के ना मिले, इसलिए जैसे ही यहाँ पे आके बैठा तो भैया कर दिया पैक इसको यहाँ पे कि अब दूसरा नहीं आएगा, ठीक है, क्लियर। ये हमारे थे कृत्रिम संकरीकरण। हम्म, चलो इसके बाद हमारे पास आता है भाई, ये देखो एग्जाम्पल है, दो एग्जाम्पल। ये देखो यहां से पहले वाले में क्या कर रहे हैं, देखो इसका यहां से क्या कर रहे हैं, नर भाग को निकाल रहे हैं, निकाल रहे हैं ना। और देखो यहाँ पे क्या कर दिया, इस फूल को इस तरीके से पैक कर दिया ताकि कोई दूसरा परागकण इसके ऊपर आके ना बैठ सके, ठीक है। चलो हाँ, निषेचन पश्च अवस्था। तो भाई चलो हम फिर से उस डायग्राम की बात करते हैं कि ये डायग्राम था इस तरीके से। आप बोलोगे मैडम ये डायग्राम हम कब से देख रहे हैं, है ना, और हर बार ये गलत बन जाता है शुरू शुरू में तो।
अरे क्या हो गया, अच्छा सॉरी पेन नहीं लिया था। देखो इस तरीके से ये ऐसे स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये ऐसे स्ट्रक्चर था, ठीक है। इसके अंदर क्या था, ठीक है, चलो ऐसे ये था स्ट्रक्चर, है ना। ये हमने वहां पढ़ा था कि भाई चलो ये हमारा हो गया, इसके अंदर क्या था हमारे पास, ठीक है। हम जानते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से ये तीन कोशिकाएं मौजूद थी, एक बीच में थी, तीन इस तरीके से यहाँ पर थी, ऐसी था। और इन सब में क्या था, केंद्रक भी था, इसमें दो थे, इन सब में एक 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 था, ऐसा ही था ना। ओके, तो हम जानते हैं कि ये सब क्या था, ये जो तीनों कोशिकाएं थी, ये तीनों कोशिकाएं क्या थी, प्रतिवेशांत, ठीक है, प्रतिवेशांत कोशिका, ठीक है। ये बीच वाली क्या थी, ध्रुवीय कोशिका, ध्रुवीय कोशिका, ठीक है। अब ये दोनों जो थी साइड वाली, ये क्या थी, सहायक कोशिका, सहायक कोशिका, ठीक है। बीच में हमारे यहाँ पर हीरोइन थी, याद है आपको, अंड कोशिका, अंड कोशिका, ठीक है, यही सब था यहाँ पर, है ना। और हम सब जानते हैं कि भाई बीजांड में क्या बनता है, बीज बनता है, ठीक है। ये क्या है, बीजांड है, बीजांड के अंदर बीज बनता है, और इसका जो अंडाशय होता है वो क्या होता है, फल में बदल जाता है, ठीक है। और इन सब के अंदर ये अंदर प्रोसेस चल रही होती है, यही हो रहा होता है। तो भाई हम जानते हैं कि यहाँ पर क्या होता है, दो नर युग्मक आए थे, हमने देखा था कि यहाँ पर दो नर युग्मक आए थे, ये क्या है, नर युग्मक, है ना, दो नर युग्मक, ठीक है। यहाँ पर क्या हुए थे, दो नर युग्मक आए थे। एक नर युग्मक ने क्या किया था, एक ने आके ये जो अंड कोशिका थी, हम्म देखो इसको अलग कलर से दिखा देते हैं, ये जो अंड कोशिका थी, ठीक है, इस वाले ने आके इसके साथ यहाँ पर क्या किया था, निषेचन किया था, ठीक है।
एक नर युग्मक प्लस अंड कोशिका, है ना। एक तो ये हुआ था हमारे पास एक, और दूसरा क्या हुआ था, दूसरा नर युग्मक किसके साथ हुआ था संलयन इसका, ध्रुवीय कोशिका, ठीक है। ये क्या है, ये निषेचन पश्च अवस्था है यहाँ पर जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। कि भाई हम जानते हैं कि भाई बीजांड ने क्या किया, बीज बना दिया। जो बीजांड था उसने क्या किया, बीज बना दिया, है ना। और जो अंडाशय था, अंडाशय, इसने क्या किया, फल बना दिया, ठीक है। अब यहां पर ये जो ध्रुवीय कोशिका थी इसके साथ जो निषेचन हुआ था, ठीक है, ये जो ध्रुवीय कोशिका थी इसके साथ जो निषेचन हुआ था, इसने क्या बनाया, प्राथमिक भ्रूण पोष बनाया है इसने, इसने बनाया प्राथमिक भ्रूण पोष, ठीक है। इसने क्या बनाया, प्राथमिक भ्रूण पोष, और ये पोषण से भरपूर होता है। अब यहाँ जो युग्मनज बना है, जाइगोट बना है यहाँ पर, ठीक है, युग्मनज बना है यहाँ पर जाइगोट, वो क्या करेगा, वो इस ये जो प्राथमिक भ्रूण पोष है ना, ये वाला जो युग्मनज है, ये इससे क्या करेगा, पोषण प्राप्त करेगा, ठीक है। ये वाला जो होगा वो जो प्रॉपर युग्मनज है उसको पोषण प्रदान करने का काम करता है बेसिकली, ठीक है। तो इन दोनों का यहाँ पर ये काम आ जाएगा। तो भ्रूण कोश जो बना है वो क्या है भाई हमारा, थ्री एन है, ठीक है। ये क्या है, थ्री एन बना हमारा, ये क्या है, टू एन बना, ठीक है। अब मतलब ये है कि ये क्या कर रहा है, इसको पोषण प्राप्त कराने का काम कर रहा है, ठीक है। ये इसको पोषण प्राप्त कराने का काम करना है, कर रहा है। और उसके बाद ये क्या करेगा, ये जो युग्मनज होता है इसका यूज करके क्या बन जाएगा, भ्रूण बन जाएगा, ठीक है। ये इसका प्राथमिक भ्रूण पोष का यूज करके क्या बन जाएगा, ये भ्रूण बन जाएगा, ठीक है। भ्रूण बन जाएगा, भ्रूण में चेंज हो जाएगा मतलब, ठीक है। और ये निषेचन पश्च अवस्था कहलाएगी, ठीक है, कि भाई जब निषेचन हो चुका है उसके बाद भ्रूण बना है तो ये कहलाएगी निषेचन पश्च अवस्था, ठीक है। कि निषेचन जब हो गया था, फर्टिलाइजेशन जब हो गया था, उसके बाद भ्रूण यानी कि ये एम्ब्रियो, एम्ब्रियो बना है, ठीक है। तो ये कब बना है? जब भाई फर्टिलाइजेशन हो गया है, उसके बाद ये बना है, करेक्ट। तो इसलिए ये क्या है, निषेचन पश्च अवस्था कहलाएगी, करेक्ट। बिल्कुल सभी को समझ में आया, कोई यहां तक परेशानी नहीं है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो इसके बाद आता है हमारे पास भ्रूण पोष, ठीक है। तो हम जानते हैं कि जो भ्रूण पोष बना था वो क्या करता है, ये जो भ्रूण पोष था, भ्रूण पोष ये क्या काम करता है? तो भाई ये जो भ्रूण पोष है ये क्या करता है, पोषण कोशिका होती है ये पोषण कोशिका। बेसिकली ये क्या होती है, पोषण कोशिका होती है। छोटा सा टॉपिक है ये, इसको समझ लीजिए, बहुत इजी टॉपिक है, ठीक है। जो भी वहां पे एक देखो कोशिका बनी है ना, यहाँ पे ये जो कोशिका बनी थी ये प्राथमिक भ्रूण पोष, यहाँ पे हम इसकी बात कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है। ओके, तो ये जो भ्रूण पोष होती है क्या है, पोषण कोशिका है, ठीक है। जो क्या करती है, इसका काम क्या है, जो विकास, जो आ, विक, आ, विकासशील युग्मनज होते हैं, ठीक है, युग्मनज, ये क्या करती है, उसको पोषण प्रदान करती है, पोषण पोषण प्रदान करती है, ठीक है। तो बेसिकली जो भ्रूण पोष है इसका ये काम है, इससे ज्यादा इसका कोई काम नहीं है, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। तो भाई अब क्या होता है, आहा, चलो इसको रब कर देते हैं, यहां तक क्लियर हो गया सबको तो। ओके, तो भ्रूण पोष बेसिकली क्या होता है, देखो कि भाई कुछ पौधों के बीजों में खाद्य संग्रह के लिए विशेष प्रकार की रचना पाई जाती है, ठीक है, जिन्हें भ्रूण पोष कहते हैं, ठीक है। तो अभी मैंने क्या बताया कि जो भ्रूण पोष होता है, ठीक है, ये बेसिकली क्या काम करता है कि ये भाई पोषण कोशिका होती है, हम जानते हैं पोषण कोशिका, ठीक है। और ये विकासशील जो युग्मनज होते हैं उनको पोषण प्रदान करने का काम करती है, ठीक है। ओके, चलो ये इसमें ये था। फिर अब यहाँ क्या होता है, यहाँ देखो, अच्छा आ, ये देखो इस तरीके से होता है या, कि सपोज करो कोई बीज है, हाँ ये ये बीज है, ठीक है, ये बीज है, ओके। तो अब यहां पर क्या हो रहा है कि भाई भ्रूण पोष में इस तरीके से हमने देखा था कि त्रिकेंद्र की एक संरचना बनी थी, याद है आपको? हाँ, दो तरीके से होता है। तो पहला तरीका देखो कि जहां पर त्रिकेंद्रक, यहां पर क्या बनी थी, त्रिकेंद्रक संरचना बनी थी। मैं इसको नहीं बताऊंगी बिल्कुल भी, आप जाके देखिए वीडियो में कि ये मैंने कहाँ बताया था, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर क्या थी, संरचना बनी थी, ठीक है। ये क्या है, हमारा भ्रूणपोष है, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर इसमें विभाजन होगा। जब जब यहाँ पर विभाजन होता है तो क्या होता है, तो यहाँ पर ये जो केंद्रक होते हैं, हम्म, तो यहाँ विभाजन में क्या होगा, जो केंद्रक होगा ये विभाजन करेगा, ठीक है। ये केंद्रक क्या होंगे, यहाँ पर विभाजन करेंगे, सिर्फ केंद्रक, ओनली केंद्रक विभाजन करेगा, ठीक है, सिर्फ केंद्रक विभाजन करेगा, कोशिका विभाजन नहीं करेगी। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ केंद्रक करेगा, इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है। तो भाई जब यहां पर हुआ तो इसको क्या कहेंगे हम, केंद्रकीय, केंद्रकीय भ्रूणपोष, केंद्रकीय भ्रूणपोष, भ्रूणपोष, ठीक है, केंद्रकीय, केंद्रकीय भ्रूणपोष कहेंगे इसको, ठीक है, क्योंकि यहाँ सिर्फ केंद्रक ही क्या कर रहा है, विभाजन कर रहा है, ठीक है। जब ये विभाजन करेगा तो क्या होगा भाई, एक कोशिका होगी, ठीक है, तो वो एक से दो बनेगी, दो से क्या बन जाएंगी, चार बनेंगी, चार से क्या होंगी, इस तरीके से आठ बन गई, ठीक है, आठ से क्या हो जाएंगी, मतलब इस तरीके से ये विभाजित होती रहेंगी, ठीक है। तो इसका जो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है वो क्या है, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है नारियल पानी, ठीक है, नारियल पानी, ठीक है। पहले तरीके से तो ये हो गया, ठीक है, ये क्या हमारा पहला तरीका है। अगर हम दूसरे तरीके की बात करते हैं तो दूसरे तरीके में भाई ये हमारा भ्रूणपोष था, ठीक है, इसके अंदर ये क्या बनी थी, इस तरीके से कोशिकाएं बनी थी, है ना। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर पूरी कोशिका में विभाजन होगा, ठीक है, यहाँ पर पूरी कोशिका में विभाजन, ठीक है, यहां पर पूरी कोशिका में विभाजन होगा। यहां क्या हुआ था, सिर्फ केंद्रक में हुआ था, ठीक है, यहां पूरी कोशिका में होगा तो क्या बनेगा यहाँ पे, यहां पर इस जब पूरी कोशिका में विभाजन होगा तो भाई कोशिका भित्ति का निर्माण हो जाएगा, ठीक है, कोशिका भित्ति का निर्माण, ठीक है, कोशिका भित्ति का निर्माण हो जाएगा, ठीक है, जिसको क्या कहेंगे हम, जिसको हम कहेंगे कोशिकीय, कोशिकीय भ्रूण पोष, ठीक है, जिसको हमने क्या कहा, कोशिकीय भ्रूण पोष। और देखो कोशिका भित्ति कैसे बनेगी, यहाँ पूरे में बनेगी, इस तरीके से, इस तरीके से पूरे में कोशिका भित्ति बन जाएगी, ठीक है। इस तरीके से क्या हुआ, देखो सब में कोशिका भित्ति बन गई है, ठीक है। और ये जो कोशिका भित्ति का निर्माण हुआ है, इसको क्या कहा हमने, कोशि-, कोशिकीय भ्रूण कोश कहा, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको? हम्म, चलो ओके। तो ये जो दो प्रोसेस है ये, ठीक है, ये आपको स-, दूसरा वाला ये जो था, पहले वाले का आंसर क्या दिया हमने, नारियल पानी दिया, ठीक है, जहां पर सिर्फ और सिर्फ क्या हो रहे थे, केंद्रक विभाजित हो रहे थे, ठीक है, नारियल पानी उसका मतलब अंदर का जो पानी होता है वो उसका एग्जाम्पल था, ठीक है। अब यहाँ क्या रहा, कोशिका भित्ति बन रही है, यानी कि जो नारियल का व्हाइट वाला पार्ट होता है यहाँ पर उसकी बात हो रही है कि हार्ड पार्ट होता है ना, ये उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर वो उसका एग्जाम्पल है, ओके। चलो यहाँ पे आपको बेसिकली समझ में आया कि हमने ये क्यों पढ़ा। तो यहाँ देखो मैं फिर से बता देती हूँ कि कुछ पौधे जो होते हैं, जो उनके बीज होते हैं, ठीक है, तो उनमें जो खाद्य संग्रह के लिए विशेष प्रकार की रचना पाई जाती है उसे भ्रूणपोष कहते हैं, ठीक है। अभी समझ में आया कि भाई भ्रूणपोष क्या है। अब ये भ्रूणपोष जो होता है ना, इसको इस तरीके से दो प्रकार से दिखाया गया है कि कैसे ये हो, इसमें विभाजन होता है और कैसे किस प्रकार से ये इस तरीके से आ, क्या बोलते हैं, केंद्रकीय भ्रूणपोष बनती है और कोशिकीय भ्रूणपोष बनती है, दो प्रकार से, ठीक है। इसके दो प्रकार हो जाते हैं, ठीक है, इस भ्रूणपोष के दो प्रकार, एक हो गया अपना केंद्रकीय भ्रूणपोष और दूसरा कोशिकीय भ्रूणपोष, ठीक है। चलो अब आगे इसके बाद क्या पढ़ना है हमको, इसके बाद आता है भ्रूण, ठीक है। तो जो भ्रूण होता है, ठीक है, चलो फिर से स्ट्रक्चर देखते हैं, बनाते हैं यहाँ पर। आप बोलोगे मैडम हर जगह यही स्ट्रक्चर बन के आ जाता है, तो भाई क्या कर सकते हैं, देखो ठीक है, याद रखना कि मैंने कहा था कि जरूरी नहीं है कि इसका मुंह नीचे ही हो, ठीक है, उधर भी हो सकता है बीजांड द्वार, ठीक है, निकाय इधर हो सकता है, जरूरी नहीं है कि इधर ही हो बीजांड द्वार और निकाय उधर हो, इधर भी हो सकता है बीजांड द्वार, इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर, किधर भी हो सकता है, तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आज मैंने इसका एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है, ओके। तो यहां पर क्या होता है देखो, हम्म, यहां पर सहायक कोशिका मौजूद थी, हमने देखा था, है ना, ये दोनों क्या थी, सहायक, अरे यार हल्का कलर ले लिया ना, आप बोलोगे मैम समझ में नहीं आया। ये दोनों क्या है, सहायक कोशिका, ठीक है, ये दोनों क्या है, सहायक कोशिका, ठीक है। तो बेटा यहां पर क्या होता है, यहां पर आ, यहां पर सिर्फ और सिर्फ हम युग्मनज की बात करेंगे अभी, ठीक है, युग्मनज की, क्योंकि फिर दोबारा दोबारा वो सिर्फ चीजें रिपीट करेंगे तो बहुत लंबी क्लास चली जाएगी, है ना। तो बेटा हम यहाँ पर सिर्फ युग्मनज की बात करेंगे कि हम यहाँ पर युग्मनज दिखाएंगे, ठीक है। अब ये जो युग्मनज होता है, हम जानते हैं कि ये भ्रूण में बदल जाता है। किसमें बदल रहा है, ये भ्रूण में बदल रहा है, ठीक है। अब ये जो युग्मनज है इस भ्रूण में बदलता है, उसके लिए क्या होता है कि यहाँ पर समसूत्री विभाजन, ठीक है, समसूत्री विभाजन हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो भ्रूण है इसमें क्या हुआ है कि भाई जब समसूत्री विभाजन हो गया है तो देखो ये कैसा बनेगा, यहाँ पर दो युग्मनज बनेंगे। यहाँ देखो ये जो क्या है, ये ये भ्रूण है, ठीक है, ये भ्रूण है। यहाँ पर क्या हुआ, समसूत्री विभाजन हो गया, ठीक है, समसूत्री विभाजन हो गया यहाँ पे, ठीक है। जब समसूत्री विभाजन हो गया तो हमें पता है कि दो युग्मनज बनेंगे, है ना। तो देखो इस तरीके से दो युग्मनज बन गए यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पर जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, ठीक है, जो ये हो गया ये वाला हिस्सा, ठीक है, जो बीजांड द्वार के पास वाला हिस्सा है उसे हम कहेंगे आधारी, ठीक है, आधारी। और जो ये वाला पार्ट होता है उसको क्या कहेंगे हम, अग्रस्थ, ठीक है, इसको क्या बोला हमने, अग्रस्थ बोला, ठीक है। अब देखो, अब ये जो अग्रस्थ होता है ये क्या करता है, ये जो होता है इस तरीके से बदल जाता है। ऊपर वाला जो पार्ट होगा ना, देखो जो ऊपर वाला ये वाला पार्ट है वो कैसे बनेगा, इस तरीके से एक लाइन लाइन में, ठीक है। और जो नीचे वाला अग्रस्थ वाला पार्ट है ये कैसे बनेगा, इस तरीके से देखो, ठीक है, इस तरीके से बनेगा ये। ऊपर वाले पार्ट से इस तरीके से सीधी लाइन बनी और नीचे वाले पार्ट से इस तरीके से गुच्छे गुच्छे से बन गए, ठीक है। हम्म, तो इसके बाद क्या हुआ, देखो इसके बाद क्या होता है, जब इस तरीके से बन जाता है यहाँ पे फिर से विभाजन होता है, ठीक है। तो इसके बाद क्या होगा, देखो इसमें फिर से विभाजन होता है, ठीक है। जब फिर से विभाजन होगा तो क्या होगा, ये क्या संरचना बनाएगी, देखो ऊपर वाली आ, इस तरीके से ही रहेगी, इस तरीके से रही देखो ऊपर वाली, है ना, और नीचे वाली क्या करेगी, ये हृदयकार संरचना बना लेगी, ठीक है। नीचे वाली हृदयकार संरचना बना लेगी इस तरीके से। देखो ये सिक्स सिक्स मत समझना, ठीक है, ये इस तरीके से बना रही हूं मैं, कभी आप सोच लो मैडम इतने सारे सिक्स बना रही है यहाँ पे, ये ऐसी संरचना बना लेगी, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे हम हृदय, हृदयाकार संरचना, ठीक है, संरचना बोलेंगे इसको हम, ठीक है, हृदयकार संरचना, ठीक है। अब ये क्या करेगी, फिर से डिवाइड हो जाएगी। अब ये जो है संरचना फिर से डिवाइड होगी, ठीक है। जब ये फिर से डिवाइड होगी तो किस तरीके से बनेगी, देखो ऊपर वाली तो सेम रहेगी बिल्कुल, है ना, ये ऊपर वाली तो सेम रही बिल्कुल, लेकिन ये जो नीचे वाली होती है ना, ये देखो इस तरीके से एक शेप ले लेती है, ऐसे करके, ऐसे करके, ये ऐसे एक शेप लेके बना लेती है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं अब हम, इसको बोलते हैं परिपक्व भ्रूण, परिपक्व भ्रूण बोलते हैं इसको, ठीक है। यहां तक क्लियर सबको, ठीक है। तो ये क्या है हमारा, ये भ्रूण बन गया है अब यहाँ पे आखिर में, ठीक है। देखो इस तरीके से जो है ना, इस तरीके से हमने क्या किया कि यहाँ पर ये जरा सा था, ठीक है, समसूत्री विभाजन हुआ, उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, दो में डिवाइड हो गया, आधारी और अग्रस्थ, ठीक है। फिर इस तरीके से यहाँ पे डिवाइड हुआ, ठीक है, डिवाइड हुआ, फिर इसने क्या किया, हृदयकार संरचना बनाई, उसके बाद पूरा परिपक्व भ्रूण बन गया ये, ठीक है। तो देखो किस तरीके से यहां से ऐसे ऐसे बनते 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 बन गया। हम्म, चलो आगे बढ़े। ओके, आगे क्या आता है, द्विबीजपत्री। हम्म, हम्म, आगे बात करते हैं हम द्विबीजपत्री की, नहीं पहले ठीक है, द्विबीज पत्री भ्रूण, ठीक है। तो यहां पर क्या था, यहां पर तो यहां पर द्विबीजपत्री भ्रूण में क्या हुआ, देखो एक प्ररूपी द्विबीजपत्री भ्रूण में एक भ्रूणीय अक्ष, ठीक है, एक भ्रूणीय अक्ष होता है, ठीक है, तथा दो बीज पत्र सम्मिहित होते हैं, ठीक है। बीज पत्र के स्तर से ऊपर भ्रूणीय अक्ष की प्रोटीन, ठीक है, या एपिकोटाइल बीज पत्री परिक होती है जो प्रांकुर, जिसे हम क्या कहते हैं, प्लेम्यूल कहते हैं, पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। ये द्विबीजपत्री भ्रूण का क्या चल रहा है, पूरा डेफिनेशन चल रहा है कि इसमें क्या क्या होता है, कि जो बीज पत्र के स्तर से ऊपर भ्रूणीय अक्ष होता है ना, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं, एपिकोटाइल कहते हैं, हम्म, वो क्या करता है, बीज पत्री परिक होती है जो प्रांकुर पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। फिर बीज पत्राकार यानी कि हाइपोकोटी में बीज पत्रों के स्तर से नीचे मूलांत सिरा होता है, ठीक है, जिसे हम रेडिकल और रूट टिप कहते हैं, पर समाप्त हो जाती है, ठीक है। ये देखो इस तरीके से ये मूलांकर पे समाप्त हो रही है ना, और देखो यहाँ पे प्रांकुर है, है ना। हमने क्या बोला कि देखो एक प्ररूपी द्विबीजपत्री भ्रूण में एक भ्रूणीय अक्ष होता है, ठीक है, और तथा दो बीज पत्र सम्मिलित होते हैं, दो बीज पत्र होते हैं, ये रहे दो बीज पत्र, एक ये वाला एक ये वाला, है ना। हम्म, बीज के स्तर से ऊपर भ्रूणीय अक्ष की प्रोटीन यानी कि एपिकोटाइल बीज पत्री परिक होती है जो प्रांकुर पे खत्म होती है। देखो प्रांकुर पे खत्म हो रही है ना ये, है ना। फिर बीज पत्राकार जो होता है ये रहा, ठीक है, बीज पत्राकार जो होता है यानी कि हाइपोकोटाइल में बीज पत्रों के स्तर से नीचे मूलांत सिरा होता है। देखो इससे नीचे क्या है, मूलांत, ठीक है, मूलांकुर, ठीक है, मूलांत सिरा होता है, जिसे हम रेडिकल या रूट टिप कहते हैं, वहां पर समाप्त हो जाती है, ठीक है, ओके। इसके बाद क्या आता है हमारे पास, एक बीज पत्री भ्रूण आता है, ठीक है। यहां पर क्या होता है कि देखो एक बीजपत्री पौधों में जो भ्रूण होता है, परि, भ्रूण के परिवर्धन के अंतर्गत भ्रूण अक्ष के शीर्ष पर केवल एक बीज पत्र ही बनता है, जबकि द्विबीज जो द्विबीजपत्री पौधे जो थे उनमें दो बीज पत्र बन रहे थे, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या बन रहा है, एक बन रहा है, बिकॉज वो अपने नाम से ही बता रहा है ना कि मेरे पास एक बीज पत्री है। हम्म, उसने क्या बोला, क्या बोलते हैं, द्विबीजपत्री बोला था, यानी कि उसमें दो बन रहे थे, है ना, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, घास, गेहूं, मक्का आदि एक बीज पत्री पादप होते हैं, ठीक है। चलो ओके, चलो यहाँ तक सबको क्लियर है, ठीक है। बहुत छोटे से टॉपिक थे ये, आप ऑलरेडी आपको इन दोनों चीजों के बारे में मालूम होगा, है ना, लेकिन फिर भी एक मेमोरी वापस करने के लिए कि नहीं नहीं नहीं, एक बार थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं चीज को कि हमें दोबारा से याद आ जाए, ठीक है। चलो उसके बाद हमारे पास क्या आता है, परिभ्रूण पोष यानी कि पेरिस्पर्म, ठीक है। तो इसमें देखो फिर से एक डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम क्या था, इस तरीके से था, ठीक है, और ऐसे करके था, ऐसे ही था। अब यहां पर क्या था, ये बीजांड था, हमें मालूम है ये क्या था, बीजांड। हम्म, कहाँ गई, देखो ये क्या है, ये है बीजांड काय, ठीक है, ये क्या है, बीजांड काय, ठीक। और ये क्या है, ये है भ्रूण। अब कुछ ऐसे होते हैं जिनमें जो बीजांड काय होती है उसकी उसके परत मौजूद होती है। ये कुछ ऐसे भी भ्रूण होते हैं जिनके ऊपर क्या होता है, जो बीजांड काय होती है, बीजांड काय, उनकी जो परत होती है, ठीक है, ये जो बीजांड काय होती है इनकी जो परत होती है ना वो भ्रूण पे रह जाती है, ठीक है। परत क्या होती है, वो भ्रूण पर रह जाती है, ठीक है, या मौजूद होती है, होती है, ठीक है। मतलब जो भ्रूण है इसके ऊपर ये बीजांड काय की परत रह जाती है हल्की हल्की। काली मिर्च देखी आपने, उसके ऊपर सफेद सफेद सा एक पार्ट रह जाता है, है ना, तो वो क्या है, वो उसका बीजांड काय है, ठीक है। और चुकंदर है ना, तो जी चुकंदर जो होता है वो भी इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। तो बहुत छोटा सा टॉपिक था ये, इतना ही समझना था उसमें कि जो बीजांड काय ये रहा और ये इसका भ्रूण है। अब जब ये मतलब बाहर आएगा, ठीक है, तो क्या होगा कि ये जो भ्रूण है ना इसके ऊपर इस बीजांड काय की परत रह जाती है। तो सब में नहीं रहती है, सब में नहीं रहती है, किसी किसी में रहती है, ठीक है। ऐसा मत समझ लेना कि मैम ने कहा कि परत रह जाती है तो सब में रह जाती है, नहीं, सब में नहीं रहती है, ठीक है, किसी किसी में रहती है। दो एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिए, चुकंदर हो गया और जी क्या दूसरा, दूसरा क्या बताया मैंने आपको एग्जाम्पल, जल्दी बताओ, चुकंदर और काली मिर्च, ठीक है, ओके। चलो ये यहाँ खत्म हो गया, ये बस इतना सा ही था। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं और किसकी बात करेंगे अब हम, ओके यहाँ पे गड़बड़ हो गई है, ठीक है। देखो कुछ पौधों में जो बीजांड के चारों ओर भ्रूणपोष की एक पतली परत पाई जाती है जिसे परिभ्रूणपोष यानी कि पेरिस्पर्म कहते हैं, ठीक है। वही हुआ जो मैंने बताया अभी, है ना। ओके <laughs> चलो, परिभ्रूणपोष बीजांड काय का बीजों में बचा हुआ शेष भाग होता है, ऐसी देख लो, ठीक है। हम्म चलो ये क्या है, ये इसका एग्जाम्पल है। यहाँ सब गड़बड़ हो गया इस पेज पे, ठीक है। चलो आगे बीज की बात करते हैं हम, ठीक है। मुझे लगा स्लाइड मैंने ऐड कर रखी है, पर चलो कोई नहीं, आपको समझ में आ गया ना यहाँ पे। हम्म चलो ठीक है, अब हम बात करते हैं बीज की। <clears throat> चलो बीज बनाते हैं। लो फिर से वही स्ट्रक्चर बना दिया हमने, रुको एक बार रुको, देखो <laughs> फिर से वही गलती होने वाली थी। बीज क्या होते हैं, देखो दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहला कौन सा हो गया, गैर एल्ब्यूमिनस बीज हो गया, ठीक है, गैर एल्ब्यूमिनस बीज हो गया, ठीक है। यहाँ क्या होता है, आ, ये वो बीज होते हैं जिनमें अवशिष्ट भ्रूण पोष नहीं होता है, ठीक है। अवशिष्ट क्या होता है, जो वेस्ट होता है, ठीक है। क्या होता है, जो वेस्ट होता है, ठीक है, क्योंकि भ्रूण के विकास के दौरान ये पूरी तरह से समाप्त हो जाता है, ठीक है। जब भ्रूण का या एम्ब्रियो का क्या होता है, डेवलपमेंट हो रहा होता है, तो ये क्या होता है, पूरी तरीके से खत्म हो जाता है, ठीक है। इसीलिए ये अवशिष्ट वहां पर नहीं पाए जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है, मटर और मूंगफली। हम्म दूसरा क्या आता है हमारे पास, देखो एल्ब्यूमिनस बीज आता है, ठीक है। ये था गैर एल्ब्यूमिनस बीज, ठीक है, और ये क्या है, एल्ब्यूमिनस बीज है, ठीक है। यहाँ क्या होता है, अवशिष्ट भ्रूण पोष बना रहता है। मैंने अवशिष्ट क्या बताया, वेस्ट, है ना। ये क्या होता है, बना रहता है, क्योंकि भ्रूण के विकास के दौरान पूरी तरह से उपभोग नहीं किया जाता है, ठीक है, नहीं होता है इसका पूरे तरीके से इस्तेमाल, ठीक है। जैसे कि गेहूं, अरंडी और मक्का। हम्म ठीक है, ओके। चलो एक छोटा सा डायग्राम देखो, आ, कहाँ बनाया जाए, जगह ही नहीं बच रही है, चलो यहाँ बना देते हैं। देखो इस तरीके से ये था, है ना, ये था, ठीक है। तो ये क्या है, बीजांड, ठीक है, ये बीजांड है, ओके। अब यहाँ क्या हो रहा है, ये अध्य आवरण था, ये अध्य आवरण, ठीक है, ये, और ये क्या है, ये क्या है बताइए? हम्म, ये क्या होता है, ये मैंने क्या बताया, जो बीजांड होता है वो बीज में बदल जाएगा, ठीक है, और जो अंडाशय होगा, ठीक है, वो क्या करेगा, फल में बदल जाएगा, यहाँ पे हमने देखा था, ठीक है। ये जो अध्यावरण होता है ये क्या होता है, ये बीज चोल में बदल जाता है, बीज, बीज चोल, ठीक है, बीज चोल में बदल जाता है, ठीक है। और ये क्या होगा, ये बीज में बदल जाता है, ठीक है, ओके ना। तो क्या होगा कि भाई जैसे ये क्या बोल रहे हैं, देखो, जिनमें अवशिष्ट भ्रूण पोष नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि भ्रूण के विकास के दौरान इनका पूरी तरह से समाप्त हो जाता है, ठीक है। जब यहाँ पर पूरे तरीके से इनका उपयोग हो जाएगा तो कुछ भी नहीं बचेगा, है ना। और यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ जो पूरी तरीके से इसका उपयोग नहीं होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर बचा रह जाता है, ठीक है, ओके। और कुछ इसमें, हम्म, ठीक है। अच्छा, इसके बाद ये था कि जो भ्रूण पोष होता है, ठीक है, ये जो भ्रूण पोष होता है इसका जब पूरा उपयोग कर लेते हैं, ठीक है, ये जो गैर एल्ब्यूमिनस बीज है इनका पूरा उपयोग कर लेते हैं तो ये ऐसा हो जाता है, ठीक है, ऐसा हो जाता है कि बीज अगर विकास की क्रिया में है तो, ठीक है, बीज अगर विकास की क्रिया में है तो ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी चीज कि अगर जब भ्रूण पोष रह जाता है, ठीक है, जब भ्रूण पोष रह जाएगा तो वो कैसा हो जाएगा, यहां पर देखो भ्रूण पोष रह जाएगा ना, तो ये ऐसे होता है, ये ऐसे होता है, ये क्या हुआ, भ्रूण पोष रह जाएगा यहां पर, ठीक है, ये क्या है, बीज है, ठीक है, यहाँ पर भ्रूण पोष रह जाएगा। इस वाले पे इतना ध्यान मत देना, यही मैंने सिर्फ याद दिलाने के लिए बताया यहाँ पर कि <clears throat> जो बीज होता है, जो बीजांड होता है वो बीज में बदलेगा, ठीक है, और जो आ, क्या बोलते हैं अंडाशय होता है फल में बदल जाता है, और इसको अध्यावरण कहते हैं जो कि बीज चोल में बदल जाता है, ठीक है ना। ये सिर्फ आपको एक बार रिमाइंड कराने के लिए बताया था, तो ज्यादा कंफ्यूज मत होना। जब भ्रूण पोष नहीं रहेगा तो बीज ऐसा हो जाएगा, ठीक है, और जब भ्रूण अंदर जो है पूरा रह जाता है भ्रूण पोष तो बीज ऐसा रह जाता है, बस ये ध्यान में रखना, ठीक है, इससे ज्यादा कुछ मत सोचना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रसुप्ति यानी कि डोरमेंसी, देखो, बीजों की शरीर क्रियात्मक रूप से निष्क्रियता की स्थिति में, स्थिति की अवस्था जो होती है, निष्क्रियता मतलब जब उन बेहोश होते हैं, कोई मतलब ही नहीं है दुनिया जहान, जहान से कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो वो जो स्टेज होती है, ठीक है, जहां वो ना वो कोई क्रिया कर रहे हैं और बिल्कुल बेसुध होके पड़े हैं, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं, प्रसुप्त अवस्था बोलते हैं, डॉर्मेंट स्टेज बोलते हैं, ठीक है। तथा यह परिघटना प्रसुप्ति यानी डॉर्मेंसी कहलाती है। और ये जो घटना घट रही है कि भाई वो कोई क्रिया नहीं कर रहे हैं और बेहोश पड़े हैं, ये घटना घट रही है, तो इसको क्या कहेंगे हम, प्रसुप्ति यानी कि डॉर्मेंसी कहेंगे, ठीक है, ओके। अरे कहाँ चला गया, आ गया वापस, ठीक है। चलो आज बहुत गड़बड़ हो रही है ना, हाँ। तो इसको कैसे देखना है प्रसुप्ति को, देखो कि प्रसुप्ति में क्या होता है कि जो बीज होता है ना, ये बीज है, ठीक है, ये क्या कर रहा है, बीज अपना जो पानी होता है उसको क्या कर रहा है, लूज कर रहा है, ठीक है। अब जब वो अपना पानी लूज कर रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो ड्राई हो रहा है, है ना, कि वो ड्राई हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये स्टेज कब आती है, ये स्टेज कब आएगी कि वो ड्राई हो जाएगा, तब जब ये जो बीज होता है परिपक्व, परिपक्व स्टेज में होता है, ठीक है, परिपक्व स्टेज में होता है, तब ये क्या करेगा, बीज पानी को लूज कर देता है और ड्राई होता रहता है, ठीक है, हो, हो जाता है, हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जिससे कि अगर पानी लूज कर रहा है, ठीक है, तो उससे क्या हो रहा है, जिससे देखो, जिससे जो उपापचय होती है, उपापचय क्रिया, ये जो उपापचय क्रिया होती है भाई, जब पानी लूज करेगा तो क्या होगा, जो उपापचय की क्रिया है वो क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी, ठीक है। और स्लो होके एक टाइम ऐसा आएगा कि क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी, ठीक है, ये बंद हो जाएगी, करेक्ट। जब बंद हो जाएगी तो ये जो बीज होता है, ठीक है, बंद हो गई तो ये जो बीज क्या होता है, ये जो आ, मैंने क्या बताया था, निष्क्रियता, हम्म, निष्क्रियता इस वाली स्टेज में आ जाएगा, इस वाली अवस्था में, निष्क्रियता अवस्था, इसमें आ जाएगा। क्लियर सबको कि भाई ये यहाँ क्यों पहुंचता है? हम्म, इसलिए पहुंचता है क्योंकि जब बीज होता है, जब मैच्योर हो जाता है तो वो अपना पानी क्या करता है, लूज कर देता है। पानी क्या कर रहा है, लूज कर रहा है, लूज कर देता है तो वो ड्राई हो जाएगा, है ना। और जब लूज कर रहा है तो उससे उपापचय जो क्रिया है वो क्या हो जाती है, स्लो होती है, धीरे धीरे स्लो होगी तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो बंद हो जाएगी, और जब वो बंद हो जाएगी तो वो निष्क्रियता यानी कि वो बेहोश हो जाएगा। ठीक है, हम्म, ओके, तो यहां तक समझ में आया। तो इसके बाद क्या आता है, चलो इसके बाद हमारे पास आता है फल। ठीक है, फल में क्या था भाई, फल। तो चलो फल जो है एक बार फिर से डायग्राम बनाते हैं। ठीक है, तो भाई फल में क्या था, ये इस तरीके से देखो, ये डायग्राम था, है ना, डायग्राम था ये। ठीक है, इस तरीके से ये अंदर अंडाशय के अंदर इस तरीके से था ये डायग्राम, है ना, ऐसे ही था। यहाँ क्या था भाई, आ, ये था अपना क्या था बताइए, ये था अपना अंडाशय, अंडाशय है ना, और ये क्या था अपना बीजांड, है ना, ये क्या था, बीजांड। ठीक है, ऐसी था ये। अब हमने क्या बात करी थी कि ये जो बीजांड होता है ये किसमें बदलता है, फल में बदल जाता है, है ना, फल में बदल जाता है। और सॉरी, बीजांड जो होता है वो बीज में बदलता है, बीज में, और जो अंडाशय होता है वो फल में बदलता है, है ना, यही बात करी थी हमने। लेकिन यहां पर एक और ट्विस्ट आ जाता है। अब आप कहोगे मैम आप तो हर बात में ट्विस्ट ला रही हो, आज तो स्लाइडों में भी ट्विस्ट आ रहा है, अपने आप ही घूमे जा रही हैं, है ना। चलो कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है। ठीक है, तो जो अंडाशय होता है फल में बदल जाता है, लेकिन ये जो फल होता है, ये जो अंडाशय होता है, इसकी जो बाहर है, इसके बाहर एक पतली सी परत होती है, पतली सी परत होती है फल के बाहर, एक हल्की सी पतली, एक पतली सी परत मौजूद होती है। ठीक है, वो क्या करती है, फल भित्ति कहलाती है, फल भित्ति का निर्माण करती है, फल भित्ति का निर्माण। ठीक है, वो क्या करती है परत, फल भित्ति का निर्माण करती है। ठीक है, अभी देखो, अभी क्या है कि मैं अगर कहूं कि ये जो है ये क्या है, ये बीज है। ठीक है, इसको मैं देखो इस कलर से ऐसे करके मैं इसको यहाँ पे शेडेड शेडेड बना देती हूँ, देखो। ठीक है, आ, फिर ये बनाते हैं, ये जो अंडाशय है ना, ये देखो, ये बीज, ये क्या है, ये क्या था, बीज, और ये क्या है, अंडाशय, ठीक है। इस तरीके से बन गया, बन गया इस तरीके से, ठीक। उसके बाद क्या होता है, देखो कि एक पतली सी भित्ति होती है, मैंने कहा ना, इसके ऊपर पतली सी ऐसे करके एक भित्ति होती है, ठीक है। ये भित्ति हुई इसकी, क्या कहेंगे इसको, फल भित्ति है ना, ये मैंने क्या कहा था, ये फल भित्ति होती है, ठीक है, फल भित्ति का निर्माण करती है। अब ये जो फल भित्ति होती है ये क्या कहलाती है, पेरिकार्प, पेरिकार्प कहलाती है, ठीक है। ये अपना क्या था, बीज, ठीक है। अभी क्लियर समझ में आ गया कि मैंने क्यों बनाया था इतना बड़ा। वैसे इतना बड़ा बनाने की जरूरत नहीं थी, पर मैंने कहा चलो थोड़ा सा आपको समझा देते हैं। और इसको ये इससे ज्यादा इसमें कुछ नहीं है, हम्म। लेकिन यहाँ पे एक और चीज आती है कि भाई ये जो फल होता है ना, ये दो तरीके के होते हैं, ठीक है। जो फल होते हैं दो तरीके के होते हैं। चलो इसको यहाँ से मिटा देते हैं, ठीक है। ये क्या था अपना, बीजांड। अब फल जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो सत्य फल होता है, ठीक है, क्या हुआ, सत्य फल, ठीक है, जिनको हम ट्रू फ्रूट्स भी कहते हैं, ट्रू फ्रूट्स, ठीक है, ये होता है। दूसरा क्या होता है हमारे पास, दूसरा हमारे पास होता है आभासी, आभासी भी कहते हैं इसको, और असत्य भी कहते हैं, असत्य फल, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, फॉल्स फ्रूट, फॉल्स फ्रूट्स, ठीक है। अब ये जो सत्य फल होते हैं, ये जो सत्य फल होते हैं ना, ये क्या करते हैं, ये निषेचन के बाद, ठीक है, निषेचन के बाद, ये निषेचन के बाद अंडाशय से, अंडाशय फल का निर्माण करते हैं, ठीक है। ये निषेचन के बाद अंडाशय, अंडाशय से फल का निर्माण करते हैं, ठीक है, जो ट्रू फ्रूट्स होते हैं। लेकिन जो असत्य फल होते हैं, मतलब जो फॉल्स फ्रूट होते हैं, ये क्या करते हैं, ये फल का जो निर्माण होता है अंडाशय से नहीं करते, अंडाशय से नहीं करते हैं, ये कहां से करते हैं, ये पुष्प के अन्य भाग से, ठीक है, अन्य भाग से, ठीक है, पुष्प के अन्य भाग से करते हैं ये। जैसे कि पुष्पासन, ठीक है, पुष्पासन। इसका एग्जाम्पल क्या हो गया? सेब हो गया, स्ट्रॉबेरी हो गया, जो कि फॉल्स फ्रूट होते हैं। ओके, क्लियर सबको? ओके, तो अभी क्या बचा इसके बाद? यहां तक सब हो गया। चलो अब आता है अनिषेक फलन। एक होता है अनिषेक फलन, एक होता है अनिषेक जनन, ठीक है। दोनों में कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, दोनों अलग अलग चीजें हैं। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? अनिषेक फलन यानी कि पार्थेनोकार्पी की बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे क्या करना है हमको, यहाँ पर इस तरीके से देखो, इसमें क्या होता है, ये एक, आज तो सब कुछ ही बिगड़ रहा है। यहाँ पे देखो इस तरीके से हमने वही डायग्राम फिर से बनाना है। इसमें क्या करना है, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे। अब तो मुझे भी बहुत अच्छे से बनाना आ गया है। ऐसे क्या था हमारा, ये बीजांड था, ठीक है। इसमें क्या है, ये हमारा क्या है, बीजांड काय, बीजांड काय, ठीक है। ये क्या है हमारा, बीजांड काय है, ठीक। इसके बाद क्या है, हमें पता है बीजांड काय में क्या होती है, बहुत सारे मृदुतक कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारे मृदुतक कोशिकाएं होती हैं जो डिवाइड करती रहती है, डिवाइड करती रहती है, डिवाइड करती रहती है, है ना। तो डिवाइड उससे क्या होता है कि खूब सारी कोशिकाएं बन जाती हैं, ठीक है। डिवाइड जब करते रहेंगी खूब सारी, खूब सारी, खूब सारी, ठीक है। कैसे डिवाइड करती है कि भाई ये हो गई, ये हो गई, ये हो गई, ये हो गई, इस तरीके से खूब सारी हो गई, ठीक है, हो गई ऐसे। अब अब क्या हुआ जी, अब ये जो होता है बीजांड काय, ठीक है, ये जो बीजांड काय होता है ये आगे चल के किसमें, फल में बदल जाता है, ठीक है। ये जो बीजांड काय होता है आगे चल के किसमें, फल में बदल जाता है, ठीक है। लेकिन इसे समझने से पहले एक चीज समझ लो, इसका नाम का मतलब, इसके नाम का मतलब समझो। अ क्या होता है, ठीक है। अगर ये अ है तो इस अ का मतलब क्या है, अ मतलब अनुपस्थित, एब्सेंट, ठीक है, अनुपस्थित।
ठीक है, एब्सेंट, ठीक है, ये तो इसका मतलब हो गया। फिर देखो निषेच, निषेक यानी कि निषेचन हो रहा है यहाँ पर, निषेचन, ठीक है, निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन हुआ यहाँ पर, ठीक है। आ, उसके बाद एक कौन सा कलर लें, ठीक है, उसके बाद फलन, ये आ रहा है फलन यानी कि फल है यहाँ पर, ठीक है, यानी कि फल है यहाँ पर। तो इसे देख के मुझे बताओ कि आपको क्या समझ में आ रहा है कि यहाँ पे क्या मतलब हुआ। हाँ, तो भाई इसका मतलब ये है कि निषेचन के बिना यहाँ पर फल बन रहा है। इसका मतलब हुआ कि निषेचन के बिना फल बन रहा है, ठीक है। जब निषेचन के बिना फल बनता है तो उसे अनिषेक फलन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनिषेक फलन बोलेंगे, ठीक है, यानी कि पार्थेनोकार्पी, जिसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है केला, ठीक है, जिसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है केला। इसमें क्या होता है, इसमें मृतक कोशिकाएं जो होती है ना, वो एक साथ खूब सारी डिवाइड होती रहती है, डिवाइड होती रहती है, और डिवाइड होने की वजह से ही जो बीजांड काय होता है ना, डायरेक्ट फल में बदल जाता है ये, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पे हम ये नहीं बोल रहे हैं कि बीज जो है उसमें बदल रहा है, जो बीज <laughs> बीजांड होता है वो बीज में बदल रहा है और जो अंडाशय है वो उस फल में बदल रहा है, इसलिए नहीं बोल रहे हैं हम। यहाँ पे जो बीजांड काय होता है ना, वो सीधे फल में बदल जाता है, ठीक है। और इसका बेस्ट, बेस्ट एग्जाम्पल है केला। चलो इसके बाद हम क्या बात करते हैं, असंग जनन एवं बहुभ्रूणता, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, ये असंग जनन जो होता है, ये देखो, प्रजनन की वह विधि जिसमें निषेचन के बिना ही, जिसमें निषेचन के बिना ही भ्रूण का निर्माण होता है, ठीक है, उसे असंग जनन कहते हैं। देखो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ निषेचन हो ही नहीं रहा है, लेकिन उसके बाद भी भ्रूण बन रहा है, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, असंग जनन कहलाएगा, ठीक है, ओके। तो इसको देखो ऐसे समझो, ये असंग जनन क्या होता है, ये, ये दो प्रकार से होता है, दो प्रकार से होता है, ठीक है, दो प्रकार से होता है। और इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है ना, वो क्या है, घास, ठीक है, एक क्या हो गया देखो, अंड कोशिका, ठीक है, यहाँ क्या हुआ, बिना निषेचन के, बिना निषेचन क्या हो रहा है, बिना निषेचन युग्मनज यानी कि जाइगोट, युग्मनज क्या कर रहा है, भ्रूण बना रहा है, भ्रूण यानी कि एम्ब्रियो बना रहा है, ठीक है, यहाँ पर एम्ब्रियो बना रहा है। और जो बीज, जो क्या है, बीज और अंडाशय, ठीक है, तो बीज क्या बन, जो बीज क्या होगा, बीज और अंडाशय मिलके क्या फल बना रहे हैं, हम्म, बीज और अंडाशय मिलके क्या बना रहे हैं, फल, ठीक है, इसका मतलब यहाँ पर बीज वाला फल बनेगा, ठीक है, यहाँ पर बीज और अंडाशय मिलके फल बना रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर बीज वाला फल बनेगा, ठीक है। तो पहला प्रकार तो ये हो गया, और दूसरे प्रकार में क्या होगा, दूसरे प्रकार में इस तरीके से देखो, ये फिर से वही डायग्राम आ गया, ठीक है। यहाँ पर ये जो बीजांड काय है, ये जो बीजांड काय है, ठीक है, यहाँ पर क्या होंगी, जो कोशिका होंगी वो क्या करेंगी, डिवाइड होंगी, ठीक है, डिवाइड होंगी। और जो बीजांड काय है ये क्या करेगा, युग्मक, युग्मनज का निर्माण करेगा, ठीक है, ये क्या करेगा, युग्मनज का निर्माण करे, करेगा, ठीक है। फिर वो क्या होगा, टू एन होगा, ठीक है, ये युग्मनज क्या होगा, टू एन होगा, और ये युग्मनज आगे चल के भ्रूण बन जाएगा। क्या बन गया, ये भ्रूण बन गया, ठीक है, ओके, ये युग्मनज आगे चल के भ्रूण बन गया, फिर बीज जो कि बहुत ज्यादा संख्या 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 आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो बेसिकली इसमें ये है, ठीक है, ओके। तो ये हो गया हमारा असंगजनन, ठीक है, यानी कि एपोमिक्सिस। इसमें इतना ही था कि ये दो प्रकार से होता है, जिसमें निषेचन, देखो निषेचन नहीं हो रहा है ना, उसके बिना ही भ्रूण बन रहा है, ठीक है, डायरेक्ट बन रहा है। देखो बीजांड का ऐसे युग्मनज बना है ना, और उधर भी देखो बिना निषेचन के युग्मनज बना। हम्म, चलो अब आते हैं हम बहुभ्रूणता यानी कि पॉलीएम्ब्रियोनी। ये क्या होती है, देखो जब एक ही निषेचित अंडे से, एक ही निषेचित अंडे से दो या दो से अधिक भ्रूण विकसित होते हैं, दो या दो से अधिक भ्रूण विकसित होते हैं, तो इस घटना को पॉलीएम्ब्रियोनी के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ क्या होता है, उम्म, देखो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है नींबू, नींबू, ठीक है, इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। अब यहाँ क्या हो रहा है भाई कि बिना निषेचन के, बिना निषेचन क्या हो रहा है, बाहर से हार्मोन डाला जाता है, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, बाहर से हार्मोन डालते हैं, हार्मोन डाला, ठीक है, हार्मोन डाला, ठीक है। जब ये डायरेक्ट हार्मोन डाल देंगे क्या होगा, डायरेक्ट फल बन जाएगा इस हार्मोन से, ठीक है। इससे क्या हुआ, फल बन गया। अब बीजांड क्या होगा, फल में बदल जाएगा, ठीक है। इस हार्मोन से जो बीजांड था, जो हमारा बीजांड था वो क्या होगा, फल में कन्वर्ट होगा, बदल जाएगा, ठीक है, बदल जाएगा। अच्छा सॉरी, इससे क्या होगा कि जो डायरेक्ट फल बन जाएगा, जब हमने बाहर से हार्मोन डाला तो डायरेक्ट फल बन गया। और जो बीजांड काय है ना, ये जो बीजांड काय है वो फल में नहीं बदलेगा, ये फल में नहीं बदलेगा यहाँ पर, ठीक है। यहां पर क्या होगा, अनिषेक फलन की कैटेगरी में आता है। ये क्या आता है, अनिषेक फलन की कैटेगरी में आता है, ठीक है। अनिषेक फलन शो करेगा ये यहाँ पर, ठीक है, अनिषेक फलन शो करेगा ये यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि हमने क्या एग्जाम्पल दिया था, केला, ठीक है, बिना बीज वाला फल यानी कि। तो यहां पर क्या हुआ है कि भाई हमने बाहर से हार्मोन डालते हैं इसमें, ठीक है, ठीक है, तभी तो देखें केले के गुच्छे लगे होते हैं। अब वहां पे क्या होता है, ऐसा थोड़ी होता है कि बहुत सारे मतलब वहां पे मादा युग्मक है, बहुत सारे नर युग्मक है, ऐसा नहीं होता ना। हाँ, वहां पे क्या होता है, एक ही निषेचित अंडे से दो या दो से अधिक भ्रूण विकसित हो जाते हैं, समझ रहे हो। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है केला, ठीक है। वहां पे जो बीजांड होता है वो फल में नहीं बदलता है, इवन वहां पे हार्मोन डाल के डायरेक्ट फल में बदल देते हैं उसको, ठीक है, बीजांड में कुछ नहीं होता है। हम्म, चलो ठीक है, इस चैप्टर में इतना ही था, है ना। ये चैप्टर यहाँ फाइनली हम लोगों ने खत्म कर दिया है, ठीक है। और उम्मीद करती हूँ कि इसको समझने में आप सबको बहुत आसानी होगी, बहुत अच्छे से आपने इसको समझा होगा, ठीक है। तो इस चैप्टर में कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट में अपना डाउट छोड़ दीजिएगा, ठीक है।
और, और क्या बोलूं, <laughs> चैप्टर फाइनली खत्म हो गया है, बहुत खुशी हो रही है, बहुत लेंथी चैप्टर था, बहुत लंबा चला गया, ठीक है। चलो ठीक है बच्चा लोग, फिर अभी के लिए इतना ही, और, अ, मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में एक नए चैप्टर के साथ, ठीक है, क्योंकि ये चैप्टर तो यहाँ खत्म हो गया है, ठीक है। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, मजे कीजिए और बहुत सारी पढ़ाई भी कीजिए साथ साथ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा।